तेरे लिए शिकार भी बनूँगा, शिकार भी करूँगा, सिर्फ तेरे लिए।
यहाँ पे भी कुर्सी के लिए कूटनीति चलती थी।
मेरे जिंदा रहते ही मेरे बेटे वरदराज मन्नार को सरदार बनते हुए देखने की इच्छा है।
वेल तो जी अगर आप लोग कन्नड़ा इंडस्ट्रीज़ की मूवीज़ वगैरह देखते हैं, आप लोगों को उनकी मूवीज़ देखना पसंद है तो आप लोग बिल्कुल सही वीडियो पर हैं। यहाँ पर आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग उन्हीं की एक ऐसी मूवी के बारे में डिस्कशन करने वाले हैं जो कि आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा पसंद भी आ सकती है। अगर आप लोग उनकी मूवीज़ देखने के शौकीन हैं तो हाँ, आप लोगों को डेफिनेटली इनकी मूवीज़ को एक एक चांस देना ही चाहिए। यहाँ पर हम लोग बात करने वाले हैं कन्नड़ा इंडस्ट्रीज़ की मोस्ट मोस्ट पॉपुलर मूवी के बारे में, जिसका नेम है जी KGF। जी हाँ, उसके सेकेंड पार्ट के बारे में हमारी आज की इस वीडियो में डिस्कशन होने वाली है। kgf chapter 2 के बारे में हम लोग यहाँ पर डिस्कशन करने वाले हैं कि ये मूवी बेसिकली किस तरह की बनाई गई, कहाँ पर रिलीज़ की गई, किस लैंग्वेज में रिलीज़ की गई एंड अभी फाइनली ये कहाँ पर एंड किस लैंग्वेज में अवेलेबल है, स्पेशली ये यूट्यूब पर अवेलेबल है या नहीं, तो इन तमाम चीज़ों के बारे में यहाँ पर हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं। इन तमाम सवालात के जवाब आप लोगों को आज की इस वीडियो में मिलने वाले हैं। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। आप लोगों से गुजारिश है कि इस वीडियो को लास्ट तक लाजमी से देखिएगा और हमारी इस वीडियो को एक लाइक करके अपने दोस्तों के साथ लाजमी से शेयर भी कर दीजिएगा ताकि वो भी ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो से आगाह रहें, उनको भी ये सारी की सारी इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। उसी के साथ हमारे चैनल को लाजमी से सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा ताकि हर एक न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों तक बाआसानी पहुंच सके। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। आप लोगों से गुजारिश है कि इस वीडियो को लास्ट तक लाजमी से देखिएगा। तो चलिए जी स्टार्ट करते हैं आज की इस वीडियो को एंड बात कर लेते हैं यहाँ पर kgf chapter 2 के बारे में। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे इस मूवी की डायरेक्शन पर कि इस मूवी की डायरेक्शन को किसने संभाला है, क्योंकि डायरेक्शन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है हर एक मूवी के लिए, हर एक सीरीज़ के लिए। डायरेक्शन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, काफ़ी ज़्यादा इम्पैक्ट भी क्रिएट कर रही होती है। तो इस मूवी की डायरेक्शन पर ही हम सबसे पहले बात कर लेते हैं कि इस मूवी की डायरेक्शन में हमें कौन-कौन से एक्टर्स देखने को मिलने वाले हैं, क्योंकि कास्टिंग काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है हर एक मूवी के लिए, हर एक सीरीज़ के लिए। डायरेक्शन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रही होती है। तो इस मूवी की डायरेक्शन को जो है वो काफ़ी अच्छे से हैंडल किया है प्रशांत नील ने, जिन्होंने काफ़ी अच्छे से इस मूवी की सारी की सारी डायरेक्शन को हैंडल करके ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट भी की है, जो कि काफ़ी अच्छी मूवी है एंड आप लोगों को डेफिनेटली इस मूवी को एक मर्तबा एक चांस देना भी चाहिए। आप लोग एक चांस देंगे तो आप लोगों का चांस ज़ाया नहीं जाएगा। बहुत ही बखूबी ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट की गई है। बाकी उसी के साथ आगे बढ़े एंड बात करें कि प्रशांत नील ने पास्ट में कौन कौन सी मूवीज़ दी हैं, तो इन्होंने पास्ट में सालार, एन टी आर 31 जो कि अपकमिंग में है, Ugram, K G F chapter 1, K G F chapter 2, इस तरह की मूवीज़ आप लोगों के सामने प्रेजेंट की हैं, जो कि अच्छी मूवीज़ हैं। आप लोगों को डेफिनेटली इन मूवीज़ को एक एक चांस भी देना चाहिए। आप लोग एक एक चांस देंगे तो आप लोगों का चांस ज़ाया नहीं जाएगा। बहुत ही बखूबी ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट की गई है। आप लोग इस मूवी को डेफिनेटली एक मरतबा एक चांस दे सकते हैं। बाकी उसी के साथ आगे बढ़ें एंड बात करें यहाँ पर कि इस मूवी की सारी की सारी लैंग्वेज कौन सी है, हमें इस मूवी में क्या देखने को मिलेगा और इस मूवी की कास्टिंग में हमें कौन कौन से एक्टर्स देखने को मिलने वाले हैं। तो इस मूवी की कास्टिंग में हमें देखने को मिल जाएंगे, यहाँ पर हमें यश देखने को मिलेंगे, उसी के साथ साथ संजय दत्त, रवीना टंडन, श्रीनिधि शेट्टी, प्रकाश राज, अर्चना जॉयस, अच्युत कुमार, वशिष्ठा एन सिम्हा, राव रमेश, टी एस नागाभरना और भी काफ़ी सारे अच्छे अच्छे एक्टर्स इस मूवी की कास्टिंग में आप लोगों को देखने को मिल जाएंगे, जिन्होंने अपना किरदार बहुत बखूबी निभाया है एंड आप लोगों के सामने ये मूवी काफ़ी अच्छे से प्रेजेंट भी की है, जो कि बहुत ही अच्छी मूवी बनाई गई है एंड आप लोगों को डेफिनेटली इस मूवी को एक मरतबा एक चांस देना भी चाहिए। आप लोग एक चांस देंगे तो आप लोगों का चांस ज़ाया नहीं जाएगा। बहुत ही बखूबी ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट की गई है। आप लोग इस मूवी को डेफिनेटली एक मरतबा एक चांस दे सकते हैं। बहुत ही अच्छे से ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट की गई है। उसी के साथ आगे बढ़ते हैं एंड बात कर लेते हैं यहाँ पर कि इस मूवी की सारी की सारी जो है वो I am D B rating क्या है और इस मूवी को गूगल के यूज़र्स की जानिब से कितने परसेंट तक लाइक किया गया। तो यहाँ पर इस मूवी की I am D B rating जो है वो काफ़ी अच्छी रखी गई है एंड आप लोगों के सामने इस मूवी को काफ़ी अच्छे से प्रेजेंट भी किया गया है। अगर हम लोग बात करें I am D B rating की कि इस मूवी की I am D B rating क्या है, तो 8.2 आउट ऑफ 10 इस मूवी की I am D B rating है, जो कि काफ़ी अच्छी खासी I am D B rating है। एंड इसी I am D B rating के चलते मुझे ऐसा लगता है कि हाँ, आप लोगों को डेफिनेटली इस मूवी को एक मरतबा एक चांस भी देना चाहिए। आप लोगों को यहाँ पर इस मूवी को डेफिनेटली एक मरतबा चांस देना चाहिए, क्योंकि काफ़ी अच्छे से ये मूवी प्रेजेंट की गई है। 8.2 आउट ऑफ 10 एंड गूगल के यूजर्स की जानिब से 94% तक लाइक किया गया, जो कि काफ़ी अच्छी खासी परसेंटेज भी है। उसी के साथ आगे बढ़ते हैं एंड बात करते हैं यहाँ पर इस मूवी के जेनर पर कि इस मूवी का जेनर क्या है, हमें इस मूवी में यहाँ पर क्या कुछ देखने को एंड क्या कुछ एक्सपीरियंस करने को मिलने वाला है। तो यहाँ पर इस मूवी के अंदर हमें काफ़ी अच्छे से देखने को एंड एक्सपीरियंस करने को मिल जाता है। यहाँ पर हमें थ्रिल देखने को मिलता है, उसी के साथ साथ हमें एक्शन देखने को मिल जाता है, क्राइम देखने को मिलता है, ड्रामा देखने को मिलता है और भी बहुत कुछ हमें इस मूवी के अंदर देखने को एंड एक्सपीरियंस करने को मिल जाएगा, जो कि हाँ आप लोगों को डेफिनेटली एक मर्तबा एक चांस देना चाहिए इसे।
आप लोगों का चांस ये मूवी ज़ाया नहीं जाने देगी। बहुत ही बखूबी ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट भी की गई है। बाकी उसी के साथ आगे बढ़ें एंड बात करें यहाँ पर कि इस मूवी की आप लोगों को कौन सी लैंग्वेज देखने को मिलती है एंड अभी कहाँ पर अवेलेबल है। तो ये मूवी वैसे तो कन्नड़ा ज़ुबान की है बट पैन इंडिया लेवल पर इस मूवी को रिलीज़ किया गया था और आप लोग इस मूवी को हिंदी डब्ड वर्जन में अमेजॉन प्राइम वीडियो पर अभी देख सकते हैं। वेल तो जी, अगर आप लोग कन्नड़ा इंडस्ट्रीज़ की मूवीज़ वगैरह देखते हैं, आप लोगों को उनकी मूवीज़ देखना पसंद है तो आप लोग बिल्कुल सही वीडियो पर हैं। यहाँ पर आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग उन्हीं की एक ऐसी मूवी के बारे में डिस्कशन करने वाले हैं जो कि आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा पसंद भी आ सकती है। अगर आप लोग उनकी मूवीज़ देखने के शौकीन हैं तो हाँ, आप लोगों को डेफिनेटली इनकी मूवीज़ को एक एक चांस देना ही चाहिए। यहाँ पर हम लोग बात करने वाले हैं कन्नड़ा इंडस्ट्रीज़ की मोस्ट मोस्ट पॉपुलर मूवी के बारे में, जिसका नेम है जी KGF। जी हाँ, उसके सेकेंड पार्ट के बारे में हमारी आज की इस वीडियो में डिस्कशन होने वाली है। kgf chapter 2 के बारे में हम लोग यहाँ पर डिस्कशन करने वाले हैं कि ये मूवी बेसिकली किस तरह की बनाई गई, कहाँ पर रिलीज़ की गई, किस लैंग्वेज में रिलीज़ की गई एंड अभी फाइनली ये कहाँ पर एंड किस लैंग्वेज में अवेलेबल है, स्पेशली ये यूट्यूब पर अवेलेबल है या नहीं, तो इन तमाम चीज़ों के बारे में यहाँ पर हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं। इन तमाम सवालात के जवाबात आप लोगों को आज की इस वीडियो में मिलने वाले हैं। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। आप लोगों से गुजारिश है कि इस वीडियो को लास्ट तक लाजमी से देखिएगा और हमारी इस वीडियो को एक लाइक करके अपने दोस्तों के साथ लाजमी से शेयर भी कर दीजिएगा ताकि वो भी ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो से आगाह रहें, उनको भी ये सारी की सारी इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। उसी के साथ हमारे चैनल को लाजमी से सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा ताकि हर एक न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों तक बाआसानी पहुंच सके। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। आप लोगों से गुजारिश है कि इस वीडियो को लास्ट तक लाजमी से देखिएगा। तो चलिए जी स्टार्ट करते हैं आज की इस वीडियो को एंड बात कर लेते हैं यहाँ पर kgf chapter 2 के बारे में। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे इस मूवी की डायरेक्शन पर कि इस मूवी की डायरेक्शन को किसने संभाला है, क्योंकि डायरेक्शन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है हर एक मूवी के लिए, हर एक सीरीज़ के लिए। डायरेक्शन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, काफ़ी ज़्यादा इम्पैक्ट भी क्रिएट कर रही होती है। तो इस मूवी की डायरेक्शन पर ही हम सबसे पहले बात कर लेते हैं कि इस मूवी की डायरेक्शन में हमें कौन कौन से एक्टर्स देखने को मिलने वाले हैं, क्योंकि कास्टिंग काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है हर एक मूवी के लिए, हर एक सीरीज़ के लिए। डायरेक्शन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रही होती है। तो इस मूवी की डायरेक्शन को जो है वो काफ़ी अच्छे से हैंडल किया है प्रशांत नील ने, जिन्होंने काफ़ी अच्छे से इस मूवी की सारी की सारी डायरेक्शन को हैंडल करके ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट भी की है, जो कि काफ़ी अच्छी मूवी है एंड आप लोगों को डेफिनेटली इस मूवी को एक मरतबा एक चांस देना भी चाहिए। आप लोग एक चांस देंगे तो आप लोगों का चांस ज़ाया नहीं जाएगा। बहुत ही बखूबी ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट की गई है। बाकी उसी के साथ आगे बढ़े एंड बात करें कि प्रशांत नील ने पास्ट में कौन कौन सी मूवीज़ दी हैं, तो इन्होंने पास्ट में सालार, एन टी आर 31 जो कि अपकमिंग में है, Ugramm, kgf chapter 1, kgf chapter 2, इस तरह की मूवीज़ आप लोगों के सामने प्रेजेंट की हैं, जो कि अच्छी मूवीज़ हैं। आप लोगों को डेफिनेटली इन मूवीज़ को एक एक चांस भी देना चाहिए। आप लोग एक एक चांस देंगे तो आप लोगों का चांस ज़ाया नहीं जाएगा। बहुत ही बखूबी ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट की गई है। आप लोग इस मूवी को डेफिनेटली एक मरतबा एक चांस दे सकते हैं। बाकी उसी के साथ आगे बढ़ें एंड बात करें यहाँ पर कि इस मूवी की सारी की सारी लैंग्वेज कौन सी है, हमें इस मूवी में क्या देखने को मिलेगा और इस मूवी की कास्टिंग में हमें कौन कौन से एक्टर्स देखने को मिलने वाले हैं। तो इस मूवी की कास्टिंग में हमें देखने को मिल जाएंगे, यहाँ पर हमें यश देखने को मिलेंगे, उसी के साथ साथ संजय दत्त, रवीना टंडन, श्रीनिधि शेट्टी, प्रकाश राज, अर्चना जॉयस, अच्युत कुमार, वशिष्ठा एन सिम्हा, राव रमेश, टी एस नागाभरना और भी काफ़ी सारे अच्छे अच्छे एक्टर्स इस मूवी की कास्टिंग में आप लोगों को देखने को मिल जाएंगे, जिन्होंने अपना किरदार बहुत बखूबी निभाया है एंड आप लोगों के सामने ये मूवी काफ़ी अच्छे से प्रेजेंट भी की है, जो कि बहुत ही अच्छी मूवी बनाई गई है एंड आप लोगों को डेफिनेटली इस मूवी को एक मरतबा एक चांस देना भी चाहिए। आप लोग एक चांस देंगे तो आप लोगों का चांस ज़ाया नहीं जाएगा। बहुत ही बखूबी ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट की गई है। आप लोग इस मूवी को डेफिनेटली एक मरतबा एक चांस दे सकते हैं। बहुत ही अच्छे से ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट की गई है। उसी के साथ आगे बढ़ते हैं एंड बात कर लेते हैं यहाँ पर कि इस मूवी की सारी की सारी जो है वो आईएमडीबी रेटिंग क्या है और इस मूवी को गूगल के यूज़र्स की जानिब से कितने परसेंट तक लाइक किया गया। तो यहाँ पर इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग जो है वो काफ़ी अच्छी रखी गई है एंड आप लोगों के सामने इस मूवी को काफ़ी अच्छे से प्रेजेंट भी किया गया है। अगर हम लोग बात करें आईएमडीबी रेटिंग की कि इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग क्या है, तो 8.2 आउट ऑफ 10 इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग है, जो कि काफ़ी अच्छी खासी आईएमडीबी रेटिंग है। एंड इसी आईएमडीबी रेटिंग के चलते मुझे ऐसा लगता है कि हाँ, आप लोगों को डेफिनेटली इस मूवी को एक मरतबा एक चांस भी देना चाहिए। आप लोगों को यहाँ पर इस मूवी को डेफिनेटली एक मरतबा चांस देना चाहिए, क्योंकि काफ़ी अच्छे से ये मूवी प्रेजेंट की गई है। 8.2 आउट ऑफ 10 एंड गूगल के यूजर्स की जानिब से 94% तक लाइक किया गया, जो कि काफ़ी अच्छी खासी परसेंटेज भी है। उसी के साथ आगे बढ़ते हैं एंड बात करते हैं यहाँ पर इस मूवी के जेनर पर कि इस मूवी का जेनर क्या है, हमें इस मूवी में यहाँ पर क्या कुछ देखने को एंड क्या कुछ एक्सपीरियंस करने को मिलने वाला है। तो यहाँ पर इस मूवी के अंदर हमें काफ़ी अच्छे से देखने को एंड एक्सपीरियंस करने को मिल जाता है। यहाँ पर हमें थ्रिल देखने को मिलता है, उसी के साथ साथ हमें एक्शन देखने को मिल जाता है, क्राइम देखने को मिलता है, ड्रामा देखने को मिलता है और भी बहुत कुछ हमें इस मूवी के अंदर देखने को एंड एक्सपीरियंस करने को मिल जाएगा, जो कि हाँ आप लोगों को डेफिनेटली एक मर्तबा एक चांस देना चाहिए इसे। आप लोगों का चांस ये मूवी ज़ाया नहीं जाने देगी। बहुत ही बखूबी ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट भी की गई है। बाकी उसी के साथ आगे बढ़ें एंड बात करें यहाँ पर कि इस मूवी की आप लोगों को कौन सी लैंग्वेज देखने को मिलती है एंड अभी कहाँ पर अवेलेबल है। तो ये मूवी वैसे तो कन्नड़ा ज़ुबान की है, बट पैन इंडिया लेवल पर इस मूवी को रिलीज़ किया गया था और आप लोग इस मूवी को हिंदी डब्ड वर्जन में अमेजॉन प्राइम वीडियो पर अभी देख सकते हैं। वेल तो जी, अगर आप लोग कन्नड़ा इंडस्ट्रीज़ की मूवीज़ वगैरह देखते हैं, आप लोगों को उनकी मूवीज़ देखना पसंद है तो आप लोग बिल्कुल सही वीडियो पर हैं। यहाँ पर आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग उन्हीं की एक ऐसी मूवी के बारे में डिस्कशन करने वाले हैं जो कि आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा पसंद भी आ सकती है। अगर आप लोग उनकी मूवीज़ देखने के शौकीन हैं तो हाँ, आप लोगों को डेफिनेटली इनकी मूवीज़ को एक एक चांस देना ही चाहिए। यहाँ पर हम लोग बात करने वाले हैं कन्नड़ा इंडस्ट्रीज़ की मोस्ट मोस्ट पॉपुलर मूवी के बारे में, जिसका नेम है जी के जी एफ। जी हाँ, उसके सेकेंड पार्ट के बारे में हमारी आज की इस वीडियो में डिस्कशन होने वाली है। kgf Chapter 2 के बारे में हम लोग यहाँ पर डिस्कशन करने वाले हैं कि ये मूवी बेसिकली किस तरह की बनाई गई, कहाँ पर रिलीज़ की गई, किस लैंग्वेज में रिलीज़ की गई एंड अभी फाइनली ये कहाँ पर एंड किस लैंग्वेज में अवेलेबल है, स्पेशली ये यूट्यूब पर अवेलेबल है या नहीं। तो इन तमाम चीज़ों के बारे में यहाँ पर हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं। इन तमाम सवालात के जवाब आप लोगों को आज की इस वीडियो में मिलने वाले हैं। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। आप लोगों से गुजारिश है कि इस वीडियो को लास्ट तक लाजमी से देखिएगा और हमारी इस वीडियो को एक लाइक करके अपने दोस्तों के साथ लाजमी से शेयर भी कर दीजिएगा ताकि वो भी ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो से आगाह रहें, उनको भी ये सारी की सारी इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। उसी के साथ हमारे चैनल को लाजमी से सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा ताकि हर एक न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों तक बआसानी पहुंच सके। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। आप लोगों से गुजारिश है कि इस वीडियो को लास्ट तक लाजमी से देखिएगा। तो चलिए जी, स्टार्ट करते हैं आज की इस वीडियो को एंड बात कर लेते हैं यहाँ पर kgf Chapter 2 के बारे में। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे इस मूवी की डायरेक्शन पर कि इस मूवी की डायरेक्शन को किसने संभाला है, क्योंकि डायरेक्शन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है हर एक मूवी के लिए, हर एक सीरीज़ के लिए। डायरेक्शन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, काफ़ी ज़्यादा इम्पैक्ट भी क्रिएट कर रही होती है। तो इस मूवी की डायरेक्शन पर ही हम सबसे पहले बात कर लेते हैं कि इस मूवी की डायरेक्शन में हमें कौन कौन से एक्टर्स देखने को मिलने वाले हैं, क्योंकि कास्टिंग काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है हर एक मूवी के लिए, हर एक सीरीज़ के लिए। डायरेक्शन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रही होती है। तो इस मूवी की डायरेक्शन को जो है वो काफ़ी अच्छे से हैंडल किया है प्रशांत नील ने, जिन्होंने काफ़ी अच्छे से इस मूवी की सारी की सारी डायरेक्शन को हैंडल करके ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट भी की है, जो कि काफ़ी अच्छी मूवी है एंड आप लोगों को डेफिनेटली इस मूवी को एक मरतबा एक चांस देना भी चाहिए। आप लोग एक चांस देंगे तो आप लोगों का चांस ज़ाया नहीं जाएगा। बहुत ही बखूबी ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट की गई है। बाकी उसी के साथ आगे बढ़े एंड बात करें कि प्रशांत नील ने पास्ट में कौन कौन सी मूवीज़ दी हैं, तो इन्होंने पास्ट में सालार, एन टी आर 31 जो कि अपकमिंग में है, Ugramm, kgf Chapter 1, kgf Chapter 2, इस तरह की मूवीज़ आप लोगों के सामने प्रेजेंट की हैं, जो कि अच्छी मूवीज़ हैं। आप लोगों को डेफिनेटली इन मूवीज़ को एक एक चांस भी देना चाहिए। आप लोग एक एक चांस देंगे तो आप लोगों का चांस ज़ाया नहीं जाएगा। बहुत ही बखूबी ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट की गई है। आप लोग इस मूवी को डेफिनेटली एक मरतबा एक चांस दे सकते हैं। बाकी उसी के साथ आगे बढ़ें एंड बात करें यहाँ पर कि इस मूवी की सारी की सारी लैंग्वेज कौन सी है, हमें इस मूवी में क्या देखने को मिलेगा और इस मूवी की कास्टिंग में हमें कौन कौन से एक्टर्स देखने को मिलने वाले हैं। तो इस मूवी की कास्टिंग में हमें देखने को मिल जाएंगे, यहाँ पर हमें यश देखने को मिलेंगे, उसी के साथ साथ Sanjay Dutt, Raveena Tandon, Srinidhi Shetty, Prakash Raj, Archana Jois, Achyut Kumar, Vasishtha N Simha, Rao Ramesh, T S Nagabharana और भी काफ़ी सारे अच्छे अच्छे एक्टर्स इस मूवी की कास्टिंग में आप लोगों को देखने को मिल जाएंगे, जिन्होंने अपना किरदार बहुत बखूबी निभाया है एंड आप लोगों के सामने ये मूवी काफ़ी अच्छे से प्रेजेंट भी की है, जो कि बहुत ही अच्छी मूवी बनाई गई है एंड आप लोगों को डेफिनेटली इस मूवी को एक मरतबा एक चांस देना भी चाहिए। आप लोग एक चांस देंगे तो आप लोगों का चांस ज़ाया नहीं जाएगा। बहुत ही बखूबी ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट की गई है। आप लोग इस मूवी को डेफिनेटली एक मरतबा एक चांस दे सकते हैं। बहुत ही अच्छे से ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट की गई है। उसी के साथ आगे बढ़ते हैं एंड बात कर लेते हैं यहाँ पर कि इस मूवी की सारी की सारी जो है वो आईएमडीबी रेटिंग क्या है और इस मूवी को गूगल के यूज़र्स की जानिब से कितने परसेंट तक लाइक किया गया। तो यहाँ पर इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग जो है वो काफ़ी अच्छी रखी गई है एंड आप लोगों के सामने इस मूवी को काफ़ी अच्छे से प्रेजेंट भी किया गया है। अगर हम लोग बात करें आईएमडीबी रेटिंग की कि इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग क्या है, तो 8.2 आउट ऑफ 10 इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग है, जो कि काफ़ी अच्छी खासी आईएमडीबी रेटिंग है। एंड इसी आईएमडीबी रेटिंग के चलते मुझे ऐसा लगता है कि हाँ, आप लोगों को डेफिनेटली इस मूवी को एक मरतबा एक चांस भी देना चाहिए। आप लोगों को यहाँ पर इस मूवी को डेफिनेटली एक मरतबा चांस देना चाहिए, क्योंकि काफ़ी अच्छे से ये मूवी प्रेजेंट की गई है। 8.2 आउट ऑफ 10 एंड गूगल के यूजर्स की जानिब से 94% तक लाइक किया गया, जो कि काफ़ी अच्छी खासी परसेंटेज भी है। उसी के साथ आगे बढ़ते हैं एंड बात करते हैं यहाँ पर इस मूवी के जेनर पर कि इस मूवी का जेनर क्या है, हमें इस मूवी में यहाँ पर क्या कुछ देखने को एंड क्या कुछ एक्सपीरियंस करने को मिलने वाला है। तो यहाँ पर इस मूवी के अंदर हमें काफ़ी अच्छे से देखने को एंड एक्सपीरियंस करने को मिल जाता है। यहाँ पर हमें थ्रिल देखने को मिलता है, उसी के साथ साथ हमें एक्शन देखने को मिल जाता है, क्राइम देखने को मिलता है, ड्रामा देखने को मिलता है और भी बहुत कुछ हमें इस मूवी के अंदर देखने को एंड एक्सपीरियंस करने को मिल जाएगा, जो कि हाँ आप लोगों को डेफिनेटली एक मर्तबा एक चांस देना चाहिए इसे। आप लोगों का चांस ये मूवी ज़ाया नहीं जाने देगी। बहुत ही बखूबी ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट भी की गई है। बाकी उसी के साथ आगे बढ़ें एंड बात करें यहाँ पर कि इस मूवी की आप लोगों को कौन सी लैंग्वेज देखने को मिलती है एंड अभी कहाँ पर अवेलेबल है। तो ये मूवी वैसे तो कन्नड़ा ज़ुबान की है बट पैन इंडिया लेवल पर इस मूवी को रिलीज़ किया गया था और आप लोग इस मूवी को हिंदी डब्ड वर्जन में अमेजॉन प्राइम वीडियो पर अभी देख सकते हैं। वेल तो जी अगर आप लोग कन्नड़ा इंडस्ट्रीज़ की मूवीज़ वगैरह देखते हैं, आप लोगों को उनकी मूवीज़ देखना पसंद है तो आप लोग बिल्कुल सही वीडियो पर हैं। यहाँ पर आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग उन्हीं की एक ऐसी मूवी के बारे में डिस्कशन करने वाले हैं जो कि आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा पसंद भी आ सकती है। अगर आप लोग उनकी मूवीज़ देखने के शौकीन हैं तो हाँ, आप लोगों को डेफिनेटली इनकी मूवीज़ को एक एक चांस देना ही चाहिए। यहाँ पर हम लोग बात करने वाले हैं कन्नड़ा इंडस्ट्रीज़ की मोस्ट मोस्ट पॉपुलर मूवी के बारे में, जिसका नेम है जी के जी एफ। जी हाँ, उसके सेकेंड पार्ट के बारे में हमारी आज की इस वीडियो में डिस्कशन होने वाली है। kgf chapter 2 के बारे में हम लोग यहाँ पर डिस्कशन करने वाले हैं कि ये मूवी बेसिकली किस तरह की बनाई गई, कहाँ पर रिलीज़ की गई, किस लैंग्वेज में रिलीज़ की गई एंड अभी फाइनली ये कहाँ पर एंड किस लैंग्वेज में अवेलेबल है, स्पेशली ये यूट्यूब पर अवेलेबल है या नहीं। तो इन तमाम चीज़ों के बारे में यहाँ पर हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं। इन तमाम सवालात के जवाब आप लोगों को आज की इस वीडियो में मिलने वाले हैं। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। आप लोगों से गुजारिश है कि इस वीडियो को लास्ट तक लाजमी से देखिएगा और हमारी इस वीडियो को एक लाइक करके अपने दोस्तों के साथ लाजमी से शेयर भी कर दीजिएगा ताकि वो भी ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो से आगाह रहें, उनको भी ये सारी की सारी इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। उसी के साथ हमारे चैनल को लाजमी से सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा ताकि हर एक न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों तक बआसानी पहुंच सके। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। आप लोगों से गुजारिश है कि इस वीडियो को लास्ट तक लाजमी से देखिएगा। तो चलिए जी स्टार्ट करते हैं आज की इस वीडियो को एंड बात कर लेते हैं यहाँ पर kgf chapter 2 के बारे में। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे इस मूवी की डायरेक्शन पर कि इस मूवी की डायरेक्शन को किसने संभाला है, क्योंकि डायरेक्शन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है हर एक मूवी के लिए, हर एक सीरीज़ के लिए। डायरेक्शन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, काफ़ी ज़्यादा इम्पैक्ट भी क्रिएट कर रही होती है। तो इस मूवी की डायरेक्शन पर ही हम सबसे पहले बात कर लेते हैं कि इस मूवी की डायरेक्शन में हमें कौन कौन से एक्टर्स देखने को मिलने वाले हैं, क्योंकि कास्टिंग काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है हर एक मूवी के लिए, हर एक सीरीज़ के लिए। डायरेक्शन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रही होती है। तो इस मूवी की डायरेक्शन को जो है वो काफ़ी अच्छे से हैंडल किया है प्रशांत नील ने, जिन्होंने काफ़ी अच्छे से इस मूवी की सारी की सारी डायरेक्शन को हैंडल करके ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट भी की है, जो कि काफ़ी अच्छी मूवी है एंड आप लोगों को डेफिनेटली इस मूवी को एक मरतबा एक चांस देना भी चाहिए। आप लोग एक चांस देंगे तो आप लोगों का चांस ज़ाया नहीं जाएगा। बहुत ही बखूबी ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट की गई है। बाकी उसी के साथ आगे बढ़े एंड बात करें कि प्रशांत नील ने पास्ट में कौन कौन सी मूवीज़ दी हैं, तो इन्होंने पास्ट में सालार, एन टी आर 31 जो कि अपकमिंग में है, Ugramm, kgf chapter 1, kgf chapter 2, इस तरह की मूवीज़ आप लोगों के सामने प्रेजेंट की हैं, जो कि अच्छी मूवीज़ हैं। आप लोगों को डेफिनेटली इन मूवीज़ को एक एक चांस भी देना चाहिए। आप लोग एक एक चांस देंगे तो आप लोगों का चांस ज़ाया नहीं जाएगा। बहुत ही बखूबी ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट की गई है। आप लोग इस मूवी को डेफिनेटली एक मरतबा एक चांस दे सकते हैं। बाकी उसी के साथ आगे बढ़ें एंड बात करें यहाँ पर कि इस मूवी की सारी की सारी लैंग्वेज कौन सी है, हमें इस मूवी में क्या देखने को मिलेगा और इस मूवी की कास्टिंग में हमें कौन कौन से एक्टर्स देखने को मिलने वाले हैं। तो इस मूवी की कास्टिंग में हमें देखने को मिल जाएंगे, यहाँ पर हमें यश देखने को मिलेंगे, उसी के साथ साथ संजय दत्त, रवीना टंडन, श्रीनिधि शेट्टी, प्रकाश राज, अर्चना जॉयस, अच्युत कुमार, वशिष्ठा एन सिम्हा, राव रमेश, टी एस नागाभरना और भी काफ़ी सारे अच्छे अच्छे एक्टर्स इस मूवी की कास्टिंग में आप लोगों को देखने को मिल जाएंगे, जिन्होंने अपना किरदार बहुत बखूबी निभाया है एंड आप लोगों के सामने ये मूवी काफ़ी अच्छे से प्रेजेंट भी की है, जो कि बहुत ही अच्छी मूवी बनाई गई है एंड आप लोगों को डेफिनेटली इस मूवी को एक मरतबा एक चांस देना भी चाहिए। आप लोग एक चांस देंगे तो आप लोगों का चांस ज़ाया नहीं जाएगा। बहुत ही बखूबी ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट की गई है। आप लोग इस मूवी को डेफिनेटली एक मरतबा एक चांस दे सकते हैं। बहुत ही अच्छे से ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट की गई है। उसी के साथ आगे बढ़ते हैं एंड बात कर लेते हैं यहाँ पर कि इस मूवी की सारी की सारी जो है वो आईएमडीबी रेटिंग क्या है और इस मूवी को गूगल के यूज़र्स की जानिब से कितने परसेंट तक लाइक किया गया। तो यहाँ पर इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग जो है वो काफ़ी अच्छी रखी गई है एंड आप लोगों के सामने इस मूवी को काफ़ी अच्छे से प्रेजेंट भी किया गया है। अगर हम लोग बात करें आईएमडीबी रेटिंग की कि इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग क्या है, तो 8.2 आउट ऑफ 10 इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग है, जो कि काफ़ी अच्छी खासी आईएमडीबी रेटिंग है। एंड इसी आईएमडीबी रेटिंग के चलते मुझे ऐसा लगता है कि हाँ, आप लोगों को डेफिनेटली इस मूवी को एक मरतबा एक चांस भी देना चाहिए। आप लोगों को यहाँ पर इस मूवी को डेफिनेटली एक मरतबा चांस देना चाहिए, क्योंकि काफ़ी अच्छे से ये मूवी प्रेजेंट की गई है। 8.2 आउट ऑफ 10 एंड गूगल के यूजर्स की जानिब से 94% तक लाइक किया गया, जो कि काफ़ी अच्छी खासी परसेंटेज भी है। उसी के साथ आगे बढ़ते हैं एंड बात करते हैं यहाँ पर इस मूवी के जेनर पर कि इस मूवी का जेनर क्या है, हमें इस मूवी में यहाँ पर क्या कुछ देखने को एंड क्या कुछ एक्सपीरियंस करने को मिलने वाला है। तो यहाँ पर इस मूवी के अंदर हमें काफ़ी अच्छे से देखने को एंड एक्सपीरियंस करने को मिल जाता है। यहाँ पर हमें थ्रिल देखने को मिलता है, उसी के साथ साथ हमें एक्शन देखने को मिल जाता है, क्राइम देखने को मिलता है, ड्रामा देखने को मिलता है और भी बहुत कुछ हमें इस मूवी के अंदर देखने को एंड एक्सपीरियंस करने को मिल जाएगा, जो कि हाँ आप लोगों को डेफिनेटली एक मर्तबा एक चांस देना चाहिए इसे। आप लोगों का चांस ये मूवी ज़ाया नहीं जाने देगी। बहुत ही बखूबी ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट भी की गई है। बाकी उसी के साथ आगे बढ़ें एंड बात करें यहाँ पर कि इस मूवी की आप लोगों को कौन सी लैंग्वेज देखने को मिलती है एंड अभी कहाँ पर अवेलेबल है। तो ये मूवी वैसे तो कन्नड़ा ज़ुबान की है, बट पैन इंडिया लेवल पर इस मूवी को रिलीज़ किया गया था और आप लोग इस मूवी को हिंदी डब्ड वर्जन में अमेजॉन प्राइम वीडियो पर अभी देख सकते हैं। वेल तो जी अगर आप लोग कन्नड़ा इंडस्ट्रीज़ की मूवीज़ वगैरह देखते हैं, आप लोगों को उनकी मूवीज़ देखना पसंद है तो आप लोग बिल्कुल सही वीडियो पर हैं। यहाँ पर आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग उन्हीं की एक ऐसी मूवी के बारे में डिस्कशन करने वाले हैं जो कि आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा पसंद भी आ सकती है। अगर आप लोग उनकी मूवीज़ देखने के शौकीन हैं तो हाँ, आप लोगों को डेफिनेटली इनकी मूवीज़ को एक एक चांस देना ही चाहिए। यहाँ पर हम लोग बात करने वाले हैं कन्नड़ा इंडस्ट्रीज़ की मोस्ट मोस्ट पॉपुलर मूवी के बारे में, जिसका नेम है जी के जी एफ। जी हाँ, उसके सेकेंड पार्ट के बारे में हमारी आज की इस वीडियो में डिस्कशन होने वाली है। K G F Chapter 2 के बारे में हम लोग यहाँ पर डिस्कशन करने वाले हैं कि ये मूवी बेसिकली किस तरह की बनाई गई, कहाँ पर रिलीज़ की गई, किस लैंग्वेज में रिलीज़ की गई एंड अभी फाइनली ये कहाँ पर एंड किस लैंग्वेज में अवेलेबल है, स्पेशली ये यूट्यूब पर अवेलेबल है या नहीं। तो इन तमाम चीज़ों के बारे में यहाँ पर हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं। इन तमाम सवालात के जवाबात आप लोगों को आज की इस वीडियो में मिलने वाले हैं। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। आप लोगों से गुजारिश है कि इस वीडियो को लास्ट तक लाजमी से देखिएगा और हमारी इस वीडियो को एक लाइक करके अपने दोस्तों के साथ लाजमी से शेयर भी कर दीजिएगा ताकि वो भी ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो से आगाह रहें, उनको भी ये सारी की सारी इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। उसी के साथ हमारे चैनल को लाजमी से सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा ताकि हर एक न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों तक बाआसानी पहुंच सके। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। आप लोगों से गुजारिश है कि इस वीडियो को लास्ट तक लाजमी से देखिएगा। तो चलिए जी स्टार्ट करते हैं आज की इस वीडियो को एंड बात कर लेते हैं यहाँ पर kgf Chapter 2 के बारे में। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे इस मूवी की डायरेक्शन पर कि इस मूवी की डायरेक्शन को किसने संभाला है, क्योंकि डायरेक्शन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है हर एक मूवी के लिए, हर एक सीरीज़ के लिए। डायरेक्शन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, काफ़ी ज़्यादा इम्पैक्ट भी क्रिएट कर रही होती है। तो इस मूवी की डायरेक्शन पर ही हम सबसे पहले बात कर लेते हैं कि इस मूवी की डायरेक्शन में हमें कौन कौन से एक्टर्स देखने को मिलने वाले हैं, क्योंकि कास्टिंग काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है हर एक मूवी के लिए, हर एक सीरीज़ के लिए। डायरेक्शन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रही होती है। तो इस मूवी की डायरेक्शन को जो है वो काफ़ी अच्छे से हैंडल किया है प्रशांत नील ने, जिन्होंने काफ़ी अच्छे से इस मूवी की सारी की सारी डायरेक्शन को हैंडल करके ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट भी की है, जो कि काफ़ी अच्छी मूवी है एंड आप लोगों को डेफिनेटली इस मूवी को एक मरतबा एक चांस देना भी चाहिए। आप लोग एक चांस देंगे तो आप लोगों का चांस ज़ाया नहीं जाएगा। बहुत ही बखूबी ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट की गई है। बाकी उसी के साथ आगे बढ़े एंड बात करें कि प्रशांत नील ने पास्ट में कौन कौन सी मूवीज़ दी हैं, तो इन्होंने पास्ट में सालार, एन टी आर 31 जो कि अपकमिंग में है, Ugramm, K G F chapter 1, K G F chapter 2, इस तरह की मूवीज़ आप लोगों के सामने प्रेजेंट की हैं, जो कि अच्छी मूवीज़ हैं। आप लोगों को डेफिनेटली इन मूवीज़ को एक एक चांस भी देना चाहिए। आप लोग एक एक चांस देंगे तो आप लोगों का चांस ज़ाया नहीं जाएगा। बहुत ही बखूबी ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट की गई है। आप लोग इस मूवी को डेफिनेटली एक मरतबा एक चांस दे सकते हैं। बाकी उसी के साथ आगे बढ़ें एंड बात करें यहाँ पर कि इस मूवी की सारी की सारी लैंग्वेज कौन सी है, हमें इस मूवी में क्या देखने को मिलेगा और इस मूवी की कास्टिंग में हमें कौन कौन से एक्टर्स देखने को मिलने वाले हैं। तो इस मूवी की कास्टिंग में हमें देखने को मिल जाएंगे, यहाँ पर हमें यश देखने को मिलेंगे, उसी के साथ साथ संजय दत्त, रवीना टंडन, श्रीनिधि शेट्टी, प्रकाश राज, अर्चना जॉयस, अच्युत कुमार, वशिष्ठा एन सिम्हा, राव रमेश, टी एस नागाभरना और भी काफ़ी सारे अच्छे अच्छे एक्टर्स इस मूवी की कास्टिंग में आप लोगों को देखने को मिल जाएंगे, जिन्होंने अपना किरदार बहुत बखूबी निभाया है एंड आप लोगों के सामने ये मूवी काफ़ी अच्छे से प्रेजेंट भी की है, जो कि बहुत ही अच्छी मूवी बनाई गई है एंड आप लोगों को डेफिनेटली इस मूवी को एक मरतबा एक चांस देना भी चाहिए। आप लोग एक चांस देंगे तो आप लोगों का चांस ज़ाया नहीं जाएगा। बहुत ही बखूबी ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट की गई है। आप लोग इस मूवी को डेफिनेटली एक मरतबा एक चांस दे सकते हैं। बहुत ही अच्छे से ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट की गई है। उसी के साथ आगे बढ़ते हैं एंड बात कर लेते हैं यहाँ पर कि इस मूवी की सारी की सारी जो है वो आईएमडीबी रेटिंग क्या है और इस मूवी को गूगल के यूज़र्स की जानिब से कितने परसेंट तक लाइक किया गया। तो यहाँ पर इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग जो है वो काफ़ी अच्छी रखी गई है एंड आप लोगों के सामने इस मूवी को काफ़ी अच्छे से प्रेजेंट भी किया गया है। अगर हम लोग बात करें आईएमडीबी रेटिंग की कि इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग क्या है, तो 8.2 आउट ऑफ 10 इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग है, जो कि काफ़ी अच्छी खासी आईएमडीबी रेटिंग है। एंड इसी आईएमडीबी रेटिंग के चलते मुझे ऐसा लगता है कि हाँ, आप लोगों को डेफिनेटली इस मूवी को एक मरतबा एक चांस भी देना चाहिए। आप लोगों को यहाँ पर इस मूवी को डेफिनेटली एक मरतबा चांस देना चाहिए, क्योंकि काफ़ी अच्छे से ये मूवी प्रेजेंट की गई है। 8.2 आउट ऑफ 10 एंड गूगल के यूजर्स की जानिब से 94% तक लाइक किया गया, जो कि काफ़ी अच्छी खासी परसेंटेज भी है। उसी के साथ आगे बढ़ते हैं एंड बात करते हैं यहाँ पर इस मूवी के जेनर पर कि इस मूवी का जेनर क्या है, हमें इस मूवी में यहाँ पर क्या कुछ देखने को एंड क्या कुछ एक्सपीरियंस करने को मिलने वाला है। तो यहाँ पर इस मूवी के अंदर हमें काफ़ी अच्छे से देखने को एंड एक्सपीरियंस करने को मिल जाता है। यहाँ पर हमें थ्रिल देखने को मिलता है, उसी के साथ साथ हमें एक्शन देखने को मिल जाता है, क्राइम देखने को मिलता है, ड्रामा देखने को मिलता है और भी बहुत कुछ हमें इस मूवी के अंदर देखने को एंड एक्सपीरियंस करने को मिल जाएगा, जो कि हाँ आप लोगों को डेफिनेटली एक मर्तबा एक चांस देना चाहिए इसे। आप लोगों का चांस ये मूवी ज़ाया नहीं जाने देगी। बहुत ही बखूबी ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट भी की गई है। बाकी उसी के साथ आगे बढ़ें एंड बात करें यहाँ पर कि इस मूवी की आप लोगों को कौन सी लैंग्वेज देखने को मिलती है एंड अभी कहाँ पर अवेलेबल है। तो ये मूवी वैसे तो कन्नड़ा ज़ुबान की है, बट पैन इंडिया लेवल पर इस मूवी को रिलीज़ किया गया था और आप लोग इस मूवी को हिंदी डब्ड वर्जन में अमेजॉन प्राइम वीडियो पर अभी देख सकते हैं। वेल तो जी अगर आप लोग कन्नड़ा इंडस्ट्रीज़ की मूवीज़ वगैरह देखते हैं, आप लोगों को उनकी मूवीज़ देखना पसंद है तो आप लोग बिल्कुल सही वीडियो पर हैं। यहाँ पर आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग उन्हीं की एक ऐसी मूवी के बारे में डिस्कशन करने वाले हैं जो कि आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा पसंद भी आ सकती है। अगर आप लोग उनकी मूवीज़ देखने के शौकीन हैं तो हाँ, आप लोगों को डेफिनेटली इनकी मूवीज़ को एक एक चांस देना ही चाहिए। यहाँ पर हम लोग बात करने वाले हैं कन्नड़ा इंडस्ट्रीज़ की मोस्ट मोस्ट पॉपुलर मूवी के बारे में, जिसका नेम है जी के जी एफ। जी हाँ, उसके सेकेंड पार्ट के बारे में हमारी आज की इस वीडियो में डिस्कशन होने वाली है। K G F chapter 2 के बारे में हम लोग यहाँ पर डिस्कशन करने वाले हैं कि ये मूवी बेसिकली किस तरह की बनाई गई, कहाँ पर रिलीज़ की गई, किस लैंग्वेज में रिलीज़ की गई एंड अभी फाइनली ये कहाँ पर एंड किस लैंग्वेज में अवेलेबल है, स्पेशली ये यूट्यूब पर अवेलेबल है या नहीं। तो इन तमाम चीज़ों के बारे में यहाँ पर हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं। इन तमाम सवालात के जवाबात आप लोगों को आज की इस वीडियो में मिलने वाले हैं। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। आप लोगों से गुजारिश है कि इस वीडियो को लास्ट तक लाजमी से देखिएगा और हमारी इस वीडियो को एक लाइक करके अपने दोस्तों के साथ लाजमी से शेयर भी कर दीजिएगा ताकि वो भी ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो से आगाह रहें, उनको भी ये सारी की सारी इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। उसी के साथ हमारे चैनल को लाजमी से सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा ताकि हर एक न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों तक बाआसानी पहुंच सके। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। आप लोगों से गुजारिश है कि इस वीडियो को लास्ट तक लाजमी से देखिएगा। तो चलिए जी स्टार्ट करते हैं आज की इस वीडियो को एंड बात कर लेते हैं यहाँ पर kgf chapter 2 के बारे में। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे इस मूवी की डायरेक्शन पर कि इस मूवी की डायरेक्शन को किसने संभाला है, क्योंकि डायरेक्शन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है हर एक मूवी के लिए, हर एक सीरीज़ के लिए। डायरेक्शन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, काफ़ी ज़्यादा इम्पैक्ट भी क्रिएट कर रही होती है। तो इस मूवी की डायरेक्शन पर ही हम सबसे पहले बात कर लेते हैं कि इस मूवी की डायरेक्शन में हमें कौन कौन से एक्टर्स देखने को मिलने वाले हैं, क्योंकि कास्टिंग काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है हर एक मूवी के लिए, हर एक सीरीज़ के लिए। डायरेक्शन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रही होती है। तो इस मूवी की डायरेक्शन को जो है वो काफ़ी अच्छे से हैंडल किया है प्रशांत नील ने, जिन्होंने काफ़ी अच्छे से इस मूवी की सारी की सारी डायरेक्शन को हैंडल करके ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट भी की है, जो कि काफ़ी अच्छी मूवी है एंड आप लोगों को डेफिनेटली इस मूवी को एक मरतबा एक चांस देना भी चाहिए। आप लोग एक चांस देंगे तो आप लोगों का चांस ज़ाया नहीं जाएगा। बहुत ही बखूबी ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट की गई है। बाकी उसी के साथ आगे बढ़े एंड बात करें कि प्रशांत नील ने पास्ट में कौन कौन सी मूवीज़ दी हैं, तो इन्होंने पास्ट में सालार, एन टी आर 31 जो कि अपकमिंग में है, Ugramm, kgf chapter 1, kgf chapter 2, इस तरह की मूवीज़ आप लोगों के सामने प्रेजेंट की हैं, जो कि अच्छी मूवीज़ हैं। आप लोगों को डेफिनेटली इन मूवीज़ को एक एक चांस भी देना चाहिए। आप लोग एक एक चांस देंगे तो आप लोगों का चांस ज़ाया नहीं जाएगा। बहुत ही बखूबी ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट की गई है। आप लोग इस मूवी को डेफिनेटली एक मरतबा एक चांस दे सकते हैं। बाकी उसी के साथ आगे बढ़ें एंड बात करें यहाँ पर कि इस मूवी की सारी की सारी लैंग्वेज कौन सी है, हमें इस मूवी में क्या देखने को मिलेगा और इस मूवी की कास्टिंग में हमें कौन कौन से एक्टर्स देखने को मिलने वाले हैं। तो इस मूवी की कास्टिंग में हमें देखने को मिल जाएंगे, यहाँ पर हमें यश देखने को मिलेंगे, उसी के साथ साथ संजय दत्त, रवीना टंडन, श्रीनिधि शेट्टी, प्रकाश राज, अर्चना जॉयस, अच्युत कुमार, वशिष्ठा एन सिम्हा, राव रमेश, टी एस नागाभरना और भी काफ़ी सारे अच्छे अच्छे एक्टर्स इस मूवी की कास्टिंग में आप लोगों को देखने को मिल जाएंगे, जिन्होंने अपना किरदार बहुत बखूबी निभाया है एंड आप लोगों के सामने ये मूवी काफ़ी अच्छे से प्रेजेंट भी की है, जो कि बहुत ही अच्छी मूवी बनाई गई है एंड आप लोगों को डेफिनेटली इस मूवी को एक मरतबा एक चांस देना भी चाहिए। आप लोग एक चांस देंगे तो आप लोगों का चांस ज़ाया नहीं जाएगा। बहुत ही बखूबी ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट की गई है। आप लोग इस मूवी को डेफिनेटली एक मरतबा एक चांस दे सकते हैं। बहुत ही अच्छे से ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट की गई है। उसी के साथ आगे बढ़ते हैं एंड बात कर लेते हैं यहाँ पर कि इस मूवी की सारी की सारी जो है वो आईएमडीबी रेटिंग क्या है और इस मूवी को गूगल के यूज़र्स की जानिब से कितने परसेंट तक लाइक किया गया। तो यहाँ पर इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग जो है वो काफ़ी अच्छी रखी गई है एंड आप लोगों के सामने इस मूवी को काफ़ी अच्छे से प्रेजेंट भी किया गया है। अगर हम लोग बात करें आईएमडीबी रेटिंग की कि इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग क्या है, तो 8.2 आउट ऑफ 10 इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग है, जो कि काफ़ी अच्छी खासी आईएमडीबी रेटिंग है। एंड इसी आईएमडीबी रेटिंग के चलते मुझे ऐसा लगता है कि हाँ, आप लोगों को डेफिनेटली इस मूवी को एक मरतबा एक चांस भी देना चाहिए। आप लोगों को यहाँ पर इस मूवी को डेफिनेटली एक मरतबा चांस देना चाहिए, क्योंकि काफ़ी अच्छे से ये मूवी प्रेजेंट की गई है। 8.2 आउट ऑफ 10 एंड गूगल के यूजर्स की जानिब से 94% तक लाइक किया गया, जो कि काफ़ी अच्छी खासी परसेंटेज भी है। उसी के साथ आगे बढ़ते हैं एंड बात करते हैं यहाँ पर इस मूवी के जेनर पर कि इस मूवी का जेनर क्या है, हमें इस मूवी में यहाँ पर क्या कुछ देखने को एंड क्या कुछ एक्सपीरियंस करने को मिलने वाला है। तो यहाँ पर इस मूवी के अंदर हमें काफ़ी अच्छे से देखने को एंड एक्सपीरियंस करने को मिल जाता है। यहाँ पर हमें थ्रिल देखने को मिलता है, उसी के साथ साथ हमें एक्शन देखने को मिल जाता है, क्राइम देखने को मिलता है, ड्रामा देखने को मिलता है और भी बहुत कुछ हमें इस मूवी के अंदर देखने को एंड एक्सपीरियंस करने को मिल जाएगा, जो कि हाँ आप लोगों को डेफिनेटली एक मर्तबा एक चांस देना चाहिए इसे। आप लोगों का चांस ये मूवी ज़ाया नहीं जाने देगी। बहुत ही बखूबी ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट भी की गई है। बाकी उसी के साथ आगे बढ़ें एंड बात करें यहाँ पर कि इस मूवी की आप लोगों को कौन सी लैंग्वेज देखने को मिलती है एंड अभी कहाँ पर अवेलेबल है। तो ये मूवी वैसे तो कन्नड़ा ज़ुबान की है, बट पैन इंडिया लेवल पर इस मूवी को रिलीज़ किया गया था और आप लोग इस मूवी को हिंदी डब्ड वर्जन में अमेजॉन प्राइम वीडियो पर अभी देख सकते हैं। वेल तो जी अगर आप लोग कन्नड़ा इंडस्ट्रीज़ की मूवीज़ वगैरह देखते हैं, आप लोगों को उनकी मूवीज़ देखना पसंद है, तो आप लोग बिल्कुल सही वीडियो पर हैं। यहाँ पर आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग उन्हीं की एक ऐसी मूवी के बारे में डिस्कशन करने वाले हैं जो कि आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा पसंद भी आ सकती है। अगर आप लोग उनकी मूवीज़ देखने के शौकीन हैं तो हाँ, आप लोगों को डेफिनेटली इनकी मूवीज़ को एक एक चांस देना ही चाहिए। यहाँ पर हम लोग बात करने वाले हैं कन्नड़ा इंडस्ट्रीज़ की मोस्ट मोस्ट पॉपुलर मूवी के बारे में, जिसका नेम है जी KGF। जी हाँ, उसके सेकंड पार्ट के बारे में हमारी आज की इस वीडियो में डिस्कशन होने वाली है। kgf chapter 2 के बारे में हम लोग यहाँ पर डिस्कशन करने वाले हैं कि ये मूवी बेसिकली किस तरह की बनाई गई, कहाँ पर रिलीज़ की गई, किस लैंग्वेज में रिलीज़ की गई एंड अभी फाइनली ये कहाँ पर एंड किस लैंग्वेज में अवेलेबल है। स्पेशली ये यूट्यूब पर अवेलेबल है या नहीं, तो इन तमाम चीज़ों के बारे में यहाँ पर हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं। इन तमाम सवालात के जवाबात आप लोगों को आज की इस वीडियो में मिलने वाले हैं। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। आप लोगों से गुजारिश है कि इस वीडियो को लास्ट तक लाजमी से देखिएगा और हमारी इस वीडियो को एक लाइक करके अपने दोस्तों के साथ लाजमी से शेयर भी कर दीजिएगा, ताकि वो भी ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो से आगाह रहें, उनको भी ये सारी की सारी इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। उसी के साथ हमारे चैनल को लाजमी से सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा ताकि हर एक न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों तक बआसानी पहुंच सके। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। आप लोगों से गुजारिश है कि इस वीडियो को लास्ट तक लाजमी से देखिएगा। तो चलिए जी स्टार्ट करते हैं आज की इस वीडियो को एंड बात कर लेते हैं यहाँ पर kgf chapter 2 के बारे में। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे इस मूवी की डायरेक्शन पर कि इस मूवी की डायरेक्शन को किसने संभाला है, क्योंकि डायरेक्शन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है हर एक मूवी के लिए, हर एक सीरीज़ के लिए। डायरेक्शन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, काफ़ी ज़्यादा इम्पैक्ट भी क्रिएट कर रही होती है। तो इस मूवी की डायरेक्शन पर ही हम सबसे पहले बात कर लेते हैं कि इस मूवी की डायरेक्शन में हमें कौन कौन से एक्टर्स देखने को मिलने वाले हैं, क्योंकि कास्टिंग काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है हर एक मूवी के लिए, हर एक सीरीज़ के लिए। डायरेक्शन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रही होती है। तो इस मूवी की डायरेक्शन को जो है वो काफ़ी अच्छे से हैंडल किया है प्रशांत नील ने, जिन्होंने काफ़ी अच्छे से इस मूवी की सारी की सारी डायरेक्शन को हैंडल करके ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट भी की है, जो कि काफ़ी अच्छी मूवी है एंड आप लोगों को डेफिनेटली इस मूवी को एक मरतबा एक चांस देना भी चाहिए। आप लोग एक चांस देंगे तो आप लोगों का चांस ज़ाया नहीं जाएगा। बहुत ही बखूबी ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट की गई है। बाकी उसी के साथ आगे बढ़े एंड बात करें कि प्रशांत नील ने पास्ट में कौन कौन सी मूवीज़ दी हैं, तो इन्होंने पास्ट में सालार, एन टी आर 31 जो कि अपकमिंग में है, उग्रम, kgf chapter 1, kgf chapter 2, इस तरह की मूवीज़ आप लोगों के सामने प्रेजेंट की हैं, जो कि अच्छी मूवीज़ हैं। आप लोगों को डेफिनेटली इन मूवीज़ को एक एक चांस भी देना चाहिए। आप लोग एक एक चांस देंगे तो आप लोगों का चांस ज़ाया नहीं जाएगा। बहुत ही बखूबी ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट की गई है। आप लोग इस मूवी को डेफिनेटली एक मरतबा एक चांस दे सकते हैं। बाकी उसी के साथ आगे बढ़ें एंड बात करें यहाँ पर कि इस मूवी की सारी की सारी लैंग्वेज कौन सी है, हमें इस मूवी में क्या देखने को मिलेगा और इस मूवी की कास्टिंग में हमें कौन कौन से एक्टर्स देखने को मिलने वाले हैं।
तो इस मूवी की कास्टिंग में हमें देखने को मिल जाएंगे, यहाँ पर हमें यश देखने को मिलेंगे, उसी के साथ साथ संजय दत्त, रवीना टंडन, श्रीनिधि शेट्टी, प्रकाश राज, अर्चना जॉयस, अच्युत कुमार, वशिष्ठा एन सिम्हा, राव रमेश, टी एस नागाभरना और भी काफ़ी सारे अच्छे अच्छे एक्टर्स इस मूवी की कास्टिंग में आप लोगों को देखने को मिल जाएंगे, जिन्होंने अपना किरदार बहुत बखूबी निभाया है एंड आप लोगों के सामने ये मूवी काफ़ी अच्छे से प्रेजेंट भी की है, जो कि बहुत ही अच्छी मूवी बनाई गई है एंड आप लोगों को डेफिनेटली इस मूवी को एक मरतबा एक चांस देना भी चाहिए। आप लोग एक चांस देंगे तो आप लोगों का चांस ज़ाया नहीं जाएगा। बहुत ही बखूबी ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट की गई है। आप लोग इस मूवी को डेफिनेटली एक मरतबा एक चांस दे सकते हैं। बहुत ही अच्छे से ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट की गई है। उसी के साथ आगे बढ़ते हैं एंड बात कर लेते हैं यहाँ पर कि इस मूवी की सारी की सारी जो है वो आईएमडीबी रेटिंग क्या है और इस मूवी को गूगल के यूज़र्स की जानिब से कितने परसेंट तक लाइक किया गया। तो यहाँ पर इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग जो है वो काफ़ी अच्छी रखी गई है एंड आप लोगों के सामने इस मूवी को काफ़ी अच्छे से प्रेजेंट भी किया गया है। अगर हम लोग बात करें आईएमडीबी रेटिंग की कि इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग क्या है, तो 8.2 आउट ऑफ 10 इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग है, जो कि काफ़ी अच्छी खासी आईएमडीबी रेटिंग है। एंड इसी आईएमडीबी रेटिंग के चलते मुझे ऐसा लगता है कि हाँ, आप लोगों को डेफिनेटली इस मूवी को एक मरतबा एक चांस भी देना चाहिए। आप लोगों को यहाँ पर इस मूवी को डेफिनेटली एक मरतबा चांस देना चाहिए, क्योंकि काफ़ी अच्छे से ये मूवी प्रेजेंट की गई है। 8.2 आउट ऑफ 10 एंड गूगल के यूजर्स की जानिब से 94% तक लाइक किया गया, जो कि काफ़ी अच्छी खासी परसेंटेज भी है। उसी के साथ आगे बढ़ते हैं एंड बात करते हैं यहाँ पर इस मूवी के जेनर पर कि इस मूवी का जेनर क्या है, हमें इस मूवी में यहाँ पर क्या कुछ देखने को एंड क्या कुछ एक्सपीरियंस करने को मिलने वाला है। तो यहाँ पर इस मूवी के अंदर हमें काफ़ी अच्छे से देखने को एंड एक्सपीरियंस करने को मिल जाता है। यहाँ पर हमें थ्रिल देखने को मिलता है, उसी के साथ साथ हमें एक्शन देखने को मिल जाता है, क्राइम देखने को मिलता है, ड्रामा देखने को मिलता है और भी बहुत कुछ हमें इस मूवी के अंदर देखने को एंड एक्सपीरियंस करने को मिल जाएगा, जो कि हाँ आप लोगों को डेफिनेटली एक मर्तबा एक चांस देना चाहिए इसे। आप लोगों का चांस ये मूवी ज़ाया नहीं जाने देगी। बहुत ही बखूबी ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट भी की गई है। बाकी उसी के साथ आगे बढ़ें एंड बात करें यहाँ पर कि इस मूवी की आप लोगों को कौन सी लैंग्वेज देखने को मिलती है एंड अभी कहाँ पर अवेलेबल है। तो ये मूवी वैसे तो कन्नड़ा ज़ुबान की है, बट पैन इंडिया लेवल पर इस मूवी को रिलीज़ किया गया था और आप लोग इस मूवी को हिंदी डब्ड वर्जन में अमेजॉन प्राइम वीडियो पर अभी देख सकते हैं। वेल तो जी, अगर आप लोग कन्नड़ा इंडस्ट्रीज़ की मूवीज़ वगैरह देखते हैं, आप लोगों को उनकी मूवीज़ देखना पसंद है, तो आप लोग बिल्कुल सही वीडियो पर हैं। यहाँ पर आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग उन्हीं की एक ऐसी मूवी के बारे में डिस्कशन करने वाले हैं जो कि आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा पसंद भी आ सकती है। अगर आप लोग उनकी मूवीज़ देखने के शौकीन हैं तो हाँ, आप लोगों को डेफिनेटली इनकी मूवीज़ को एक एक चांस देना ही चाहिए। यहाँ पर हम लोग बात करने वाले हैं कन्नड़ा इंडस्ट्रीज़ की मोस्ट मोस्ट पॉपुलर मूवी के बारे में, जिसका नेम है जी KGF। जी हाँ, उसके सेकंड पार्ट के बारे में हमारी आज की इस वीडियो में डिस्कशन होने वाली है। K G F chapter 2 के बारे में हम लोग यहाँ पर डिस्कशन करने वाले हैं कि ये मूवी बेसिकली किस तरह की बनाई गई, कहाँ पर रिलीज़ की गई, किस लैंग्वेज में रिलीज़ की गई एंड अभी फाइनली ये कहाँ पर एंड किस लैंग्वेज में अवेलेबल है, स्पेशली ये यूट्यूब पर अवेलेबल है या नहीं, तो इन तमाम चीज़ों के बारे में यहाँ पर हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं। इन तमाम सवालात के जवाबात आप लोगों को आज की इस वीडियो में मिलने वाले हैं। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। आप लोगों से गुजारिश है कि इस वीडियो को लास्ट तक लाजमी से देखिएगा और हमारी इस वीडियो को एक लाइक करके अपने दोस्तों के साथ लाजमी से शेयर भी कर दीजिएगा ताकि वो भी ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो से आगाह रहें, उनको भी ये सारी की सारी इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। उसी के साथ हमारे चैनल को लाजमी से सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा ताकि हर एक न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों तक बआसानी पहुंच सके। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। आप लोगों से गुजारिश है कि इस वीडियो को लास्ट तक लाजमी से देखिएगा। तो चलिए जी स्टार्ट करते हैं आज की इस वीडियो को एंड बात कर लेते हैं यहाँ पर kgf chapter 2 के बारे में। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे इस मूवी की डायरेक्शन पर कि इस मूवी की डायरेक्शन को किसने संभाला है, क्योंकि डायरेक्शन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है हर एक मूवी के लिए, हर एक सीरीज़ के लिए। डायरेक्शन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, काफ़ी ज़्यादा इम्पैक्ट भी क्रिएट कर रही होती है। तो इस मूवी की डायरेक्शन पर ही हम सबसे पहले बात कर लेते हैं कि इस मूवी की डायरेक्शन में हमें कौन-कौन से एक्टर्स देखने को मिलने वाले हैं, क्योंकि कास्टिंग काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है हर एक मूवी के लिए, हर एक सीरीज़ के लिए। डायरेक्शन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रही होती है। तो इस मूवी की डायरेक्शन को जो है वो काफ़ी अच्छे से हैंडल किया है प्रशांत नील ने, जिन्होंने काफ़ी अच्छे से इस मूवी की सारी की सारी डायरेक्शन को हैंडल करके ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट भी की है, जो कि काफ़ी अच्छी मूवी है एंड आप लोगों को डेफिनेटली इस मूवी को एक मरतबा एक चांस देना भी चाहिए। आप लोग एक चांस देंगे तो आप लोगों का चांस ज़ाया नहीं जाएगा। बहुत ही बखूबी ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट की गई है। बाकी उसी के साथ आगे बढ़े एंड बात करें कि प्रशांत नील ने पास्ट में कौन कौन सी मूवीज़ दी हैं, तो इन्होंने पास्ट में सालार, एन टी आर 31 जो कि अपकमिंग में है, उग्रम, kgf chapter 1, kgf chapter 2, इस तरह की मूवीज़ आप लोगों के सामने प्रेजेंट की हैं, जो कि अच्छी मूवीज़ हैं। आप लोगों को डेफिनेटली इन मूवीज़ को एक एक चांस भी देना चाहिए। आप लोग एक एक चांस देंगे तो आप लोगों का चांस ज़ाया नहीं जाएगा। बहुत ही बखूबी ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट की गई है। आप लोग इस मूवी को डेफिनेटली एक मरतबा एक चांस दे सकते हैं। बाकी उसी के साथ आगे बढ़ें एंड बात करें यहाँ पर कि इस मूवी की सारी की सारी लैंग्वेज कौन सी है, हमें इस मूवी में क्या देखने को मिलेगा और इस मूवी की कास्टिंग में हमें कौन कौन से एक्टर्स देखने को मिलने वाले हैं।
तो इस मूवी की कास्टिंग में हमें देखने को मिल जाएंगे, यहाँ पर हमें यश देखने को मिलेंगे, उसी के साथ साथ संजय दत्त, रवीना टंडन, श्रीनिधि शेट्टी, प्रकाश राज, अर्चना जॉयस, अच्युत कुमार, वशिष्ठा एन सिम्हा, राव रमेश, टी एस नागाभरना और भी काफ़ी सारे अच्छे अच्छे एक्टर्स इस मूवी की कास्टिंग में आप लोगों को देखने को मिल जाएंगे, जिन्होंने अपना किरदार बहुत बखूबी निभाया है एंड आप लोगों के सामने ये मूवी काफ़ी अच्छे से प्रेजेंट भी की है, जो कि बहुत ही अच्छी मूवी बनाई गई है एंड आप लोगों को डेफिनेटली इस मूवी को एक मरतबा एक चांस देना भी चाहिए। आप लोग एक चांस देंगे तो आप लोगों का चांस ज़ाया नहीं जाएगा। बहुत ही बखूबी ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट की गई है। आप लोग इस मूवी को डेफिनेटली एक मरतबा एक चांस दे सकते हैं। बहुत ही अच्छे से ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट की गई है। उसी के साथ आगे बढ़ते हैं एंड बात कर लेते हैं यहाँ पर कि इस मूवी की सारी की सारी जो है वो आईएमडीबी रेटिंग क्या है और इस मूवी को गूगल के यूज़र्स की जानिब से कितने परसेंट तक लाइक किया गया। तो यहाँ पर इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग जो है वो काफ़ी अच्छी रखी गई है एंड आप लोगों के सामने इस मूवी को काफ़ी अच्छे से प्रेजेंट भी किया गया है। अगर हम लोग बात करें आईएमडीबी रेटिंग की कि इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग क्या है, तो 8.2 आउट ऑफ 10 इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग है, जो कि काफ़ी अच्छी खासी आईएमडीबी रेटिंग है। एंड इसी आईएमडीबी रेटिंग के चलते मुझे ऐसा लगता है कि हाँ, आप लोगों को डेफिनेटली इस मूवी को एक मरतबा एक चांस भी देना चाहिए। आप लोगों को यहाँ पर इस मूवी को डेफिनेटली एक मरतबा चांस देना चाहिए, क्योंकि काफ़ी अच्छे से ये मूवी प्रेजेंट की गई है। 8.2 आउट ऑफ 10 एंड गूगल के यूजर्स की जानिब से 94% तक लाइक किया गया, जो कि काफ़ी अच्छी खासी परसेंटेज भी है। उसी के साथ आगे बढ़ते हैं एंड बात करते हैं यहाँ पर इस मूवी के जेनर पर कि इस मूवी का जेनर क्या है, हमें इस मूवी में यहाँ पर क्या कुछ देखने को एंड क्या कुछ एक्सपीरियंस करने को मिलने वाला है। तो यहाँ पर इस मूवी के अंदर हमें काफ़ी अच्छे से देखने को एंड एक्सपीरियंस करने को मिल जाता है। यहाँ पर हमें थ्रिल देखने को मिलता है, उसी के साथ साथ हमें एक्शन देखने को मिल जाता है, क्राइम देखने को मिलता है, ड्रामा देखने को मिलता है और भी बहुत कुछ हमें इस मूवी के अंदर देखने को एंड एक्सपीरियंस करने को मिल जाएगा, जो कि हाँ आप लोगों को डेफिनेटली एक मर्तबा एक चांस देना चाहिए इसे। आप लोगों का चांस ये मूवी ज़ाया नहीं जाने देगी। बहुत ही बखूबी ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट भी की गई है। बाकी उसी के साथ आगे बढ़ें एंड बात करें यहाँ पर कि इस मूवी की आप लोगों को कौन सी लैंग्वेज देखने को मिलती है एंड अभी कहाँ पर अवेलेबल है। तो ये मूवी वैसे तो कन्नड़ा ज़ुबान की है, बट पैन इंडिया लेवल पर इस मूवी को रिलीज़ किया गया था और आप लोग इस मूवी को हिंदी डब्ड वर्जन में अमेजॉन प्राइम वीडियो पर अभी देख सकते हैं। वेल तो जी, अगर आप लोग कन्नड़ा इंडस्ट्रीज़ की मूवीज़ वगैरह देखते हैं, आप लोगों को उनकी मूवीज़ देखना पसंद है, तो आप लोग बिल्कुल सही वीडियो पर हैं। यहाँ पर आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग उन्हीं की एक ऐसी मूवी के बारे में डिस्कशन करने वाले हैं जो कि आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा पसंद भी आ सकती है। अगर आप लोग उनकी मूवीज़ देखने के शौकीन हैं तो हाँ, आप लोगों को डेफिनेटली इनकी मूवीज़ को एक एक चांस देना ही चाहिए। यहाँ पर हम लोग बात करने वाले हैं कन्नड़ा इंडस्ट्रीज़ की मोस्ट मोस्ट पॉपुलर मूवी के बारे में, जिसका नेम है जी KGF। जी हाँ, उसके सेकंड पार्ट के बारे में हमारी आज की इस वीडियो में डिस्कशन होने वाली है। kgf chapter 2 के बारे में हम लोग यहाँ पर डिस्कशन करने वाले हैं कि ये मूवी बेसिकली किस तरह की बनाई गई, कहाँ पर रिलीज़ की गई, किस लैंग्वेज में रिलीज़ की गई एंड अभी फाइनली ये कहाँ पर एंड किस लैंग्वेज में अवेलेबल है, स्पेशली ये यूट्यूब पर अवेलेबल है या नहीं। तो इन तमाम चीज़ों के बारे में यहाँ पर हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं। इन तमाम सवालात के जवाब आप लोगों को आज की इस वीडियो में मिलने वाले हैं। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। आप लोगों से गुजारिश है कि इस वीडियो को लास्ट तक लाजमी से देखिएगा और हमारी इस वीडियो को एक लाइक करके अपने दोस्तों के साथ लाजमी से शेयर भी कर दीजिएगा, ताकि वो भी ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो से आगाह रहें, उनको भी ये सारी की सारी इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। उसी के साथ हमारे चैनल को लाजमी से सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा ताकि हर एक न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों तक बआसानी पहुंच सके। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। आप लोगों से गुजारिश है कि इस वीडियो को लास्ट तक लाजमी से देखिएगा। तो चलिए जी स्टार्ट करते हैं आज की इस वीडियो को एंड बात कर लेते हैं यहाँ पर kgf chapter 2 के बारे में। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे इस मूवी की डायरेक्शन पर कि इस मूवी की डायरेक्शन को किसने संभाला है, क्योंकि डायरेक्शन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है हर एक मूवी के लिए, हर एक सीरीज़ के लिए। डायरेक्शन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, काफ़ी ज़्यादा इम्पैक्ट भी क्रिएट कर रही होती है। तो इस मूवी की डायरेक्शन पर ही हम सबसे पहले बात कर लेते हैं कि इस मूवी की डायरेक्शन में हमें कौन कौन से एक्टर्स देखने को मिलने वाले हैं, क्योंकि कास्टिंग काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है हर एक मूवी के लिए, हर एक सीरीज़ के लिए। डायरेक्शन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रही होती है। तो इस मूवी की डायरेक्शन को जो है वो काफ़ी अच्छे से हैंडल किया है प्रशांत नील ने, जिन्होंने काफ़ी अच्छे से इस मूवी की सारी की सारी डायरेक्शन को हैंडल करके ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट भी की है, जो कि काफ़ी अच्छी मूवी है एंड आप लोगों को डेफिनेटली इस मूवी को एक मरतबा एक चांस देना भी चाहिए। आप लोग एक चांस देंगे तो आप लोगों का चांस ज़ाया नहीं जाएगा। बहुत ही बखूबी ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट की गई है। बाकी उसी के साथ आगे बढ़े एंड बात करें कि प्रशांत नील ने पास्ट में कौन कौन सी मूवीज़ दी हैं, तो इन्होंने पास्ट में सालार, एन टी आर 31 जो कि अपकमिंग में है, उग्रम, kgf chapter 1, kgf chapter 2, इस तरह की मूवीज़ आप लोगों के सामने प्रेजेंट की हैं, जो कि अच्छी मूवीज़ हैं। आप लोगों को डेफिनेटली इन मूवीज़ को एक एक चांस भी देना चाहिए। आप लोग एक एक चांस देंगे तो आप लोगों का चांस ज़ाया नहीं जाएगा। बहुत ही बखूबी ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट की गई है। आप लोग इस मूवी को डेफिनेटली एक मरतबा एक चांस दे सकते हैं। बाकी उसी के साथ आगे बढ़ें एंड बात करें यहाँ पर कि इस मूवी की सारी की सारी लैंग्वेज कौन सी है, हमें इस मूवी में क्या देखने को मिलेगा और इस मूवी की कास्टिंग में हमें कौन कौन से एक्टर्स देखने को मिलने वाले हैं।
तो इस मूवी की कास्टिंग में हमें देखने को मिल जाएंगे, यहाँ पर हमें यश देखने को मिलेंगे, उसी के साथ साथ संजय दत्त, रवीना टंडन, श्रीनिधि शेट्टी, प्रकाश राज, अर्चना जॉयस, अच्युत कुमार, वशिष्ठा एन सिम्हा, राव रमेश, टी एस नागाभरना और भी काफ़ी सारे अच्छे अच्छे एक्टर्स इस मूवी की कास्टिंग में आप लोगों को देखने को मिल जाएंगे, जिन्होंने अपना किरदार बहुत बखूबी निभाया है एंड आप लोगों के सामने ये मूवी काफ़ी अच्छे से प्रेजेंट भी की है, जो कि बहुत ही अच्छी मूवी बनाई गई है एंड आप लोगों को डेफिनेटली इस मूवी को एक मरतबा एक चांस देना भी चाहिए। आप लोग एक चांस देंगे तो आप लोगों का चांस ज़ाया नहीं जाएगा। बहुत ही बखूबी ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट की गई है। आप लोग इस मूवी को डेफिनेटली एक मरतबा एक चांस दे सकते हैं। बहुत ही अच्छे से ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट की गई है। उसी के साथ आगे बढ़ते हैं एंड बात कर लेते हैं यहाँ पर कि इस मूवी की सारी की सारी जो है वो आईएमडीबी रेटिंग क्या है और इस मूवी को गूगल के यूज़र्स की जानिब से कितने परसेंट तक लाइक किया गया। तो यहाँ पर इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग जो है वो काफ़ी अच्छी रखी गई है एंड आप लोगों के सामने इस मूवी को काफ़ी अच्छे से प्रेजेंट भी किया गया है। अगर हम लोग बात करें आईएमडीबी रेटिंग की कि इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग क्या है, तो 8.2 आउट ऑफ 10 इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग है, जो कि काफ़ी अच्छी खासी आईएमडीबी रेटिंग है। एंड इसी आईएमडीबी रेटिंग के चलते मुझे ऐसा लगता है कि हाँ, आप लोगों को डेफिनेटली इस मूवी को एक मरतबा एक चांस भी देना चाहिए। आप लोगों को यहाँ पर इस मूवी को डेफिनेटली एक मरतबा चांस देना चाहिए, क्योंकि काफ़ी अच्छे से ये मूवी प्रेजेंट की गई है। 8.2 आउट ऑफ 10 एंड गूगल के यूजर्स की जानिब से 94% तक लाइक किया गया, जो कि काफ़ी अच्छी खासी परसेंटेज भी है। उसी के साथ आगे बढ़ते हैं एंड बात करते हैं यहाँ पर इस मूवी के जेनर पर कि इस मूवी का जेनर क्या है, हमें इस मूवी में यहाँ पर क्या कुछ देखने को एंड क्या कुछ एक्सपीरियंस करने को मिलने वाला है। तो यहाँ पर इस मूवी के अंदर हमें काफ़ी अच्छे से देखने को एंड एक्सपीरियंस करने को मिल जाता है। यहाँ पर हमें थ्रिल देखने को मिलता है, उसी के साथ साथ हमें एक्शन देखने को मिल जाता है, क्राइम देखने को मिलता है, ड्रामा देखने को मिलता है और भी बहुत कुछ हमें इस मूवी के अंदर देखने को एंड एक्सपीरियंस करने को मिल जाएगा, जो कि हाँ आप लोगों को डेफिनेटली एक मर्तबा एक चांस देना चाहिए इसे। आप लोगों का चांस ये मूवी ज़ाया नहीं जाने देगी। बहुत ही बखूबी ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट भी की गई है। बाकी उसी के साथ आगे बढ़ें एंड बात करें यहाँ पर कि इस मूवी की आप लोगों को कौन सी लैंग्वेज देखने को मिलती है एंड अभी कहाँ पर अवेलेबल है। तो ये मूवी वैसे तो कन्नड़ा ज़ुबान की है, बट पैन इंडिया लेवल पर इस मूवी को रिलीज़ किया गया था और आप लोग इस मूवी को हिंदी डब्ड वर्जन में अमेजॉन प्राइम वीडियो पर अभी देख सकते हैं। वेल तो जी, अगर आप लोग कन्नड़ा इंडस्ट्रीज़ की मूवीज़ वगैरह देखते हैं, आप लोगों को उनकी मूवीज़ देखना पसंद है, तो आप लोग बिल्कुल सही वीडियो पर हैं। यहाँ पर आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग उन्हीं की एक ऐसी मूवी के बारे में डिस्कशन करने वाले हैं जो कि आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा पसंद भी आ सकती है। अगर आप लोग उनकी मूवीज़ देखने के शौकीन हैं तो हाँ, आप लोगों को डेफिनेटली इनकी मूवीज़ को एक एक चांस देना ही चाहिए। यहाँ पर हम लोग बात करने वाले हैं कन्नड़ा इंडस्ट्रीज़ की मोस्ट मोस्ट पॉपुलर मूवी के बारे में, जिसका नेम है जी KGF। जी हाँ, उसके सेकंड पार्ट के बारे में हमारी आज की इस वीडियो में डिस्कशन होने वाली है। kgf chapter 2 के बारे में हम लोग यहाँ पर डिस्कशन करने वाले हैं कि ये मूवी बेसिकली किस तरह की बनाई गई, कहाँ पर रिलीज़ की गई, किस लैंग्वेज में रिलीज़ की गई एंड अभी फाइनली ये कहाँ पर एंड किस लैंग्वेज में अवेलेबल है, स्पेशली ये यूट्यूब पर अवेलेबल है या नहीं। तो इन तमाम चीज़ों के बारे में यहाँ पर हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं। इन तमाम सवालात के जवाबात आप लोगों को आज की इस वीडियो में मिलने वाले हैं। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। आप लोगों से गुजारिश है कि इस वीडियो को लास्ट तक लाजमी से देखिएगा और हमारी इस वीडियो को एक लाइक करके अपने दोस्तों के साथ लाजमी से शेयर भी कर दीजिएगा, ताकि वो भी ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो से आगाह रहें, उनको भी ये सारी की सारी इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। उसी के साथ हमारे चैनल को लाजमी से सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा ताकि हर एक न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों तक बआसानी पहुंच सके। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। आप लोगों से गुजारिश है कि इस वीडियो को लास्ट तक लाजमी से देखिएगा। तो चलिए जी स्टार्ट करते हैं आज की इस वीडियो को एंड बात कर लेते हैं यहाँ पर kgf chapter 2 के बारे में। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे इस मूवी की डायरेक्शन पर कि इस मूवी की डायरेक्शन को किसने संभाला है, क्योंकि डायरेक्शन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है हर एक मूवी के लिए, हर एक सीरीज़ के लिए। डायरेक्शन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, काफ़ी ज़्यादा इम्पैक्ट भी क्रिएट कर रही होती है। तो इस मूवी की डायरेक्शन पर ही हम सबसे पहले बात कर लेते हैं कि इस मूवी की डायरेक्शन में हमें कौन-कौन से एक्टर्स देखने को मिलने वाले हैं, क्योंकि कास्टिंग काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है हर एक मूवी के लिए, हर एक सीरीज़ के लिए। डायरेक्शन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रही होती है। तो इस मूवी की डायरेक्शन को जो है वो काफ़ी अच्छे से हैंडल किया है प्रशांत नील ने, जिन्होंने काफ़ी अच्छे से इस मूवी की सारी की सारी डायरेक्शन को हैंडल करके ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट भी की है, जो कि काफ़ी अच्छी मूवी है एंड आप लोगों को डेफिनेटली इस मूवी को एक मरतबा एक चांस देना भी चाहिए। आप लोग एक चांस देंगे तो आप लोगों का चांस ज़ाया नहीं जाएगा। बहुत ही बखूबी ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट की गई है। बाकी उसी के साथ आगे बढ़े एंड बात करें कि प्रशांत नील ने पास्ट में कौन कौन सी मूवीज़ दी हैं, तो इन्होंने पास्ट में सालार, एन टी आर 31 जो कि अपकमिंग में है, उग्रम, kgf chapter 1, kgf chapter 2, इस तरह की मूवीज़ आप लोगों के सामने प्रेजेंट की हैं, जो कि अच्छी मूवीज़ हैं। आप लोगों को डेफिनेटली इन मूवीज़ को एक एक चांस भी देना चाहिए। आप लोग एक एक चांस देंगे तो आप लोगों का चांस ज़ाया नहीं जाएगा। बहुत ही बखूबी ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट की गई है। आप लोग इस मूवी को डेफिनेटली एक मरतबा एक चांस दे सकते हैं। बाकी उसी के साथ आगे बढ़ें एंड बात करें यहाँ पर कि इस मूवी की सारी की सारी लैंग्वेज कौन सी है, हमें इस मूवी में क्या देखने को मिलेगा और इस मूवी की कास्टिंग में हमें कौन कौन से एक्टर्स देखने को मिलने वाले हैं।
तो इस मूवी की कास्टिंग में हमें देखने को मिल जाएंगे, यहाँ पर हमें यश देखने को मिलेंगे, उसी के साथ साथ संजय दत्त, रवीना टंडन, श्रीनिधि शेट्टी, प्रकाश राज, अर्चना जॉयस, अच्युत कुमार, वशिष्ठा एन सिम्हा, राव रमेश, टी एस नागाभरना और भी काफ़ी सारे अच्छे अच्छे एक्टर्स इस मूवी की कास्टिंग में आप लोगों को देखने को मिल जाएंगे, जिन्होंने अपना किरदार बहुत बखूबी निभाया है एंड आप लोगों के सामने ये मूवी काफ़ी अच्छे से प्रेजेंट भी की है, जो कि बहुत ही अच्छी मूवी बनाई गई है एंड आप लोगों को डेफिनेटली इस मूवी को एक मरतबा एक चांस देना भी चाहिए। आप लोग एक चांस देंगे तो आप लोगों का चांस ज़ाया नहीं जाएगा। बहुत ही बखूबी ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट की गई है। आप लोग इस मूवी को डेफिनेटली एक मरतबा एक चांस दे सकते हैं। बहुत ही अच्छे से ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट की गई है। उसी के साथ आगे बढ़ते हैं एंड बात कर लेते हैं यहाँ पर कि इस मूवी की सारी की सारी जो है वो आईएमडीबी रेटिंग क्या है और इस मूवी को गूगल के यूज़र्स की जानिब से कितने परसेंट तक लाइक किया गया। तो यहाँ पर इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग जो है वो काफ़ी अच्छी रखी गई है एंड आप लोगों के सामने इस मूवी को काफ़ी अच्छे से प्रेजेंट भी किया गया है। अगर हम लोग बात करें आईएमडीबी रेटिंग की कि इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग क्या है, तो 8.2 आउट ऑफ 10 इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग है, जो कि काफ़ी अच्छी खासी आईएमडीबी रेटिंग है। एंड इसी आईएमडीबी रेटिंग के चलते मुझे ऐसा लगता है कि हाँ, आप लोगों को डेफिनेटली इस मूवी को एक मरतबा एक चांस भी देना चाहिए। आप लोगों को यहाँ पर इस मूवी को डेफिनेटली एक मरतबा चांस देना चाहिए, क्योंकि काफ़ी अच्छे से ये मूवी प्रेजेंट की गई है। 8.2 आउट ऑफ 10 एंड गूगल के यूजर्स की जानिब से 94% तक लाइक किया गया, जो कि काफ़ी अच्छी खासी परसेंटेज भी है। उसी के साथ आगे बढ़ते हैं एंड बात करते हैं यहाँ पर इस मूवी के जेनर पर कि इस मूवी का जेनर क्या है, हमें इस मूवी में यहाँ पर क्या कुछ देखने को एंड क्या कुछ एक्सपीरियंस करने को मिलने वाला है। तो यहाँ पर इस मूवी के अंदर हमें काफ़ी अच्छे से देखने को एंड एक्सपीरियंस करने को मिल जाता है। यहाँ पर हमें थ्रिल देखने को मिलता है, उसी के साथ साथ हमें एक्शन देखने को मिल जाता है, क्राइम देखने को मिलता है, ड्रामा देखने को मिलता है और भी बहुत कुछ हमें इस मूवी के अंदर देखने को एंड एक्सपीरियंस करने को मिल जाएगा, जो कि हाँ आप लोगों को डेफिनेटली एक मर्तबा एक चांस देना चाहिए इसे। आप लोगों का चांस ये मूवी ज़ाया नहीं जाने देगी। बहुत ही बखूबी ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट भी की गई है। बाकी उसी के साथ आगे बढ़ें एंड बात करें यहाँ पर कि इस मूवी की आप लोगों को कौन सी लैंग्वेज देखने को मिलती है एंड अभी कहाँ पर अवेलेबल है। तो ये मूवी वैसे तो कन्नड़ा ज़ुबान की है, बट पैन इंडिया लेवल पर इस मूवी को रिलीज़ किया गया था और आप लोग इस मूवी को हिंदी डब्ड वर्जन में अमेजॉन प्राइम वीडियो पर अभी देख सकते हैं। वेल तो जी, अगर आप लोग कन्नड़ा इंडस्ट्रीज़ की मूवीज़ वगैरह देखते हैं, आप लोगों को उनकी मूवीज़ देखना पसंद है, तो आप लोग बिल्कुल सही वीडियो पर हैं। यहाँ पर आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग उन्हीं की एक ऐसी मूवी के बारे में डिस्कशन करने वाले हैं जो कि आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा पसंद भी आ सकती है। अगर आप लोग उनकी मूवीज़ देखने के शौकीन हैं तो हाँ, आप लोगों को डेफिनेटली इनकी मूवीज़ को एक एक चांस देना ही चाहिए। यहाँ पर हम लोग बात करने वाले हैं कन्नड़ा इंडस्ट्रीज़ की मोस्ट मोस्ट पॉपुलर मूवी के बारे में, जिसका नेम है जी KGF। जी हाँ, उसके सेकंड पार्ट के बारे में हमारी आज की इस वीडियो में डिस्कशन होने वाली है। Kgf Chapter 2 के बारे में हम लोग यहाँ पर डिस्कशन करने वाले हैं कि ये मूवी बेसिकली किस तरह की बनाई गई, कहाँ पर रिलीज़ की गई, किस लैंग्वेज में रिलीज़ की गई एंड अभी फाइनली ये कहाँ पर एंड किस लैंग्वेज में अवेलेबल है, स्पेशली ये यूट्यूब पर अवेलेबल है या नहीं। तो इन तमाम चीज़ों के बारे में यहाँ पर हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं। इन तमाम सवालात के जवाबात आप लोगों को आज की इस वीडियो में मिलने वाले हैं। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। आप लोगों से गुजारिश है कि इस वीडियो को लास्ट तक लाजमी से देखिएगा और हमारी इस वीडियो को एक लाइक करके अपने दोस्तों के साथ लाजमी से शेयर भी कर दीजिएगा, ताकि वो भी ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो से आगाह रहें, उनको भी ये सारी की सारी इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। उसी के साथ हमारे चैनल को लाजमी से सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा ताकि हर एक न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों तक बाआसानी पहुंच सके। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। आप लोगों से गुजारिश है कि इस वीडियो को लास्ट तक लाजमी से देखिएगा। तो चलिए जी स्टार्ट करते हैं आज की इस वीडियो को एंड बात कर लेते हैं यहाँ पर kgf Chapter 2 के बारे में। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे इस मूवी की डायरेक्शन पर कि इस मूवी की डायरेक्शन को किसने संभाला है, क्योंकि डायरेक्शन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है हर एक मूवी के लिए, हर एक सीरीज़ के लिए। डायरेक्शन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, काफ़ी ज़्यादा इम्पैक्ट भी क्रिएट कर रही होती है। तो इस मूवी की डायरेक्शन पर ही हम सबसे पहले बात कर लेते हैं कि इस मूवी की डायरेक्शन में हमें कौन-कौन से एक्टर्स देखने को मिलने वाले हैं, क्योंकि कास्टिंग काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है हर एक मूवी के लिए, हर एक सीरीज़ के लिए। डायरेक्शन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रही होती है। तो इस मूवी की डायरेक्शन को जो है वो काफ़ी अच्छे से हैंडल किया है प्रशांत नील ने, जिन्होंने काफ़ी अच्छे से इस मूवी की सारी की सारी डायरेक्शन को हैंडल करके ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट भी की है, जो कि काफ़ी अच्छी मूवी है एंड आप लोगों को डेफिनेटली इस मूवी को एक मरतबा एक चांस देना भी चाहिए। आप लोग एक चांस देंगे तो आप लोगों का चांस ज़ाया नहीं जाएगा। बहुत ही बखूबी ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट की गई है। बाकी उसी के साथ आगे बढ़े एंड बात करें कि प्रशांत नील ने पास्ट में कौन कौन सी मूवीज़ दी हैं, तो इन्होंने पास्ट में सालार, एन टी आर 31 जो कि अपकमिंग में है, उग्रम, kgf Chapter 1, kgf Chapter 2, इस तरह की मूवीज़ आप लोगों के सामने प्रेजेंट की हैं, जो कि अच्छी मूवीज़ हैं। आप लोगों को डेफिनेटली इन मूवीज़ को एक एक चांस भी देना चाहिए। आप लोग एक एक चांस देंगे तो आप लोगों का चांस ज़ाया नहीं जाएगा। बहुत ही बखूबी ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट की गई है। आप लोग इस मूवी को डेफिनेटली एक मरतबा एक चांस दे सकते हैं। बाकी उसी के साथ आगे बढ़ें एंड बात करें यहाँ पर कि इस मूवी की सारी की सारी लैंग्वेज कौन सी है, हमें इस मूवी में क्या देखने को मिलेगा और इस मूवी की कास्टिंग में हमें कौन-कौन से एक्टर्स देखने को मिलने वाले हैं।
तो इस मूवी की कास्टिंग में हमें देखने को मिल जाएंगे, यहाँ पर हमें यश देखने को मिलेंगे, उसी के साथ साथ संजय दत्त, रवीना टंडन, श्रीनिधि शेट्टी, प्रकाश राज, अर्चना जॉयस, अच्युत कुमार, वशिष्ठा एन सिम्हा, राव रमेश, टी एस नागाभरना और भी काफ़ी सारे अच्छे अच्छे एक्टर्स इस मूवी की कास्टिंग में आप लोगों को देखने को मिल जाएंगे, जिन्होंने अपना किरदार बहुत बखूबी निभाया है एंड आप लोगों के सामने ये मूवी काफ़ी अच्छे से प्रेजेंट भी की है, जो कि बहुत ही अच्छी मूवी बनाई गई है एंड आप लोगों को डेफिनेटली इस मूवी को एक मरतबा एक चांस देना भी चाहिए। आप लोग एक चांस देंगे तो आप लोगों का चांस ज़ाया नहीं जाएगा। बहुत ही बखूबी ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट की गई है। आप लोग इस मूवी को डेफिनेटली एक मरतबा एक चांस दे सकते हैं। बहुत ही अच्छे से ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट की गई है। उसी के साथ आगे बढ़ते हैं एंड बात कर लेते हैं यहाँ पर कि इस मूवी की सारी की सारी जो है वो आईएमडीबी रेटिंग क्या है और इस मूवी को गूगल के यूज़र्स की जानिब से कितने परसेंट तक लाइक किया गया। तो यहाँ पर इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग जो है वो काफ़ी अच्छी रखी गई है एंड आप लोगों के सामने इस मूवी को काफ़ी अच्छे से प्रेजेंट भी किया गया है। अगर हम लोग बात करें आईएमडीबी रेटिंग की कि इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग क्या है, तो 8.2 आउट ऑफ 10 इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग है, जो कि काफ़ी अच्छी खासी आईएमडीबी रेटिंग है। एंड इसी आईएमडीबी रेटिंग के चलते मुझे ऐसा लगता है कि हाँ, आप लोगों को डेफिनेटली इस मूवी को एक मरतबा एक चांस भी देना चाहिए। आप लोगों को यहाँ पर इस मूवी को डेफिनेटली एक मरतबा चांस देना चाहिए, क्योंकि काफ़ी अच्छे से ये मूवी प्रेजेंट की गई है। 8.2 आउट ऑफ 10 एंड गूगल के यूजर्स की जानिब से 94% तक लाइक किया गया, जो कि काफ़ी अच्छी खासी परसेंटेज भी है। उसी के साथ आगे बढ़ते हैं एंड बात करते हैं यहाँ पर इस मूवी के जेनर पर कि इस मूवी का जेनर क्या है, हमें इस मूवी में यहाँ पर क्या कुछ देखने को एंड क्या कुछ एक्सपीरियंस करने को मिलने वाला है। तो यहाँ पर इस मूवी के अंदर हमें काफ़ी अच्छे से देखने को एंड एक्सपीरियंस करने को मिल जाता है। यहाँ पर हमें थ्रिल देखने को मिलता है, उसी के साथ साथ हमें एक्शन देखने को मिल जाता है, क्राइम देखने को मिलता है, ड्रामा देखने को मिलता है और भी बहुत कुछ हमें इस मूवी के अंदर देखने को एंड एक्सपीरियंस करने को मिल जाएगा, जो कि हाँ आप लोगों को डेफिनेटली एक मर्तबा एक चांस देना चाहिए इसे। आप लोगों का चांस ये मूवी ज़ाया नहीं जाने देगी। बहुत ही बखूबी ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट भी की गई है। बाकी उसी के साथ आगे बढ़ें एंड बात करें यहाँ पर कि इस मूवी की आप लोगों को कौन सी लैंग्वेज देखने को मिलती है एंड अभी कहाँ पर अवेलेबल है। तो ये मूवी वैसे तो कन्नड़ा ज़ुबान की है, बट पैन इंडिया लेवल पर इस मूवी को रिलीज़ किया गया था और आप लोग इस मूवी को हिंदी डब्ड वर्जन में अमेजॉन प्राइम वीडियो पर अभी देख सकते हैं। वेल तो जी, अगर आप लोग कन्नड़ा इंडस्ट्रीज़ की मूवीज़ वगैरह देखते हैं, आप लोगों को उनकी मूवीज़ देखना पसंद है, तो आप लोग बिल्कुल सही वीडियो पर हैं। यहाँ पर आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग उन्हीं की एक ऐसी मूवी के बारे में डिस्कशन करने वाले हैं जो कि आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा पसंद भी आ सकती है। अगर आप लोग उनकी मूवीज़ देखने के शौकीन हैं तो हाँ, आप लोगों को डेफिनेटली इनकी मूवीज़ को एक एक चांस देना ही चाहिए।
यहाँ पर हम लोग बात करने वाले हैं कन्नड़ा इंडस्ट्रीज़ की मोस्ट मोस्ट पॉपुलर मूवी के बारे में, जिसका नेम है जी KGF। जी हाँ, उसके सेकंड पार्ट के बारे में हमारी आज की इस वीडियो में डिस्कशन होने वाली है। Kgf Chapter 2 के बारे में हम लोग यहाँ पर डिस्कशन करने वाले हैं कि ये मूवी बेसिकली किस तरह की बनाई गई, कहाँ पर रिलीज़ की गई, किस लैंग्वेज में रिलीज़ की गई एंड अभी फाइनली ये कहाँ पर एंड किस लैंग्वेज में अवेलेबल है, स्पेशली ये यूट्यूब पर अवेलेबल है या नहीं। तो इन तमाम चीज़ों के बारे में यहाँ पर हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं। इन तमाम सवालात के जवाबात आप लोगों को आज की इस वीडियो में मिलने वाले हैं। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। आप लोगों से गुजारिश है कि इस वीडियो को लास्ट तक लाजमी से देखिएगा और हमारी इस वीडियो को एक लाइक करके अपने दोस्तों के साथ लाजमी से शेयर भी कर दीजिएगा, ताकि वो भी ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो से आगाह रहें, उनको भी ये सारी की सारी इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। उसी के साथ हमारे चैनल को लाजमी से सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा ताकि हर एक न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों तक बाआसानी पहुंच सके। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। आप लोगों से गुजारिश है कि इस वीडियो को लास्ट तक लाजमी से देखिएगा। तो चलिए जी स्टार्ट करते हैं आज की इस वीडियो को एंड बात कर लेते हैं यहाँ पर kgf Chapter 2 के बारे में। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे इस मूवी की डायरेक्शन पर कि इस मूवी की डायरेक्शन को किसने संभाला है, क्योंकि डायरेक्शन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है हर एक मूवी के लिए, हर एक सीरीज़ के लिए। डायरेक्शन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, काफ़ी ज़्यादा इम्पैक्ट भी क्रिएट कर रही होती है। तो इस मूवी की डायरेक्शन पर ही हम सबसे पहले बात कर लेते हैं कि इस मूवी की डायरेक्शन में हमें कौन कौन से एक्टर्स देखने को मिलने वाले हैं, क्योंकि कास्टिंग काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है हर एक मूवी के लिए, हर एक सीरीज़ के लिए। डायरेक्शन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रही होती है। तो इस मूवी की डायरेक्शन को जो है वो काफ़ी अच्छे से हैंडल किया है प्रशांत नील ने, जिन्होंने काफ़ी अच्छे से इस मूवी की सारी की सारी डायरेक्शन को हैंडल करके ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट भी की है, जो कि काफ़ी अच्छी मूवी है एंड आप लोगों को डेफिनेटली इस मूवी को एक मरतबा एक चांस देना भी चाहिए। आप लोग एक चांस देंगे तो आप लोगों का चांस ज़ाया नहीं जाएगा। बहुत ही बखूबी ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट की गई है। बाकी उसी के साथ आगे बढ़े एंड बात करें कि प्रशांत नील ने पास्ट में कौन कौन सी मूवीज़ दी हैं, तो इन्होंने पास्ट में सालार, एन टी आर 31 जो कि अपकमिंग में है, Ugramm, K G F chapter 1, K G F chapter 2, इस तरह की मूवीज़ आप लोगों के सामने प्रेजेंट की हैं, जो कि अच्छी मूवीज़ हैं। आप लोगों को डेफिनेटली इन मूवीज़ को एक एक चांस भी देना चाहिए। आप लोग एक एक चांस देंगे तो आप लोगों का चांस ज़ाया नहीं जाएगा। बहुत ही बखूबी ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट की गई है। आप लोग इस मूवी को डेफिनेटली एक मरतबा एक चांस दे सकते हैं। बाकी उसी के साथ आगे बढ़ें एंड बात करें यहाँ पर कि इस मूवी की सारी की सारी लैंग्वेज कौन सी है, हमें इस मूवी में क्या देखने को मिलेगा और इस मूवी की कास्टिंग में हमें कौन कौन से एक्टर्स देखने को मिलने वाले हैं।
तो इस मूवी की कास्टिंग में हमें देखने को मिल जाएंगे, यहाँ पर हमें यश देखने को मिलेंगे, उसी के साथ साथ संजय दत्त, रवीना टंडन, श्रीनिधि शेट्टी, प्रकाश राज, अर्चना जॉयस, अच्युत कुमार, वशिष्ठा एन सिम्हा, राव रमेश, टी एस नागाभरना और भी काफ़ी सारे अच्छे अच्छे एक्टर्स इस मूवी की कास्टिंग में आप लोगों को देखने को मिल जाएंगे, जिन्होंने अपना किरदार बहुत बखूबी निभाया है एंड आप लोगों के सामने ये मूवी काफ़ी अच्छे से प्रेजेंट भी की है, जो कि बहुत ही अच्छी मूवी बनाई गई है एंड आप लोगों को डेफिनेटली इस मूवी को एक मरतबा एक चांस देना भी चाहिए। आप लोग एक चांस देंगे तो आप लोगों का चांस ज़ाया नहीं जाएगा। बहुत ही बखूबी ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट की गई है। आप लोग इस मूवी को डेफिनेटली एक मरतबा एक चांस दे सकते हैं। बहुत ही अच्छे से ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट की गई है। उसी के साथ आगे बढ़ते हैं एंड बात कर लेते हैं यहाँ पर कि इस मूवी की सारी की सारी जो है वो आईएमडीबी रेटिंग क्या है और इस मूवी को गूगल के यूज़र्स की जानिब से कितने परसेंट तक लाइक किया गया। तो यहाँ पर इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग जो है वो काफ़ी अच्छी रखी गई है एंड आप लोगों के सामने इस मूवी को काफ़ी अच्छे से प्रेजेंट भी किया गया है। अगर हम लोग बात करें आईएमडीबी रेटिंग की कि इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग क्या है, तो 8.2 आउट ऑफ 10 इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग है, जो कि काफ़ी अच्छी खासी आईएमडीबी रेटिंग है। एंड इसी आईएमडीबी रेटिंग के चलते मुझे ऐसा लगता है कि हाँ, आप लोगों को डेफिनेटली इस मूवी को एक मरतबा एक चांस भी देना चाहिए। आप लोगों को यहाँ पर इस मूवी को डेफिनेटली एक मरतबा चांस देना चाहिए, क्योंकि काफ़ी अच्छे से ये मूवी प्रेजेंट की गई है। 8.2 आउट ऑफ 10 एंड गूगल के यूजर्स की जानिब से 94% तक लाइक किया गया, जो कि काफ़ी अच्छी खासी परसेंटेज भी है। उसी के साथ आगे बढ़ते हैं एंड बात करते हैं यहाँ पर इस मूवी के जेनर पर कि इस मूवी का जेनर क्या है, हमें इस मूवी में यहाँ पर क्या कुछ देखने को एंड क्या कुछ एक्सपीरियंस करने को मिलने वाला है। तो यहाँ पर इस मूवी के अंदर हमें काफ़ी अच्छे से देखने को एंड एक्सपीरियंस करने को मिल जाता है। यहाँ पर हमें थ्रिल देखने को मिलता है, उसी के साथ साथ हमें एक्शन देखने को मिल जाता है, क्राइम देखने को मिलता है, ड्रामा देखने को मिलता है और भी बहुत कुछ हमें इस मूवी के अंदर देखने को एंड एक्सपीरियंस करने को मिल जाएगा, जो कि हाँ आप लोगों को डेफिनेटली एक मर्तबा एक चांस देना चाहिए इसे। आप लोगों का चांस ये मूवी ज़ाया नहीं जाने देगी। बहुत ही बखूबी ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट भी की गई है। बाकी उसी के साथ आगे बढ़ें एंड बात करें यहाँ पर कि इस मूवी की आप लोगों को कौन सी लैंग्वेज देखने को मिलती है एंड अभी कहाँ पर अवेलेबल है। तो ये मूवी वैसे तो कन्नड़ा ज़ुबान की है, बट पैन इंडिया लेवल पर इस मूवी को रिलीज़ किया गया था और आप लोग इस मूवी को हिंदी डब्ड वर्जन में अमेजॉन प्राइम वीडियो पर अभी देख सकते हैं। वेल तो जी अगर आप लोग कन्नड़ा इंडस्ट्रीज़ की मूवीज़ वगैरह देखते हैं, आप लोगों को उनकी मूवीज़ देखना पसंद है, तो आप लोग बिल्कुल सही वीडियो पर हैं। यहाँ पर आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग उन्हीं की एक ऐसी मूवी के बारे में डिस्कशन करने वाले हैं जो कि आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा पसंद भी आ सकती है। अगर आप लोग उनकी मूवीज़ देखने के शौकीन हैं तो हाँ, आप लोगों को डेफिनेटली इनकी मूवीज़ को एक एक चांस देना ही चाहिए। यहाँ पर हम लोग बात करने वाले हैं कन्नड़ा इंडस्ट्रीज़ की मोस्ट मोस्ट पॉपुलर मूवी के बारे में, जिसका नेम है जी KGF। जी हाँ, उसके सेकंड पार्ट के बारे में हमारी आज की इस वीडियो में डिस्कशन होने वाली है। kgf chapter 2 के बारे में हम लोग यहाँ पर डिस्कशन करने वाले हैं कि ये मूवी बेसिकली किस तरह की बनाई गई, कहाँ पर रिलीज़ की गई, किस लैंग्वेज में रिलीज़ की गई एंड अभी फाइनली ये कहाँ पर एंड किस लैंग्वेज में अवेलेबल है। स्पेशली ये यूट्यूब पर अवेलेबल है या नहीं, तो इन तमाम चीज़ों के बारे में यहाँ पर हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं। इन तमाम सवालात के जवाबात आप लोगों को आज की इस वीडियो में मिलने वाले हैं। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। आप लोगों से गुजारिश है कि इस वीडियो को लास्ट तक लाजमी से देखिएगा और हमारी इस वीडियो को एक लाइक करके अपने दोस्तों के साथ लाजमी से शेयर भी कर दीजिएगा, ताकि वो भी ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो से आगाह रहें, उनको भी ये सारी की सारी इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। उसी के साथ हमारे चैनल को लाजमी से सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा ताकि हर एक न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों तक बआसानी पहुंच सके। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। आप लोगों से गुजारिश है कि इस वीडियो को लास्ट तक लाजमी से देखिएगा। तो चलिए जी स्टार्ट करते हैं आज की इस वीडियो को एंड बात कर लेते हैं यहाँ पर kgf chapter 2 के बारे में। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे इस मूवी की डायरेक्शन पर कि इस मूवी की डायरेक्शन को किसने संभाला है, क्योंकि डायरेक्शन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है हर एक मूवी के लिए, हर एक सीरीज़ के लिए। डायरेक्शन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, काफ़ी ज़्यादा इम्पैक्ट भी क्रिएट कर रही होती है। तो इस मूवी की डायरेक्शन पर ही हम सबसे पहले बात कर लेते हैं कि इस मूवी की डायरेक्शन में हमें कौन कौन से एक्टर्स देखने को मिलने वाले हैं, क्योंकि कास्टिंग काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है हर एक मूवी के लिए, हर एक सीरीज़ के लिए। डायरेक्शन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रही होती है। तो इस मूवी की डायरेक्शन को जो है वो काफ़ी अच्छे से हैंडल किया है प्रशांत नील ने, जिन्होंने काफ़ी अच्छे से इस मूवी की सारी की सारी डायरेक्शन को हैंडल करके ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट भी की है, जो कि काफ़ी अच्छी मूवी है एंड आप लोगों को डेफिनेटली इस मूवी को एक मरतबा एक चांस देना भी चाहिए। आप लोग एक चांस देंगे तो आप लोगों का चांस ज़ाया नहीं जाएगा। बहुत ही बखूबी ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट की गई है। बाकी उसी के साथ आगे बढ़े एंड बात करें कि प्रशांत नील ने पास्ट में कौन कौन सी मूवीज़ दी हैं, तो इन्होंने पास्ट में सालार, एन टी आर 31 जो कि अपकमिंग में है, Ugram, kgf chapter 1, kgf chapter 2, इस तरह की मूवीज़ आप लोगों के सामने प्रेजेंट की हैं, जो कि अच्छी मूवीज़ हैं। आप लोगों को डेफिनेटली इन मूवीज़ को एक एक चांस भी देना चाहिए। आप लोग एक एक चांस देंगे तो आप लोगों का चांस ज़ाया नहीं जाएगा। बहुत ही बखूबी ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट की गई है। आप लोग इस मूवी को डेफिनेटली एक मरतबा एक चांस दे सकते हैं। बाकी उसी के साथ आगे बढ़ें एंड बात करें यहाँ पर कि इस मूवी की सारी की सारी लैंग्वेज कौन सी है, हमें इस मूवी में क्या देखने को मिलेगा और इस मूवी की कास्टिंग में हमें कौन कौन से एक्टर्स देखने को मिलने वाले हैं।
तो इस मूवी की कास्टिंग में हमें देखने को मिल जाएंगे, यहाँ पर हमें यश देखने को मिलेंगे, उसी के साथ साथ संजय दत्त, रवीना टंडन, श्रीनिधि शेट्टी, प्रकाश राज, अर्चना जॉयस, अच्युत कुमार, वशिष्ठा एन सिम्हा, राव रमेश, टी एस नागाभरना और भी काफ़ी सारे अच्छे अच्छे एक्टर्स इस मूवी की कास्टिंग में आप लोगों को देखने को मिल जाएंगे, जिन्होंने अपना किरदार बहुत बखूबी निभाया है एंड आप लोगों के सामने ये मूवी काफ़ी अच्छे से प्रेजेंट भी की है, जो कि बहुत ही अच्छी मूवी बनाई गई है एंड आप लोगों को डेफिनेटली इस मूवी को एक मरतबा एक चांस देना भी चाहिए। आप लोग एक चांस देंगे तो आप लोगों का चांस ज़ाया नहीं जाएगा। बहुत ही बखूबी ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट की गई है। आप लोग इस मूवी को डेफिनेटली एक मरतबा एक चांस दे सकते हैं। बहुत ही अच्छे से ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट की गई है। उसी के साथ आगे बढ़ते हैं एंड बात कर लेते हैं यहाँ पर कि इस मूवी की सारी की सारी जो है वो आईएमडीबी रेटिंग क्या है और इस मूवी को गूगल के यूज़र्स की जानिब से कितने परसेंट तक लाइक किया गया। तो यहाँ पर इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग जो है वो काफ़ी अच्छी रखी गई है एंड आप लोगों के सामने इस मूवी को काफ़ी अच्छे से प्रेजेंट भी किया गया है। अगर हम लोग बात करें आईएमडीबी रेटिंग की कि इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग क्या है, तो 8.2 आउट ऑफ 10 इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग है, जो कि काफ़ी अच्छी खासी आईएमडीबी रेटिंग है। एंड इसी आईएमडीबी रेटिंग के चलते मुझे ऐसा लगता है कि हाँ, आप लोगों को डेफिनेटली इस मूवी को एक मरतबा एक चांस भी देना चाहिए। आप लोगों को यहाँ पर इस मूवी को डेफिनेटली एक मरतबा चांस देना चाहिए, क्योंकि काफ़ी अच्छे से ये मूवी प्रेजेंट की गई है। 8.2 आउट ऑफ 10 एंड गूगल के यूजर्स की जानिब से 94% तक लाइक किया गया, जो कि काफ़ी अच्छी खासी परसेंटेज भी है। उसी के साथ आगे बढ़ते हैं एंड बात करते हैं यहाँ पर इस मूवी के जेनर पर कि इस मूवी का जेनर क्या है, हमें इस मूवी में यहाँ पर क्या कुछ देखने को एंड क्या कुछ एक्सपीरियंस करने को मिलने वाला है। तो यहाँ पर इस मूवी के अंदर हमें काफ़ी अच्छे से देखने को एंड एक्सपीरियंस करने को मिल जाता है। यहाँ पर हमें थ्रिल देखने को मिलता है, उसी के साथ साथ हमें एक्शन देखने को मिल जाता है, क्राइम देखने को मिलता है, ड्रामा देखने को मिलता है और भी बहुत कुछ हमें इस मूवी के अंदर देखने को एंड एक्सपीरियंस करने को मिल जाएगा, जो कि हाँ आप लोगों को डेफिनेटली एक मर्तबा एक चांस देना चाहिए इसे। आप लोगों का चांस ये मूवी ज़ाया नहीं जाने देगी। बहुत ही बखूबी ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट भी की गई है। बाकी उसी के साथ आगे बढ़ें एंड बात करें यहाँ पर कि इस मूवी की आप लोगों को कौन सी लैंग्वेज देखने को मिलती है एंड अभी कहाँ पर अवेलेबल है। तो ये मूवी वैसे तो कन्नड़ा ज़ुबान की है, बट पैन इंडिया लेवल पर इस मूवी को रिलीज़ किया गया था और आप लोग इस मूवी को हिंदी डब्ड वर्जन में अमेजॉन प्राइम वीडियो पर अभी देख सकते हैं। वेल तो जी, अगर आप लोग कन्नड़ा इंडस्ट्रीज़ की मूवीज़ वगैरह देखते हैं, आप लोगों को उनकी मूवीज़ देखना पसंद है, तो आप लोग बिल्कुल सही वीडियो पर हैं। यहाँ पर आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग उन्हीं की एक ऐसी मूवी के बारे में डिस्कशन करने वाले हैं जो कि आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा पसंद भी आ सकती है। अगर आप लोग उनकी मूवीज़ देखने के शौकीन हैं तो हाँ, आप लोगों को डेफिनेटली इनकी मूवीज़ को एक एक चांस देना ही चाहिए। यहाँ पर हम लोग बात करने वाले हैं कन्नड़ा इंडस्ट्रीज़ की मोस्ट मोस्ट पॉपुलर मूवी के बारे में, जिसका नेम है जी KGF। जी हाँ, उसके सेकंड पार्ट के बारे में हमारी आज की इस वीडियो में डिस्कशन होने वाली है। Kgf chapter 2 के बारे में हम लोग यहाँ पर डिस्कशन करने वाले हैं कि ये मूवी बेसिकली किस तरह की बनाई गई, कहाँ पर रिलीज़ की गई, किस लैंग्वेज में रिलीज़ की गई एंड अभी फाइनली ये कहाँ पर एंड किस लैंग्वेज में अवेलेबल है, स्पेशली ये यूट्यूब पर अवेलेबल है या नहीं, तो इन तमाम चीज़ों के बारे में यहाँ पर हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं। इन तमाम सवालात के जवाबात आप लोगों को आज की इस वीडियो में मिलने वाले हैं। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। आप लोगों से गुजारिश है कि इस वीडियो को लास्ट तक लाजमी से देखिएगा और हमारी इस वीडियो को एक लाइक करके अपने दोस्तों के साथ लाजमी से शेयर भी कर दीजिएगा ताकि वो भी ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो से आगाह रहें, उनको भी ये सारी की सारी इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। उसी के साथ हमारे चैनल को लाजमी से सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा ताकि हर एक न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों तक बआसानी पहुंच सके। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। आप लोगों से गुजारिश है कि इस वीडियो को लास्ट तक लाजमी से देखिएगा। तो चलिए जी स्टार्ट करते हैं आज की इस वीडियो को एंड बात कर लेते हैं यहाँ पर kgf chapter 2 के बारे में। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे इस मूवी की डायरेक्शन पर कि इस मूवी की डायरेक्शन को किसने संभाला है, क्योंकि डायरेक्शन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है हर एक मूवी के लिए, हर एक सीरीज़ के लिए। डायरेक्शन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, काफ़ी ज़्यादा इम्पैक्ट भी क्रिएट कर रही होती है। तो इस मूवी की डायरेक्शन पर ही हम सबसे पहले बात कर लेते हैं कि इस मूवी की डायरेक्शन में हमें कौन-कौन से एक्टर्स देखने को मिलने वाले हैं, क्योंकि कास्टिंग काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है हर एक मूवी के लिए, हर एक सीरीज़ के लिए। डायरेक्शन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रही होती है। तो इस मूवी की डायरेक्शन को जो है वो काफ़ी अच्छे से हैंडल किया है प्रशांत नील ने, जिन्होंने काफ़ी अच्छे से इस मूवी की सारी की सारी डायरेक्शन को हैंडल करके ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट भी की है, जो कि काफ़ी अच्छी मूवी है एंड आप लोगों को डेफिनेटली इस मूवी को एक मरतबा एक चांस देना भी चाहिए। आप लोग एक चांस देंगे तो आप लोगों का चांस ज़ाया नहीं जाएगा। बहुत ही बखूबी ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट की गई है। बाकी उसी के साथ आगे बढ़े एंड बात करें कि प्रशांत नील ने पास्ट में कौन कौन सी मूवीज़ दी हैं, तो इन्होंने पास्ट में सालार, एन टी आर 31 जो कि अपकमिंग में है, उग्रम, kgf chapter 1, kgf chapter 2, इस तरह की मूवीज़ आप लोगों के सामने प्रेजेंट की हैं, जो कि अच्छी मूवीज़ हैं। आप लोगों को डेफिनेटली इन मूवीज़ को एक एक चांस भी देना चाहिए। आप लोग एक एक चांस देंगे तो आप लोगों का चांस ज़ाया नहीं जाएगा। बहुत ही बखूबी ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट की गई है। आप लोग इस मूवी को डेफिनेटली एक मरतबा एक चांस दे सकते हैं। बाकी उसी के साथ आगे बढ़ें एंड बात करें यहाँ पर कि इस मूवी की सारी की सारी लैंग्वेज कौन सी है, हमें इस मूवी में क्या देखने को मिलेगा और इस मूवी की कास्टिंग में हमें कौन कौन से एक्टर्स देखने को मिलने वाले हैं।
तो इस मूवी की कास्टिंग में हमें देखने को मिल जाएंगे, यहाँ पर हमें यश देखने को मिलेंगे, उसी के साथ साथ संजय दत्त, रवीना टंडन, श्रीनिधि शेट्टी, प्रकाश राज, अर्चना जॉयस, अच्युत कुमार, वशिष्ठा एन सिम्हा, राव रमेश, टी एस नागाभरना और भी काफ़ी सारे अच्छे अच्छे एक्टर्स इस मूवी की कास्टिंग में आप लोगों को देखने को मिल जाएंगे, जिन्होंने अपना किरदार बहुत बखूबी निभाया है एंड आप लोगों के सामने ये मूवी काफ़ी अच्छे से प्रेजेंट भी की है, जो कि बहुत ही अच्छी मूवी बनाई गई है एंड आप लोगों को डेफिनेटली इस मूवी को एक मरतबा एक चांस देना भी चाहिए। आप लोग एक चांस देंगे तो आप लोगों का चांस ज़ाया नहीं जाएगा। बहुत ही बखूबी ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट की गई है। आप लोग इस मूवी को डेफिनेटली एक मरतबा एक चांस दे सकते हैं। बहुत ही अच्छे से ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट की गई है। उसी के साथ आगे बढ़ते हैं एंड बात कर लेते हैं यहाँ पर कि इस मूवी की सारी की सारी जो है वो आईएमडीबी रेटिंग क्या है और इस मूवी को गूगल के यूज़र्स की जानिब से कितने परसेंट तक लाइक किया गया। तो यहाँ पर इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग जो है वो काफ़ी अच्छी रखी गई है एंड आप लोगों के सामने इस मूवी को काफ़ी अच्छे से प्रेजेंट भी किया गया है। अगर हम लोग बात करें आईएमडीबी रेटिंग की कि इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग क्या है, तो 8.2 आउट ऑफ 10 इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग है, जो कि काफ़ी अच्छी खासी आईएमडीबी रेटिंग है। एंड इसी आईएमडीबी रेटिंग के चलते मुझे ऐसा लगता है कि हाँ, आप लोगों को डेफिनेटली इस मूवी को एक मरतबा एक चांस भी देना चाहिए। आप लोगों को यहाँ पर इस मूवी को डेफिनेटली एक मरतबा चांस देना चाहिए, क्योंकि काफ़ी अच्छे से ये मूवी प्रेजेंट की गई है। 8.2 आउट ऑफ 10 एंड गूगल के यूजर्स की जानिब से 94% तक लाइक किया गया, जो कि काफ़ी अच्छी खासी परसेंटेज भी है। उसी के साथ आगे बढ़ते हैं एंड बात करते हैं यहाँ पर इस मूवी के जेनर पर कि इस मूवी का जेनर क्या है, हमें इस मूवी में यहाँ पर क्या कुछ देखने को एंड क्या कुछ एक्सपीरियंस करने को मिलने वाला है। तो यहाँ पर इस मूवी के अंदर हमें काफ़ी अच्छे से देखने को एंड एक्सपीरियंस करने को मिल जाता है। यहाँ पर हमें थ्रिल देखने को मिलता है, उसी के साथ साथ हमें एक्शन देखने को मिल जाता है, क्राइम देखने को मिलता है, ड्रामा देखने को मिलता है और भी बहुत कुछ हमें इस मूवी के अंदर देखने को एंड एक्सपीरियंस करने को मिल जाएगा, जो कि हाँ आप लोगों को डेफिनेटली एक मर्तबा एक चांस देना चाहिए इसे। आप लोगों का चांस ये मूवी ज़ाया नहीं जाने देगी। बहुत ही बखूबी ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट भी की गई है। बाकी उसी के साथ आगे बढ़ें एंड बात करें यहाँ पर कि इस मूवी की आप लोगों को कौन सी लैंग्वेज देखने को मिलती है एंड अभी कहाँ पर अवेलेबल है। तो ये मूवी वैसे तो कन्नड़ा ज़ुबान की है, बट पैन इंडिया लेवल पर इस मूवी को रिलीज़ किया गया था और आप लोग इस मूवी को हिंदी डब्ड वर्जन में अमेजॉन प्राइम वीडियो पर अभी देख सकते हैं। वेल तो जी अगर आप लोग कन्नड़ा इंडस्ट्रीज़ की मूवीज़ वगैरह देखते हैं, आप लोगों को उनकी मूवीज़ देखना पसंद है, तो आप लोग बिल्कुल सही वीडियो पर हैं। यहाँ पर आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग उन्हीं की एक ऐसी मूवी के बारे में डिस्कशन करने वाले हैं जो कि आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा पसंद भी आ सकती है। अगर आप लोग उनकी मूवीज़ देखने के शौकीन हैं तो हाँ, आप लोगों को डेफिनेटली इनकी मूवीज़ को एक एक चांस देना ही चाहिए। यहाँ पर हम लोग बात करने वाले हैं कन्नड़ा इंडस्ट्रीज़ की मोस्ट मोस्ट पॉपुलर मूवी के बारे में, जिसका नेम है जी KGF। जी हाँ, उसके सेकंड पार्ट के बारे में हमारी आज की इस वीडियो में डिस्कशन होने वाली है। kgf chapter 2 के बारे में हम लोग यहाँ पर डिस्कशन करने वाले हैं कि ये मूवी बेसिकली किस तरह की बनाई गई, कहाँ पर रिलीज़ की गई, किस लैंग्वेज में रिलीज़ की गई एंड अभी फाइनली ये कहाँ पर एंड किस लैंग्वेज में अवेलेबल है, स्पेशली ये यूट्यूब पर अवेलेबल है या नहीं। तो इन तमाम चीज़ों के बारे में यहाँ पर हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं। इन तमाम सवालात के जवाबात आप लोगों को आज की इस वीडियो में मिलने वाले हैं। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। आप लोगों से गुजारिश है कि इस वीडियो को लास्ट तक लाजमी से देखिएगा और हमारी इस वीडियो को एक लाइक करके अपने दोस्तों के साथ लाजमी से शेयर भी कर दीजिएगा, ताकि वो भी ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो से आगाह रहें, उनको भी ये सारी की सारी इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। उसी के साथ हमारे चैनल को लाजमी से सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा ताकि हर एक न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों तक बआसानी पहुंच सके। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। आप लोगों से गुजारिश है कि इस वीडियो को लास्ट तक लाजमी से देखिएगा। तो चलिए जी स्टार्ट करते हैं आज की इस वीडियो को एंड बात कर लेते हैं यहाँ पर kgf chapter 2 के बारे में। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे इस मूवी की डायरेक्शन पर कि इस मूवी की डायरेक्शन को किसने संभाला है, क्योंकि डायरेक्शन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है हर एक मूवी के लिए, हर एक सीरीज़ के लिए। डायरेक्शन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, काफ़ी ज़्यादा इम्पैक्ट भी क्रिएट कर रही होती है। तो इस मूवी की डायरेक्शन पर ही हम सबसे पहले बात कर लेते हैं कि इस मूवी की डायरेक्शन में हमें कौन कौन से एक्टर्स देखने को मिलने वाले हैं, क्योंकि कास्टिंग काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है हर एक मूवी के लिए, हर एक सीरीज़ के लिए। डायरेक्शन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रही होती है। तो इस मूवी की डायरेक्शन को जो है वो काफ़ी अच्छे से हैंडल किया है प्रशांत नील ने, जिन्होंने काफ़ी अच्छे से इस मूवी की सारी की सारी डायरेक्शन को हैंडल करके ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट भी की है, जो कि काफ़ी अच्छी मूवी है एंड आप लोगों को डेफिनेटली इस मूवी को एक मरतबा एक चांस देना भी चाहिए। आप लोग एक चांस देंगे तो आप लोगों का चांस ज़ाया नहीं जाएगा। बहुत ही बखूबी ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट की गई है। बाकी उसी के साथ आगे बढ़े एंड बात करें कि प्रशांत नील ने पास्ट में कौन कौन सी मूवीज़ दी हैं, तो इन्होंने पास्ट में सालार, एन टी आर 31 जो कि अपकमिंग में है, उग्रम, kgf chapter 1, kgf chapter 2, इस तरह की मूवीज़ आप लोगों के सामने प्रेजेंट की हैं, जो कि अच्छी मूवीज़ हैं। आप लोगों को डेफिनेटली इन मूवीज़ को एक एक चांस भी देना चाहिए। आप लोग एक एक चांस देंगे तो आप लोगों का चांस ज़ाया नहीं जाएगा। बहुत ही बखूबी ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट की गई है। आप लोग इस मूवी को डेफिनेटली एक मरतबा एक चांस दे सकते हैं। बाकी उसी के साथ आगे बढ़ें एंड बात करें यहाँ पर कि इस मूवी की सारी की सारी लैंग्वेज कौन सी है, हमें इस मूवी में क्या देखने को मिलेगा और इस मूवी की कास्टिंग में हमें कौन कौन से एक्टर्स देखने को मिलने वाले हैं।
तो इस मूवी की कास्टिंग में हमें देखने को मिल जाएंगे, यहाँ पर हमें यश देखने को मिलेंगे, उसी के साथ साथ Sanjay Dutt, Raveena Tandon, Srinidhi Shetty, Prakash Raj, Archana Jois, Achyut Kumar, Vashishtha N Simha, Rao Ramesh, T S Nagabharana और भी काफ़ी सारे अच्छे अच्छे एक्टर्स इस मूवी की कास्टिंग में आप लोगों को देखने को मिल जाएंगे, जिन्होंने अपना किरदार बहुत बखूबी निभाया है एंड आप लोगों के सामने ये मूवी काफ़ी अच्छे से प्रेजेंट भी की है, जो कि बहुत ही अच्छी मूवी बनाई गई है एंड आप लोगों को डेफिनेटली इस मूवी को एक मरतबा एक चांस देना भी चाहिए। आप लोग एक चांस देंगे तो आप लोगों का चांस ज़ाया नहीं जाएगा। बहुत ही बखूबी ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट की गई है। आप लोग इस मूवी को डेफिनेटली एक मरतबा एक चांस दे सकते हैं। बहुत ही अच्छे से ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट की गई है। उसी के साथ आगे बढ़ते हैं एंड बात कर लेते हैं यहाँ पर कि इस मूवी की सारी की सारी जो है वो आईएमडीबी रेटिंग क्या है और इस मूवी को गूगल के यूज़र्स की जानिब से कितने परसेंट तक लाइक किया गया। तो यहाँ पर इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग जो है वो काफ़ी अच्छी रखी गई है एंड आप लोगों के सामने इस मूवी को काफ़ी अच्छे से प्रेजेंट भी किया गया है। अगर हम लोग बात करें आईएमडीबी रेटिंग की कि इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग क्या है, तो 8.2 आउट ऑफ 10 इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग है, जो कि काफ़ी अच्छी खासी आईएमडीबी रेटिंग है। एंड इसी आईएमडीबी रेटिंग के चलते मुझे ऐसा लगता है कि हाँ, आप लोगों को डेफिनेटली इस मूवी को एक मरतबा एक चांस भी देना चाहिए। आप लोगों को यहाँ पर इस मूवी को डेफिनेटली एक मरतबा चांस देना चाहिए, क्योंकि काफ़ी अच्छे से ये मूवी प्रेजेंट की गई है। 8.2 आउट ऑफ 10 एंड गूगल के यूजर्स की जानिब से 94% तक लाइक किया गया, जो कि काफ़ी अच्छी खासी परसेंटेज भी है। उसी के साथ आगे बढ़ते हैं एंड बात करते हैं यहाँ पर इस मूवी के जेनर पर कि इस मूवी का जेनर क्या है, हमें इस मूवी में यहाँ पर क्या कुछ देखने को एंड क्या कुछ एक्सपीरियंस करने को मिलने वाला है। तो यहाँ पर इस मूवी के अंदर हमें काफ़ी अच्छे से देखने को एंड एक्सपीरियंस करने को मिल जाता है। यहाँ पर हमें थ्रिल देखने को मिलता है, उसी के साथ साथ हमें एक्शन देखने को मिल जाता है, क्राइम देखने को मिलता है, ड्रामा देखने को मिलता है और भी बहुत कुछ हमें इस मूवी के अंदर देखने को एंड एक्सपीरियंस करने को मिल जाएगा, जो कि हाँ आप लोगों को डेफिनेटली एक मर्तबा एक चांस देना चाहिए इसे। आप लोगों का चांस ये मूवी ज़ाया नहीं जाने देगी। बहुत ही बखूबी ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट भी की गई है। बाकी उसी के साथ आगे बढ़ें एंड बात करें यहाँ पर कि इस मूवी की आप लोगों को कौन सी लैंग्वेज देखने को मिलती है एंड अभी कहाँ पर अवेलेबल है। तो ये मूवी वैसे तो कन्नड़ा ज़ुबान की है, बट पैन इंडिया लेवल पर इस मूवी को रिलीज़ किया गया था और आप लोग इस मूवी को हिंदी डब्ड वर्जन में अमेजॉन प्राइम वीडियो पर अभी देख सकते हैं। वेल तो जी अगर आप लोग कन्नड़ा इंडस्ट्रीज़ की मूवीज़ वगैरह देखते हैं, आप लोगों को उनकी मूवीज़ देखना पसंद है, तो आप लोग बिल्कुल सही वीडियो पर हैं। यहाँ पर आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग उन्हीं की एक ऐसी मूवी के बारे में डिस्कशन करने वाले हैं जो कि आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा पसंद भी आ सकती है। अगर आप लोग उनकी मूवीज़ देखने के शौकीन हैं तो हाँ, आप लोगों को डेफिनेटली इनकी मूवीज़ को एक एक चांस देना ही चाहिए। यहाँ पर हम लोग बात करने वाले हैं कन्नड़ा इंडस्ट्रीज़ की मोस्ट मोस्ट पॉपुलर मूवी के बारे में, जिसका नेम है जी KGF। जी हाँ, उसके सेकंड पार्ट के बारे में हमारी आज की इस वीडियो में डिस्कशन होने वाली है। kgf chapter 2 के बारे में हम लोग यहाँ पर डिस्कशन करने वाले हैं कि ये मूवी बेसिकली किस तरह की बनाई गई, कहाँ पर रिलीज़ की गई, किस लैंग्वेज में रिलीज़ की गई एंड अभी फाइनली ये कहाँ पर एंड किस लैंग्वेज में अवेलेबल है, स्पेशली ये यूट्यूब पर अवेलेबल है या नहीं। तो इन तमाम चीज़ों के बारे में यहाँ पर हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं। इन तमाम सवालात के जवाबात आप लोगों को आज की इस वीडियो में मिलने वाले हैं। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। आप लोगों से गुजारिश है कि इस वीडियो को लास्ट तक लाजमी से देखिएगा और हमारी इस वीडियो को एक लाइक करके अपने दोस्तों के साथ लाजमी से शेयर भी कर दीजिएगा, ताकि वो भी ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो से आगाह रहें, उनको भी ये सारी की सारी इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। उसी के साथ हमारे चैनल को लाजमी से सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा ताकि हर एक न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों तक बआसानी पहुंच सके। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। आप लोगों से गुजारिश है कि इस वीडियो को लास्ट तक लाजमी से देखिएगा। तो चलिए जी स्टार्ट करते हैं आज की इस वीडियो को एंड बात कर लेते हैं यहाँ पर kgf chapter 2 के बारे में। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे इस मूवी की डायरेक्शन पर कि इस मूवी की डायरेक्शन को किसने संभाला है, क्योंकि डायरेक्शन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है हर एक मूवी के लिए, हर एक सीरीज़ के लिए। डायरेक्शन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, काफ़ी ज़्यादा इम्पैक्ट भी क्रिएट कर रही होती है। तो इस मूवी की डायरेक्शन पर ही हम सबसे पहले बात कर लेते हैं कि इस मूवी की डायरेक्शन में हमें कौन कौन से एक्टर्स देखने को मिलने वाले हैं, क्योंकि कास्टिंग काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है हर एक मूवी के लिए, हर एक सीरीज़ के लिए। डायरेक्शन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रही होती है। तो इस मूवी की डायरेक्शन को जो है वो काफ़ी अच्छे से हैंडल किया है प्रशांत नील ने, जिन्होंने काफ़ी अच्छे से इस मूवी की सारी की सारी डायरेक्शन को हैंडल करके ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट भी की है, जो कि काफ़ी अच्छी मूवी है एंड आप लोगों को डेफिनेटली इस मूवी को एक मरतबा एक चांस देना भी चाहिए। आप लोग एक चांस देंगे तो आप लोगों का चांस ज़ाया नहीं जाएगा। बहुत ही बखूबी ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट की गई है। बाकी उसी के साथ आगे बढ़े एंड बात करें कि प्रशांत नील ने पास्ट में कौन कौन सी मूवीज़ दी हैं, तो इन्होंने पास्ट में सालार, एन टी आर 31 जो कि अपकमिंग में है, उग्रम, kgf chapter 1, kgf chapter 2, इस तरह की मूवीज़ आप लोगों के सामने प्रेजेंट की हैं, जो कि अच्छी मूवीज़ हैं। आप लोगों को डेफिनेटली इन मूवीज़ को एक एक चांस भी देना चाहिए। आप लोग एक एक चांस देंगे तो आप लोगों का चांस ज़ाया नहीं जाएगा। बहुत ही बखूबी ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट की गई है। आप लोग इस मूवी को डेफिनेटली एक मरतबा एक चांस दे सकते हैं। बाकी उसी के साथ आगे बढ़ें एंड बात करें यहाँ पर कि इस मूवी की सारी की सारी लैंग्वेज कौन सी है, हमें इस मूवी में क्या देखने को मिलेगा और इस मूवी की कास्टिंग में हमें कौन कौन से एक्टर्स देखने को मिलने वाले हैं।
तो इस मूवी की कास्टिंग में हमें देखने को मिल जाएंगे, यहाँ पर हमें यश देखने को मिलेंगे, उसी के साथ साथ संजय दत्त, रवीना टंडन, श्रीनिधि शेट्टी, प्रकाश राज, अर्चना जॉयस, अच्युत कुमार, वशिष्ठा एन सिम्हा, राव रमेश, टी एस नागाभरना और भी काफ़ी सारे अच्छे अच्छे एक्टर्स इस मूवी की कास्टिंग में आप लोगों को देखने को मिल जाएंगे, जिन्होंने अपना किरदार बहुत बखूबी निभाया है एंड आप लोगों के सामने ये मूवी काफ़ी अच्छे से प्रेजेंट भी की है, जो कि बहुत ही अच्छी मूवी बनाई गई है एंड आप लोगों को डेफिनेटली इस मूवी को एक मरतबा एक चांस देना भी चाहिए। आप लोग एक चांस देंगे तो आप लोगों का चांस ज़ाया नहीं जाएगा। बहुत ही बखूबी ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट की गई है। आप लोग इस मूवी को डेफिनेटली एक मरतबा एक चांस दे सकते हैं। बहुत ही अच्छे से ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट की गई है। उसी के साथ आगे बढ़ते हैं एंड बात कर लेते हैं यहाँ पर कि इस मूवी की सारी की सारी जो है वो आईएमडीबी रेटिंग क्या है और इस मूवी को गूगल के यूज़र्स की जानिब से कितने परसेंट तक लाइक किया गया। तो यहाँ पर इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग जो है वो काफ़ी अच्छी रखी गई है एंड आप लोगों के सामने इस मूवी को काफ़ी अच्छे से प्रेजेंट भी किया गया है। अगर हम लोग बात करें आईएमडीबी रेटिंग की कि इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग क्या है, तो 8.2 आउट ऑफ 10 इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग है, जो कि काफ़ी अच्छी खासी आईएमडीबी रेटिंग है। एंड इसी आईएमडीबी रेटिंग के चलते मुझे ऐसा लगता है कि हाँ, आप लोगों को डेफिनेटली इस मूवी को एक मरतबा एक चांस भी देना चाहिए। आप लोगों को यहाँ पर इस मूवी को डेफिनेटली एक मरतबा चांस देना चाहिए, क्योंकि काफ़ी अच्छे से ये मूवी प्रेजेंट की गई है। 8.2 आउट ऑफ 10 एंड गूगल के यूजर्स की जानिब से 94% तक लाइक किया गया, जो कि काफ़ी अच्छी खासी परसेंटेज भी है। उसी के साथ आगे बढ़ते हैं एंड बात करते हैं यहाँ पर इस मूवी के जेनर पर कि इस मूवी का जेनर क्या है, हमें इस मूवी में यहाँ पर क्या कुछ देखने को एंड क्या कुछ एक्सपीरियंस करने को मिलने वाला है। तो यहाँ पर इस मूवी के अंदर हमें काफ़ी अच्छे से देखने को एंड एक्सपीरियंस करने को मिल जाता है। यहाँ पर हमें थ्रिल देखने को मिलता है, उसी के साथ साथ हमें एक्शन देखने को मिल जाता है, क्राइम देखने को मिलता है, ड्रामा देखने को मिलता है और भी बहुत कुछ हमें इस मूवी के अंदर देखने को एंड एक्सपीरियंस करने को मिल जाएगा, जो कि हाँ आप लोगों को डेफिनेटली एक मर्तबा एक चांस देना चाहिए इसे। आप लोगों का चांस ये मूवी ज़ाया नहीं जाने देगी। बहुत ही बखूबी ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट भी की गई है। बाकी उसी के साथ आगे बढ़ें एंड बात करें यहाँ पर कि इस मूवी की आप लोगों को कौन सी लैंग्वेज देखने को मिलती है एंड अभी कहाँ पर अवेलेबल है। तो ये मूवी वैसे तो कन्नड़ा ज़ुबान की है, बट पैन इंडिया लेवल पर इस मूवी को रिलीज़ किया गया था और आप लोग इस मूवी को हिंदी डब्ड वर्जन में अमेजॉन प्राइम वीडियो पर अभी देख सकते हैं। वेल तो जी, अगर आप लोग कन्नड़ा इंडस्ट्रीज़ की मूवीज़ वगैरह देखते हैं, आप लोगों को उनकी मूवीज़ देखना पसंद है, तो आप लोग बिल्कुल सही वीडियो पर हैं। यहाँ पर आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग उन्हीं की एक ऐसी मूवी के बारे में डिस्कशन करने वाले हैं जो कि आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा पसंद भी आ सकती है। अगर आप लोग उनकी मूवीज़ देखने के शौकीन हैं तो हाँ, आप लोगों को डेफिनेटली इनकी मूवीज़ को एक एक चांस देना ही चाहिए।
यहाँ पर हम लोग बात करने वाले हैं कन्नड़ा इंडस्ट्रीज़ की मोस्ट मोस्ट पॉपुलर मूवी के बारे में, जिसका नेम है जी KGF। जी हाँ, उसके सेकंड पार्ट के बारे में हमारी आज की इस वीडियो में डिस्कशन होने वाली है। Kgf Chapter 2 के बारे में हम लोग यहाँ पर डिस्कशन करने वाले हैं कि ये मूवी बेसिकली किस तरह की बनाई गई, कहाँ पर रिलीज़ की गई, किस लैंग्वेज में रिलीज़ की गई एंड अभी फाइनली ये कहाँ पर एंड किस लैंग्वेज में अवेलेबल है, स्पेशली ये यूट्यूब पर अवेलेबल है या नहीं। तो इन तमाम चीज़ों के बारे में यहाँ पर हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं। इन तमाम सवालात के जवाबात आप लोगों को आज की इस वीडियो में मिलने वाले हैं। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। आप लोगों से गुजारिश है कि इस वीडियो को लास्ट तक लाजमी से देखिएगा और हमारी इस वीडियो को एक लाइक करके अपने दोस्तों के साथ लाजमी से शेयर भी कर दीजिएगा, ताकि वो भी ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो से आगाह रहें, उनको भी ये सारी की सारी इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। उसी के साथ हमारे चैनल को लाजमी से सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा ताकि हर एक न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों तक बाआसानी पहुंच सके। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। आप लोगों से गुजारिश है कि इस वीडियो को लास्ट तक लाजमी से देखिएगा। तो चलिए जी स्टार्ट करते हैं आज की इस वीडियो को एंड बात कर लेते हैं यहाँ पर kgf Chapter 2 के बारे में। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे इस मूवी की डायरेक्शन पर कि इस मूवी की डायरेक्शन को किसने संभाला है, क्योंकि डायरेक्शन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है हर एक मूवी के लिए, हर एक सीरीज़ के लिए। डायरेक्शन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, काफ़ी ज़्यादा इम्पैक्ट भी क्रिएट कर रही होती है। तो इस मूवी की डायरेक्शन पर ही हम सबसे पहले बात कर लेते हैं कि इस मूवी की डायरेक्शन में हमें कौन-कौन से एक्टर्स देखने को मिलने वाले हैं, क्योंकि कास्टिंग काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है हर एक मूवी के लिए, हर एक सीरीज़ के लिए। डायरेक्शन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रही होती है। तो इस मूवी की डायरेक्शन को जो है वो काफ़ी अच्छे से हैंडल किया है प्रशांत नील ने, जिन्होंने काफ़ी अच्छे से इस मूवी की सारी की सारी डायरेक्शन को हैंडल करके ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट भी की है, जो कि काफ़ी अच्छी मूवी है एंड आप लोगों को डेफिनेटली इस मूवी को एक मर्तबा एक चांस देना भी चाहिए। आप लोग एक चांस देंगे तो आप लोगों का चांस ज़ाया नहीं जाएगा। बहुत ही बखूबी ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट की गई है। बाकी उसी के साथ आगे बढ़े एंड बात करें कि प्रशांत नील ने पास्ट में कौन कौन सी मूवीज़ दी हैं, तो इन्होंने पास्ट में सालार, एन टी आर 31 जो कि अपकमिंग में है, उग्रम, kgf Chapter 1, kgf Chapter 2, इस तरह की मूवीज़ आप लोगों के सामने प्रेजेंट की हैं, जो कि अच्छी मूवीज़ हैं। आप लोगों को डेफिनेटली इन मूवीज़ को एक एक चांस भी देना चाहिए। आप लोग एक एक चांस देंगे तो आप लोगों का चांस ज़ाया नहीं जाएगा। बहुत ही बखूबी ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट की गई है। आप लोग इस मूवी को डेफिनेटली एक मर्तबा एक चांस दे सकते हैं। बाकी उसी के साथ आगे बढ़ें एंड बात करें यहाँ पर कि इस मूवी की सारी की सारी लैंग्वेज कौन सी है, हमें इस मूवी में क्या देखने को मिलेगा और इस मूवी की कास्टिंग में हमें कौन-कौन से एक्टर्स देखने को मिलने वाले हैं।
तो इस मूवी की कास्टिंग में हमें देखने को मिल जाएंगे, यहाँ पर हमें यश देखने को मिलेंगे, उसी के साथ साथ संजय दत्त, रवीना टंडन, श्रीनिधि शेट्टी, प्रकाश राज, अर्चना जॉयस, अच्युत कुमार, वशिष्ठा एन सिम्हा, राव रमेश, टी एस नागाभरना और भी काफ़ी सारे अच्छे अच्छे एक्टर्स इस मूवी की कास्टिंग में आप लोगों को देखने को मिल जाएंगे, जिन्होंने अपना किरदार बहुत बखूबी निभाया है एंड आप लोगों के सामने ये मूवी काफ़ी अच्छे से प्रेजेंट भी की है, जो कि बहुत ही अच्छी मूवी बनाई गई है एंड आप लोगों को डेफिनेटली इस मूवी को एक मरतबा एक चांस देना भी चाहिए। आप लोग एक चांस देंगे तो आप लोगों का चांस ज़ाया नहीं जाएगा। बहुत ही बखूबी ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट की गई है। आप लोग इस मूवी को डेफिनेटली एक मरतबा एक चांस दे सकते हैं। बहुत ही अच्छे से ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट की गई है। उसी के साथ आगे बढ़ते हैं एंड बात कर लेते हैं यहाँ पर कि इस मूवी की सारी की सारी जो है वो आईएमडीबी रेटिंग क्या है और इस मूवी को गूगल के यूज़र्स की जानिब से कितने परसेंट तक लाइक किया गया। तो यहाँ पर इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग जो है वो काफ़ी अच्छी रखी गई है एंड आप लोगों के सामने इस मूवी को काफ़ी अच्छे से प्रेजेंट भी किया गया है। अगर हम लोग बात करें आईएमडीबी रेटिंग की कि इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग क्या है, तो 8.2 आउट ऑफ 10 इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग है, जो कि काफ़ी अच्छी खासी आईएमडीबी रेटिंग है। एंड इसी आईएमडीबी रेटिंग के चलते मुझे ऐसा लगता है कि हाँ, आप लोगों को डेफिनेटली इस मूवी को एक मरतबा एक चांस भी देना चाहिए। आप लोगों को यहाँ पर इस मूवी को डेफिनेटली एक मरतबा चांस देना चाहिए, क्योंकि काफ़ी अच्छे से ये मूवी प्रेजेंट की गई है। 8.2 आउट ऑफ 10 एंड गूगल के यूजर्स की जानिब से 94% तक लाइक किया गया, जो कि काफ़ी अच्छी खासी परसेंटेज भी है। उसी के साथ आगे बढ़ते हैं एंड बात करते हैं यहाँ पर इस मूवी के जेनर पर कि इस मूवी का जेनर क्या है, हमें इस मूवी में यहाँ पर क्या कुछ देखने को एंड क्या कुछ एक्सपीरियंस करने को मिलने वाला है। तो यहाँ पर इस मूवी के अंदर हमें काफ़ी अच्छे से देखने को एंड एक्सपीरियंस करने को मिल जाता है। यहाँ पर हमें थ्रिल देखने को मिलता है, उसी के साथ साथ हमें एक्शन देखने को मिल जाता है, क्राइम देखने को मिलता है, ड्रामा देखने को मिलता है और भी बहुत कुछ हमें इस मूवी के अंदर देखने को एंड एक्सपीरियंस करने को मिल जाएगा, जो कि हाँ आप लोगों को डेफिनेटली एक मर्तबा एक चांस देना चाहिए इसे। आप लोगों का चांस ये मूवी ज़ाया नहीं जाने देगी। बहुत ही बखूबी ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट भी की गई है। बाकी उसी के साथ आगे बढ़ें एंड बात करें यहाँ पर कि इस मूवी की आप लोगों को कौन सी लैंग्वेज देखने को मिलती है एंड अभी कहाँ पर अवेलेबल है। तो ये मूवी वैसे तो कन्नड़ा ज़ुबान की है, बट पैन इंडिया लेवल पर इस मूवी को रिलीज़ किया गया था और आप लोग इस मूवी को हिंदी डब्ड वर्जन में अमेजॉन प्राइम वीडियो पर अभी देख सकते हैं। वेल तो जी अगर आप लोग कन्नड़ा इंडस्ट्रीज़ की मूवीज़ वगैरह देखते हैं, आप लोगों को उनकी मूवीज़ देखना पसंद है तो आप लोग बिल्कुल सही वीडियो पर हैं। यहाँ पर आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग उन्हीं की एक ऐसी मूवी के बारे में डिस्कशन करने वाले हैं जो कि आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा पसंद भी आ सकती है। अगर आप लोग उनकी मूवीज़ देखने के शौकीन हैं तो हाँ, आप लोगों को डेफिनेटली इनकी मूवीज़ को एक एक चांस देना ही चाहिए। यहाँ पर हम लोग बात करने वाले हैं कन्नड़ा इंडस्ट्रीज़ की मोस्ट मोस्ट पॉपुलर मूवी के बारे में, जिसका नेम है जी KGF। जी हाँ, उसके सेकंड पार्ट के बारे में हमारी आज की इस वीडियो में डिस्कशन होने वाली है। Kgf Chapter 2 के बारे में हम लोग यहाँ पर डिस्कशन करने वाले हैं कि ये मूवी बेसिकली किस तरह की बनाई गई, कहाँ पर रिलीज़ की गई, किस लैंग्वेज में रिलीज़ की गई एंड अभी फाइनली ये कहाँ पर एंड किस लैंग्वेज में अवेलेबल है। स्पेशली ये यूट्यूब पर अवेलेबल है या नहीं, तो इन तमाम चीज़ों के बारे में यहाँ पर हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं। इन तमाम सवालात के जवाबात आप लोगों को आज की इस वीडियो में मिलने वाले हैं। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। आप लोगों से गुजारिश है कि इस वीडियो को लास्ट तक लाजमी से देखिएगा और हमारी इस वीडियो को एक लाइक करके अपने दोस्तों के साथ लाजमी से शेयर भी कर दीजिएगा, ताकि वो भी ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो से आगाह रहें, उनको भी ये सारी की सारी इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। उसी के साथ हमारे चैनल को लाजमी से सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा ताकि हर एक न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों तक बआसानी पहुंच सके। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। आप लोगों से गुजारिश है कि इस वीडियो को लास्ट तक लाजमी से देखिएगा। तो चलिए जी स्टार्ट करते हैं आज की इस वीडियो को एंड बात कर लेते हैं यहाँ पर kgf Chapter 2 के बारे में। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे इस मूवी की डायरेक्शन पर कि इस मूवी की डायरेक्शन को किसने संभाला है, क्योंकि डायरेक्शन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है हर एक मूवी के लिए, हर एक सीरीज़ के लिए। डायरेक्शन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, काफ़ी ज़्यादा इम्पैक्ट भी क्रिएट कर रही होती है। तो इस मूवी की डायरेक्शन पर ही हम सबसे पहले बात कर लेते हैं कि इस मूवी की डायरेक्शन में हमें कौन कौन से एक्टर्स देखने को मिलने वाले हैं, क्योंकि कास्टिंग काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है हर एक मूवी के लिए, हर एक सीरीज़ के लिए। डायरेक्शन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रही होती है। तो इस मूवी की डायरेक्शन को जो है वो काफ़ी अच्छे से हैंडल किया है प्रशांत नील ने, जिन्होंने काफ़ी अच्छे से इस मूवी की सारी की सारी डायरेक्शन को हैंडल करके ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट भी की है, जो कि काफ़ी अच्छी मूवी है एंड आप लोगों को डेफिनेटली इस मूवी को एक मरतबा एक चांस देना भी चाहिए। आप लोग एक चांस देंगे तो आप लोगों का चांस ज़ाया नहीं जाएगा। बहुत ही बखूबी ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट की गई है। बाकी उसी के साथ आगे बढ़े एंड बात करें कि प्रशांत नील ने पास्ट में कौन कौन सी मूवीज़ दी हैं, तो इन्होंने पास्ट में सालार, NTR 31 जो कि अपकमिंग में है, Ugramm, KGF Chapter 1, KGF Chapter 2, इस तरह की मूवीज़ आप लोगों के सामने प्रेजेंट की हैं, जो कि अच्छी मूवीज़ हैं। आप लोगों को डेफिनेटली इन मूवीज़ को एक एक चांस भी देना चाहिए। आप लोग एक एक चांस देंगे तो आप लोगों का चांस ज़ाया नहीं जाएगा। बहुत ही बखूबी ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट की गई है। आप लोग इस मूवी को डेफिनेटली एक मरतबा एक चांस दे सकते हैं। बाकी उसी के साथ आगे बढ़ें एंड बात करें यहाँ पर कि इस मूवी की सारी की सारी लैंग्वेज कौन सी है, हमें इस मूवी में क्या देखने को मिलेगा और इस मूवी की कास्टिंग में हमें कौन कौन से एक्टर्स देखने को मिलने वाले हैं।
तो इस मूवी की कास्टिंग में हमें देखने को मिल जाएंगे, यहाँ पर हमें यश देखने को मिलेंगे, उसी के साथ साथ संजय दत्त, रवीना टंडन, श्रीनिधि शेट्टी, प्रकाश राज, अर्चना जॉयस, अच्युत कुमार, वशिष्ठा एन सिम्हा, राव रमेश, टी एस नागाभरना और भी काफ़ी सारे अच्छे अच्छे एक्टर्स इस मूवी की कास्टिंग में आप लोगों को देखने को मिल जाएंगे, जिन्होंने अपना किरदार बहुत बखूबी निभाया है एंड आप लोगों के सामने ये मूवी काफ़ी अच्छे से प्रेजेंट भी की है, जो कि बहुत ही अच्छी मूवी बनाई गई है एंड आप लोगों को डेफिनेटली इस मूवी को एक मरतबा एक चांस देना भी चाहिए। आप लोग एक चांस देंगे तो आप लोगों का चांस ज़ाया नहीं जाएगा। बहुत ही बखूबी ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट की गई है। आप लोग इस मूवी को डेफिनेटली एक मरतबा एक चांस दे सकते हैं। बहुत ही अच्छे से ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट की गई है। उसी के साथ आगे बढ़ते हैं एंड बात कर लेते हैं यहाँ पर कि इस मूवी की सारी की सारी जो है वो आईएमडीबी रेटिंग क्या है और इस मूवी को गूगल के यूज़र्स की जानिब से कितने परसेंट तक लाइक किया गया। तो यहाँ पर इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग जो है वो काफ़ी अच्छी रखी गई है एंड आप लोगों के सामने इस मूवी को काफ़ी अच्छे से प्रेजेंट भी किया गया है। अगर हम लोग बात करें आईएमडीबी रेटिंग की कि इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग क्या है, तो 8.2 आउट ऑफ 10 इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग है, जो कि काफ़ी अच्छी खासी आईएमडीबी रेटिंग है। एंड इसी आईएमडीबी रेटिंग के चलते मुझे ऐसा लगता है कि हाँ, आप लोगों को डेफिनेटली इस मूवी को एक मरतबा एक चांस भी देना चाहिए। आप लोगों को यहाँ पर इस मूवी को डेफिनेटली एक मरतबा चांस देना चाहिए, क्योंकि काफ़ी अच्छे से ये मूवी प्रेजेंट की गई है। 8.2 आउट ऑफ 10 एंड गूगल के यूजर्स की जानिब से 94% तक लाइक किया गया, जो कि काफ़ी अच्छी खासी परसेंटेज भी है। उसी के साथ आगे बढ़ते हैं एंड बात करते हैं यहाँ पर इस मूवी के जेनर पर कि इस मूवी का जेनर क्या है, हमें इस मूवी में यहाँ पर क्या कुछ देखने को एंड क्या कुछ एक्सपीरियंस करने को मिलने वाला है। तो यहाँ पर इस मूवी के अंदर हमें काफ़ी अच्छे से देखने को एंड एक्सपीरियंस करने को मिल जाता है। यहाँ पर हमें थ्रिल देखने को मिलता है, उसी के साथ साथ हमें एक्शन देखने को मिल जाता है, क्राइम देखने को मिलता है, ड्रामा देखने को मिलता है और भी बहुत कुछ हमें इस मूवी के अंदर देखने को एंड एक्सपीरियंस करने को मिल जाएगा, जो कि हाँ आप लोगों को डेफिनेटली एक मर्तबा एक चांस देना चाहिए इसे। आप लोगों का चांस ये मूवी ज़ाया नहीं जाने देगी। बहुत ही बखूबी ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट भी की गई है। बाकी उसी के साथ आगे बढ़ें एंड बात करें यहाँ पर कि इस मूवी की आप लोगों को कौन सी लैंग्वेज देखने को मिलती है एंड अभी कहाँ पर अवेलेबल है। तो ये मूवी वैसे तो कन्नड़ा ज़ुबान की है, बट पैन इंडिया लेवल पर इस मूवी को रिलीज़ किया गया था और आप लोग इस मूवी को हिंदी डब्ड वर्जन में अमेजॉन प्राइम वीडियो पर अभी देख सकते हैं। वेल तो जी अगर आप लोग कन्नड़ा इंडस्ट्रीज़ की मूवीज़ वगैरह देखते हैं, आप लोगों को उनकी मूवीज़ देखना पसंद है, तो आप लोग बिल्कुल सही वीडियो पर हैं। यहाँ पर आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग उन्हीं की एक ऐसी मूवी के बारे में डिस्कशन करने वाले हैं जो कि आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा पसंद भी आ सकती है। अगर आप लोग उनकी मूवीज़ देखने के शौकीन हैं तो हाँ, आप लोगों को डेफिनेटली इनकी मूवीज़ को एक एक चांस देना ही चाहिए। यहाँ पर हम लोग बात करने वाले हैं कन्नड़ा इंडस्ट्रीज़ की मोस्ट मोस्ट पॉपुलर मूवी के बारे में, जिसका नेम है जी KGF। जी हाँ, उसके सेकंड पार्ट के बारे में हमारी आज की इस वीडियो में डिस्कशन होने वाली है। kgf chapter 2 के बारे में हम लोग यहाँ पर डिस्कशन करने वाले हैं कि ये मूवी बेसिकली किस तरह की बनाई गई, कहाँ पर रिलीज़ की गई, किस लैंग्वेज में रिलीज़ की गई एंड अभी फाइनली ये कहाँ पर एंड किस लैंग्वेज में अवेलेबल है। स्पेशली ये यूट्यूब पर अवेलेबल है या नहीं, तो इन तमाम चीज़ों के बारे में यहाँ पर हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं। इन तमाम सवालात के जवाबात आप लोगों को आज की इस वीडियो में मिलने वाले हैं। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। आप लोगों से गुजारिश है कि इस वीडियो को लास्ट तक लाजमी से देखिएगा और हमारी इस वीडियो को एक लाइक करके अपने दोस्तों के साथ लाजमी से शेयर भी कर दीजिएगा, ताकि वो भी ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो से आगाह रहें, उनको भी ये सारी की सारी इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। उसी के साथ हमारे चैनल को लाजमी से सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा ताकि हर एक न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों तक बआसानी पहुंच सके। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। आप लोगों से गुजारिश है कि इस वीडियो को लास्ट तक लाजमी से देखिएगा। तो चलिए जी स्टार्ट करते हैं आज की इस वीडियो को एंड बात कर लेते हैं यहाँ पर kgf chapter 2 के बारे में। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे इस मूवी की डायरेक्शन पर कि इस मूवी की डायरेक्शन को किसने संभाला है, क्योंकि डायरेक्शन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है हर एक मूवी के लिए, हर एक सीरीज़ के लिए। डायरेक्शन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, काफ़ी ज़्यादा इम्पैक्ट भी क्रिएट कर रही होती है। तो इस मूवी की डायरेक्शन पर ही हम सबसे पहले बात कर लेते हैं कि इस मूवी की डायरेक्शन में हमें कौन कौन से एक्टर्स देखने को मिलने वाले हैं, क्योंकि कास्टिंग काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है हर एक मूवी के लिए, हर एक सीरीज़ के लिए। डायरेक्शन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रही होती है। तो इस मूवी की डायरेक्शन को जो है वो काफ़ी अच्छे से हैंडल किया है प्रशांत नील ने, जिन्होंने काफ़ी अच्छे से इस मूवी की सारी की सारी डायरेक्शन को हैंडल करके ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट भी की है, जो कि काफ़ी अच्छी मूवी है एंड आप लोगों को डेफिनेटली इस मूवी को एक मरतबा एक चांस देना भी चाहिए। आप लोग एक चांस देंगे तो आप लोगों का चांस ज़ाया नहीं जाएगा। बहुत ही बखूबी ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट की गई है। बाकी उसी के साथ आगे बढ़े एंड बात करें कि प्रशांत नील ने पास्ट में कौन कौन सी मूवीज़ दी हैं, तो इन्होंने पास्ट में सालार, एन टी आर 31 जो कि अपकमिंग में है, उग्रम, kgf chapter 1, kgf chapter 2, इस तरह की मूवीज़ आप लोगों के सामने प्रेजेंट की हैं, जो कि अच्छी मूवीज़ हैं। आप लोगों को डेफिनेटली इन मूवीज़ को एक एक चांस भी देना चाहिए। आप लोग एक एक चांस देंगे तो आप लोगों का चांस ज़ाया नहीं जाएगा। बहुत ही बखूबी ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट की गई है। आप लोग इस मूवी को डेफिनेटली एक मरतबा एक चांस दे सकते हैं। बाकी उसी के साथ आगे बढ़ें एंड बात करें यहाँ पर कि इस मूवी की सारी की सारी लैंग्वेज कौन सी है, हमें इस मूवी में क्या देखने को मिलेगा और इस मूवी की कास्टिंग में हमें कौन कौन से एक्टर्स देखने को मिलने वाले हैं।
तो इस मूवी की कास्टिंग में हमें देखने को मिल जाएंगे, यहाँ पर हमें यश देखने को मिलेंगे, उसी के साथ साथ संजय दत्त, रवीना टंडन, श्रीनिधि शेट्टी, प्रकाश राज, अर्चना जॉयस, अच्युत कुमार, वशिष्ठा एन सिम्हा, राव रमेश, टी एस नागाभरना और भी काफ़ी सारे अच्छे अच्छे एक्टर्स इस मूवी की कास्टिंग में आप लोगों को देखने को मिल जाएंगे, जिन्होंने अपना किरदार बहुत बखूबी निभाया है एंड आप लोगों के सामने ये मूवी काफ़ी अच्छे से प्रेजेंट भी की है, जो कि बहुत ही अच्छी मूवी बनाई गई है एंड आप लोगों को डेफिनेटली इस मूवी को एक मरतबा एक चांस देना भी चाहिए। आप लोग एक चांस देंगे तो आप लोगों का चांस ज़ाया नहीं जाएगा। बहुत ही बखूबी ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट की गई है। आप लोग इस मूवी को डेफिनेटली एक मरतबा एक चांस दे सकते हैं। बहुत ही अच्छे से ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट की गई है। उसी के साथ आगे बढ़ते हैं एंड बात कर लेते हैं यहाँ पर कि इस मूवी की सारी की सारी जो है वो आईएमडीबी रेटिंग क्या है और इस मूवी को गूगल के यूज़र्स की जानिब से कितने परसेंट तक लाइक किया गया। तो यहाँ पर इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग जो है वो काफ़ी अच्छी रखी गई है एंड आप लोगों के सामने इस मूवी को काफ़ी अच्छे से प्रेजेंट भी किया गया है। अगर हम लोग बात करें आईएमडीबी रेटिंग की कि इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग क्या है, तो 8.2 आउट ऑफ 10 इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग है, जो कि काफ़ी अच्छी खासी आईएमडीबी रेटिंग है। एंड इसी आईएमडीबी रेटिंग के चलते मुझे ऐसा लगता है कि हाँ, आप लोगों को डेफिनेटली इस मूवी को एक मरतबा एक चांस भी देना चाहिए। आप लोगों को यहाँ पर इस मूवी को डेफिनेटली एक मरतबा चांस देना चाहिए, क्योंकि काफ़ी अच्छे से ये मूवी प्रेजेंट की गई है। 8.2 आउट ऑफ 10 एंड गूगल के यूजर्स की जानिब से 94% तक लाइक किया गया, जो कि काफ़ी अच्छी खासी परसेंटेज भी है। उसी के साथ आगे बढ़ते हैं एंड बात करते हैं यहाँ पर इस मूवी के जेनर पर कि इस मूवी का जेनर क्या है, हमें इस मूवी में यहाँ पर क्या कुछ देखने को एंड क्या कुछ एक्सपीरियंस करने को मिलने वाला है। तो यहाँ पर इस मूवी के अंदर हमें काफ़ी अच्छे से देखने को एंड एक्सपीरियंस करने को मिल जाता है। यहाँ पर हमें थ्रिल देखने को मिलता है, उसी के साथ साथ हमें एक्शन देखने को मिल जाता है, क्राइम देखने को मिलता है, ड्रामा देखने को मिलता है और भी बहुत कुछ हमें इस मूवी के अंदर देखने को एंड एक्सपीरियंस करने को मिल जाएगा, जो कि हाँ आप लोगों को डेफिनेटली एक मर्तबा एक चांस देना चाहिए इसे। आप लोगों का चांस ये मूवी ज़ाया नहीं जाने देगी। बहुत ही बखूबी ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट भी की गई है। बाकी उसी के साथ आगे बढ़ें एंड बात करें यहाँ पर कि इस मूवी की आप लोगों को कौन सी लैंग्वेज देखने को मिलती है एंड अभी कहाँ पर अवेलेबल है। तो ये मूवी वैसे तो कन्नड़ा ज़ुबान की है, बट पैन इंडिया लेवल पर इस मूवी को रिलीज़ किया गया था और आप लोग इस मूवी को हिंदी डब्ड वर्जन में अमेजॉन प्राइम वीडियो पर अभी देख सकते हैं। वेल तो जी, अगर आप लोग कन्नड़ा इंडस्ट्रीज़ की मूवीज़ वगैरह देखते हैं, आप लोगों को उनकी मूवीज़ देखना पसंद है, तो आप लोग बिल्कुल सही वीडियो पर हैं। यहाँ पर आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग उन्हीं की एक ऐसी मूवी के बारे में डिस्कशन करने वाले हैं जो कि आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा पसंद भी आ सकती है। अगर आप लोग उनकी मूवीज़ देखने के शौकीन हैं तो हाँ, आप लोगों को डेफिनेटली इनकी मूवीज़ को एक एक चांस देना ही चाहिए। यहाँ पर हम लोग बात करने वाले हैं कन्नड़ा इंडस्ट्रीज़ की मोस्ट मोस्ट पॉपुलर मूवी के बारे में, जिसका नेम है जी KGF। जी हाँ, उसके सेकंड पार्ट के बारे में हमारी आज की इस वीडियो में डिस्कशन होने वाली है। Kgf chapter 2 के बारे में हम लोग यहाँ पर डिस्कशन करने वाले हैं कि ये मूवी बेसिकली किस तरह की बनाई गई, कहाँ पर रिलीज़ की गई, किस लैंग्वेज में रिलीज़ की गई एंड अभी फाइनली ये कहाँ पर एंड किस लैंग्वेज में अवेलेबल है, स्पेशली ये यूट्यूब पर अवेलेबल है या नहीं। तो इन तमाम चीज़ों के बारे में यहाँ पर हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं। इन तमाम सवालात के जवाब आप लोगों को आज की इस वीडियो में मिलने वाले हैं। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। आप लोगों से गुजारिश है कि इस वीडियो को लास्ट तक लाजमी से देखिएगा और हमारी इस वीडियो को एक लाइक करके अपने दोस्तों के साथ लाजमी से शेयर भी कर दीजिएगा ताकि वो भी ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो से आगाह रहें, उनको भी ये सारी की सारी इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। उसी के साथ हमारे चैनल को लाजमी से सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा ताकि हर एक न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों तक बआसानी पहुंच सके। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। आप लोगों से गुजारिश है कि इस वीडियो को लास्ट तक लाजमी से देखिएगा। तो चलिए जी स्टार्ट करते हैं आज की इस वीडियो को एंड बात कर लेते हैं यहाँ पर kgf chapter 2 के बारे में। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे इस मूवी की डायरेक्शन पर कि इस मूवी की डायरेक्शन को किसने संभाला है, क्योंकि डायरेक्शन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है हर एक मूवी के लिए, हर एक सीरीज़ के लिए। डायरेक्शन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, काफ़ी ज़्यादा इम्पैक्ट भी क्रिएट कर रही होती है। तो इस मूवी की डायरेक्शन पर ही हम सबसे पहले बात कर लेते हैं कि इस मूवी की डायरेक्शन में हमें कौन कौन से एक्टर्स देखने को मिलने वाले हैं, क्योंकि कास्टिंग काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है हर एक मूवी के लिए, हर एक सीरीज़ के लिए। डायरेक्शन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रही होती है। तो इस मूवी की डायरेक्शन को जो है वो काफ़ी अच्छे से हैंडल किया है प्रशांत नील ने, जिन्होंने काफ़ी अच्छे से इस मूवी की सारी की सारी डायरेक्शन को हैंडल करके ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट भी की है, जो कि काफ़ी अच्छी मूवी है एंड आप लोगों को डेफिनेटली इस मूवी को एक मरतबा एक चांस देना भी चाहिए। आप लोग एक चांस देंगे तो आप लोगों का चांस ज़ाया नहीं जाएगा। बहुत ही बखूबी ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट की गई है। बाकी उसी के साथ आगे बढ़े एंड बात करें कि प्रशांत नील ने पास्ट में कौन कौन सी मूवीज़ दी हैं, तो इन्होंने पास्ट में सालार, एन टी आर 31 जो कि अपकमिंग में है, उग्रम, kgf chapter 1, kgf chapter 2, इस तरह की मूवीज़ आप लोगों के सामने प्रेजेंट की हैं, जो कि अच्छी मूवीज़ हैं। आप लोगों को डेफिनेटली इन मूवीज़ को एक एक चांस भी देना चाहिए। आप लोग एक एक चांस देंगे तो आप लोगों का चांस ज़ाया नहीं जाएगा। बहुत ही बखूबी ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट की गई है। आप लोग इस मूवी को डेफिनेटली एक मरतबा एक चांस दे सकते हैं। बाकी उसी के साथ आगे बढ़ें एंड बात करें यहाँ पर कि इस मूवी की सारी की सारी लैंग्वेज कौन सी है, हमें इस मूवी में क्या देखने को मिलेगा और इस मूवी की कास्टिंग में हमें कौन कौन से एक्टर्स देखने को मिलने वाले हैं।
तो इस मूवी की कास्टिंग में हमें देखने को मिल जाएंगे, यहाँ पर हमें यश देखने को मिलेंगे, उसी के साथ साथ संजय दत्त, रवीना टंडन, श्रीनिधि शेट्टी, प्रकाश राज, अर्चना जॉयस, अच्युत कुमार, वशिष्ठा एन सिम्हा, राव रमेश, टी एस नागाभरना और भी काफ़ी सारे अच्छे अच्छे एक्टर्स इस मूवी की कास्टिंग में आप लोगों को देखने को मिल जाएंगे, जिन्होंने अपना किरदार बहुत बखूबी निभाया है एंड आप लोगों के सामने ये मूवी काफ़ी अच्छे से प्रेजेंट भी की है, जो कि बहुत ही अच्छी मूवी बनाई गई है एंड आप लोगों को डेफिनेटली इस मूवी को एक मरतबा एक चांस देना भी चाहिए। आप लोग एक चांस देंगे तो आप लोगों का चांस ज़ाया नहीं जाएगा। बहुत ही बखूबी ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट की गई है। आप लोग इस मूवी को डेफिनेटली एक मरतबा एक चांस दे सकते हैं। बहुत ही अच्छे से ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट की गई है। उसी के साथ आगे बढ़ते हैं एंड बात कर लेते हैं यहाँ पर कि इस मूवी की सारी की सारी जो है वो आईएमडीबी रेटिंग क्या है और इस मूवी को गूगल के यूज़र्स की जानिब से कितने परसेंट तक लाइक किया गया। तो यहाँ पर इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग जो है वो काफ़ी अच्छी रखी गई है एंड आप लोगों के सामने इस मूवी को काफ़ी अच्छे से प्रेजेंट भी किया गया है। अगर हम लोग बात करें आईएमडीबी रेटिंग की कि इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग क्या है, तो 8.2 आउट ऑफ 10 इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग है, जो कि काफ़ी अच्छी खासी आईएमडीबी रेटिंग है। एंड इसी आईएमडीबी रेटिंग के चलते मुझे ऐसा लगता है कि हाँ, आप लोगों को डेफिनेटली इस मूवी को एक मरतबा एक चांस भी देना चाहिए। आप लोगों को यहाँ पर इस मूवी को डेफिनेटली एक मरतबा चांस देना चाहिए, क्योंकि काफ़ी अच्छे से ये मूवी प्रेजेंट की गई है। 8.2 आउट ऑफ 10 एंड गूगल के यूजर्स की जानिब से 94% तक लाइक किया गया, जो कि काफ़ी अच्छी खासी परसेंटेज भी है। उसी के साथ आगे बढ़ते हैं एंड बात करते हैं यहाँ पर इस मूवी के जेनर पर कि इस मूवी का जेनर क्या है, हमें इस मूवी में यहाँ पर क्या कुछ देखने को एंड क्या कुछ एक्सपीरियंस करने को मिलने वाला है। तो यहाँ पर इस मूवी के अंदर हमें काफ़ी अच्छे से देखने को एंड एक्सपीरियंस करने को मिल जाता है। यहाँ पर हमें थ्रिल देखने को मिलता है, उसी के साथ साथ हमें एक्शन देखने को मिल जाता है, क्राइम देखने को मिलता है, ड्रामा देखने को मिलता है और भी बहुत कुछ हमें इस मूवी के अंदर देखने को एंड एक्सपीरियंस करने को मिल जाएगा, जो कि हाँ आप लोगों को डेफिनेटली एक मर्तबा एक चांस देना चाहिए इसे। आप लोगों का चांस ये मूवी ज़ाया नहीं जाने देगी। बहुत ही बखूबी ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट भी की गई है। बाकी उसी के साथ आगे बढ़ें एंड बात करें यहाँ पर कि इस मूवी की आप लोगों को कौन सी लैंग्वेज देखने को मिलती है एंड अभी कहाँ पर अवेलेबल है। तो ये मूवी वैसे तो कन्नड़ा ज़ुबान की है, बट पैन इंडिया लेवल पर इस मूवी को रिलीज़ किया गया था और आप लोग इस मूवी को हिंदी डब्ड वर्जन में अमेजॉन प्राइम वीडियो पर अभी देख सकते हैं। वेल तो जी अगर आप लोग कन्नड़ा इंडस्ट्रीज़ की मूवीज़ वगैरह देखते हैं, आप लोगों को उनकी मूवीज़ देखना पसंद है, तो आप लोग बिल्कुल सही वीडियो पर हैं। यहाँ पर आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग उन्हीं की एक ऐसी मूवी के बारे में डिस्कशन करने वाले हैं जो कि आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा पसंद भी आ सकती है। अगर आप लोग उनकी मूवीज़ देखने के शौकीन हैं तो हाँ, आप लोगों को डेफिनेटली इनकी मूवीज़ को एक एक चांस देना ही चाहिए। यहाँ पर हम लोग बात करने वाले हैं कन्नड़ा इंडस्ट्रीज़ की मोस्ट मोस्ट पॉपुलर मूवी के बारे में, जिसका नेम है जी KGF। जी हाँ, उसके सेकंड पार्ट के बारे में हमारी आज की इस वीडियो में डिस्कशन होने वाली है। kgf chapter 2 के बारे में हम लोग यहाँ पर डिस्कशन करने वाले हैं कि ये मूवी बेसिकली किस तरह की बनाई गई, कहाँ पर रिलीज़ की गई, किस लैंग्वेज में रिलीज़ की गई एंड अभी फाइनली ये कहाँ पर एंड किस लैंग्वेज में अवेलेबल है, स्पेशली ये यूट्यूब पर अवेलेबल है या नहीं। तो इन तमाम चीज़ों के बारे में यहाँ पर हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं। इन तमाम सवालात के जवाबात आप लोगों को आज की इस वीडियो में मिलने वाले हैं। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। आप लोगों से गुजारिश है कि इस वीडियो को लास्ट तक लाजमी से देखिएगा और हमारी इस वीडियो को एक लाइक करके अपने दोस्तों के साथ लाजमी से शेयर भी कर दीजिएगा, ताकि वो भी ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो से आगाह रहें, उनको भी ये सारी की सारी इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। उसी के साथ हमारे चैनल को लाजमी से सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा ताकि हर एक न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों तक बआसानी पहुंच सके। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। आप लोगों से गुजारिश है कि इस वीडियो को लास्ट तक लाजमी से देखिएगा। तो चलिए जी स्टार्ट करते हैं आज की इस वीडियो को एंड बात कर लेते हैं यहाँ पर kgf chapter 2 के बारे में। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे इस मूवी की डायरेक्शन पर कि इस मूवी की डायरेक्शन को किसने संभाला है, क्योंकि डायरेक्शन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है हर एक मूवी के लिए, हर एक सीरीज़ के लिए। डायरेक्शन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, काफ़ी ज़्यादा इम्पैक्ट भी क्रिएट कर रही होती है। तो इस मूवी की डायरेक्शन पर ही हम सबसे पहले बात कर लेते हैं कि इस मूवी की डायरेक्शन में हमें कौन कौन से एक्टर्स देखने को मिलने वाले हैं, क्योंकि कास्टिंग काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है हर एक मूवी के लिए, हर एक सीरीज़ के लिए। डायरेक्शन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रही होती है। तो इस मूवी की डायरेक्शन को जो है वो काफ़ी अच्छे से हैंडल किया है प्रशांत नील ने, जिन्होंने काफ़ी अच्छे से इस मूवी की सारी की सारी डायरेक्शन को हैंडल करके ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट भी की है, जो कि काफ़ी अच्छी मूवी है एंड आप लोगों को डेफिनेटली इस मूवी को एक मरतबा एक चांस देना भी चाहिए। आप लोग एक चांस देंगे तो आप लोगों का चांस ज़ाया नहीं जाएगा। बहुत ही बखूबी ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट की गई है। बाकी उसी के साथ आगे बढ़े एंड बात करें कि प्रशांत नील ने पास्ट में कौन कौन सी मूवीज़ दी हैं, तो इन्होंने पास्ट में सालार, एन टी आर 31 जो कि अपकमिंग में है, उग्रम, kgf chapter 1, kgf chapter 2, इस तरह की मूवीज़ आप लोगों के सामने प्रेजेंट की हैं, जो कि अच्छी मूवीज़ हैं। आप लोगों को डेफिनेटली इन मूवीज़ को एक एक चांस भी देना चाहिए। आप लोग एक एक चांस देंगे तो आप लोगों का चांस ज़ाया नहीं जाएगा। बहुत ही बखूबी ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट की गई है। आप लोग इस मूवी को डेफिनेटली एक मरतबा एक चांस दे सकते हैं। बाकी उसी के साथ आगे बढ़ें एंड बात करें यहाँ पर कि इस मूवी की सारी की सारी लैंग्वेज कौन सी है, हमें इस मूवी में क्या देखने को मिलेगा और इस मूवी की कास्टिंग में हमें कौन कौन से एक्टर्स देखने को मिलने वाले हैं।
तो इस मूवी की कास्टिंग में हमें देखने को मिल जाएंगे, यहाँ पर हमें यश देखने को मिलेंगे, उसी के साथ साथ संजय दत्त, रवीना टंडन, श्रीनिधि शेट्टी, प्रकाश राज, अर्चना जॉयस, अच्युत कुमार, वशिष्ठा एन सिम्हा, राव रमेश, टी एस नागाभरना और भी काफ़ी सारे अच्छे अच्छे एक्टर्स इस मूवी की कास्टिंग में आप लोगों को देखने को मिल जाएंगे, जिन्होंने अपना किरदार बहुत बखूबी निभाया है एंड आप लोगों के सामने ये मूवी काफ़ी अच्छे से प्रेजेंट भी की है, जो कि बहुत ही अच्छी मूवी बनाई गई है एंड आप लोगों को डेफिनेटली इस मूवी को एक मरतबा एक चांस देना भी चाहिए। आप लोग एक चांस देंगे तो आप लोगों का चांस ज़ाया नहीं जाएगा। बहुत ही बखूबी ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट की गई है। आप लोग इस मूवी को डेफिनेटली एक मरतबा एक चांस दे सकते हैं। बहुत ही अच्छे से ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट की गई है। उसी के साथ आगे बढ़ते हैं एंड बात कर लेते हैं यहाँ पर कि इस मूवी की सारी की सारी जो है वो आईएमडीबी रेटिंग क्या है और इस मूवी को गूगल के यूज़र्स की जानिब से कितने परसेंट तक लाइक किया गया। तो यहाँ पर इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग जो है वो काफ़ी अच्छी रखी गई है एंड आप लोगों के सामने इस मूवी को काफ़ी अच्छे से प्रेजेंट भी किया गया है। अगर हम लोग बात करें आईएमडीबी रेटिंग की कि इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग क्या है, तो 8.2 आउट ऑफ 10 इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग है, जो कि काफ़ी अच्छी खासी आईएमडीबी रेटिंग है। एंड इसी आईएमडीबी रेटिंग के चलते मुझे ऐसा लगता है कि हाँ, आप लोगों को डेफिनेटली इस मूवी को एक मरतबा एक चांस भी देना चाहिए। आप लोगों को यहाँ पर इस मूवी को डेफिनेटली एक मरतबा चांस देना चाहिए, क्योंकि काफ़ी अच्छे से ये मूवी प्रेजेंट की गई है। 8.2 आउट ऑफ 10 एंड गूगल के यूजर्स की जानिब से 94% तक लाइक किया गया, जो कि काफ़ी अच्छी खासी परसेंटेज भी है। उसी के साथ आगे बढ़ते हैं एंड बात करते हैं यहाँ पर इस मूवी के जेनर पर कि इस मूवी का जेनर क्या है, हमें इस मूवी में यहाँ पर क्या कुछ देखने को एंड क्या कुछ एक्सपीरियंस करने को मिलने वाला है। तो यहाँ पर इस मूवी के अंदर हमें काफ़ी अच्छे से देखने को एंड एक्सपीरियंस करने को मिल जाता है। यहाँ पर हमें थ्रिल देखने को मिलता है, उसी के साथ साथ हमें एक्शन देखने को मिल जाता है, क्राइम देखने को मिलता है, ड्रामा देखने को मिलता है और भी बहुत कुछ हमें इस मूवी के अंदर देखने को एंड एक्सपीरियंस करने को मिल जाएगा, जो कि हाँ आप लोगों को डेफिनेटली एक मर्तबा एक चांस देना चाहिए इसे। आप लोगों का चांस ये मूवी ज़ाया नहीं जाने देगी। बहुत ही बखूबी ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट भी की गई है। बाकी उसी के साथ आगे बढ़ें एंड बात करें यहाँ पर कि इस मूवी की आप लोगों को कौन सी लैंग्वेज देखने को मिलती है एंड अभी कहाँ पर अवेलेबल है। तो ये मूवी वैसे तो कन्नड़ा ज़ुबान की है, बट पैन इंडिया लेवल पर इस मूवी को रिलीज़ किया गया था और आप लोग इस मूवी को हिंदी डब्ड वर्जन में अमेजॉन प्राइम वीडियो पर अभी देख सकते हैं। वेल तो जी, अगर आप लोग कन्नड़ा इंडस्ट्रीज़ की मूवीज़ वगैरह देखते हैं, आप लोगों को उनकी मूवीज़ देखना पसंद है, तो आप लोग बिल्कुल सही वीडियो पर हैं। यहाँ पर आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग उन्हीं की एक ऐसी मूवी के बारे में डिस्कशन करने वाले हैं जो कि आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा पसंद भी आ सकती है। अगर आप लोग उनकी मूवीज़ देखने के शौकीन हैं तो हाँ, आप लोगों को डेफिनेटली इनकी मूवीज़ को एक एक चांस देना ही चाहिए। यहाँ पर हम लोग बात करने वाले हैं कन्नड़ा इंडस्ट्रीज़ की मोस्ट मोस्ट पॉपुलर मूवी के बारे में, जिसका नेम है जी KGF। जी हाँ, उसके सेकंड पार्ट के बारे में हमारी आज की इस वीडियो में डिस्कशन होने वाली है। kgf chapter 2 के बारे में हम लोग यहाँ पर डिस्कशन करने वाले हैं कि ये मूवी बेसिकली किस तरह की बनाई गई, कहाँ पर रिलीज़ की गई, किस लैंग्वेज में रिलीज़ की गई एंड अभी फाइनली ये कहाँ पर एंड किस लैंग्वेज में अवेलेबल है, स्पेशली ये यूट्यूब पर अवेलेबल है या नहीं। तो इन तमाम चीज़ों के बारे में यहाँ पर हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं। इन तमाम सवालात के जवाबात आप लोगों को आज की इस वीडियो में मिलने वाले हैं। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। आप लोगों से गुजारिश है कि इस वीडियो को लास्ट तक लाजमी से देखिएगा और हमारी इस वीडियो को एक लाइक करके अपने दोस्तों के साथ लाजमी से शेयर भी कर दीजिएगा, ताकि वो भी ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो से आगाह रहें, उनको भी ये सारी की सारी इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। उसी के साथ हमारे चैनल को लाजमी से सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा ताकि हर एक न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों तक बआसानी पहुंच सके। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। आप लोगों से गुजारिश है कि इस वीडियो को लास्ट तक लाजमी से देखिएगा। तो चलिए जी स्टार्ट करते हैं आज की इस वीडियो को एंड बात कर लेते हैं यहाँ पर kgf chapter 2 के बारे में। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे इस मूवी की डायरेक्शन पर कि इस मूवी की डायरेक्शन को किसने संभाला है, क्योंकि डायरेक्शन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है हर एक मूवी के लिए, हर एक सीरीज़ के लिए। डायरेक्शन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, काफ़ी ज़्यादा इम्पैक्ट भी क्रिएट कर रही होती है। तो इस मूवी की डायरेक्शन पर ही हम सबसे पहले बात कर लेते हैं कि इस मूवी की डायरेक्शन में हमें कौन कौन से एक्टर्स देखने को मिलने वाले हैं, क्योंकि कास्टिंग काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है हर एक मूवी के लिए, हर एक सीरीज़ के लिए। डायरेक्शन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रही होती है। तो इस मूवी की डायरेक्शन को जो है वो काफ़ी अच्छे से हैंडल किया है प्रशांत नील ने, जिन्होंने काफ़ी अच्छे से इस मूवी की सारी की सारी डायरेक्शन को हैंडल करके ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट भी की है, जो कि काफ़ी अच्छी मूवी है एंड आप लोगों को डेफिनेटली इस मूवी को एक मरतबा एक चांस देना भी चाहिए। आप लोग एक चांस देंगे तो आप लोगों का चांस ज़ाया नहीं जाएगा। बहुत ही बखूबी ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट की गई है। बाकी उसी के साथ आगे बढ़े एंड बात करें कि प्रशांत नील ने पास्ट में कौन कौन सी मूवीज़ दी हैं, तो इन्होंने पास्ट में सालार, एन टी आर 31 जो कि अपकमिंग में है, उग्रम, kgf chapter 1, kgf chapter 2, इस तरह की मूवीज़ आप लोगों के सामने प्रेजेंट की हैं, जो कि अच्छी मूवीज़ हैं। आप लोगों को डेफिनेटली इन मूवीज़ को एक एक चांस भी देना चाहिए। आप लोग एक एक चांस देंगे तो आप लोगों का चांस ज़ाया नहीं जाएगा। बहुत ही बखूबी ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट की गई है। आप लोग इस मूवी को डेफिनेटली एक मरतबा एक चांस दे सकते हैं। बाकी उसी के साथ आगे बढ़ें एंड बात करें यहाँ पर कि इस मूवी की सारी की सारी लैंग्वेज कौन सी है, हमें इस मूवी में क्या देखने को मिलेगा और इस मूवी की कास्टिंग में हमें कौन कौन से एक्टर्स देखने को मिलने वाले हैं।
तो इस मूवी की कास्टिंग में हमें देखने को मिल जाएंगे, यहाँ पर हमें यश देखने को मिलेंगे, उसी के साथ साथ संजय दत्त, रवीना टंडन, श्रीनिधि शेट्टी, प्रकाश राज, अर्चना जॉयस, अच्युत कुमार, वशिष्ठा एन सिम्हा, राव रमेश, टी एस नागाभरना और भी काफ़ी सारे अच्छे अच्छे एक्टर्स इस मूवी की कास्टिंग में आप लोगों को देखने को मिल जाएंगे, जिन्होंने अपना किरदार बहुत बखूबी निभाया है एंड आप लोगों के सामने ये मूवी काफ़ी अच्छे से प्रेजेंट भी की है, जो कि बहुत ही अच्छी मूवी बनाई गई है एंड आप लोगों को डेफिनेटली इस मूवी को एक मरतबा एक चांस देना भी चाहिए। आप लोग एक चांस देंगे तो आप लोगों का चांस ज़ाया नहीं जाएगा। बहुत ही बखूबी ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट की गई है। आप लोग इस मूवी को डेफिनेटली एक मरतबा एक चांस दे सकते हैं। बहुत ही अच्छे से ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट की गई है। उसी के साथ आगे बढ़ते हैं एंड बात कर लेते हैं यहाँ पर कि इस मूवी की सारी की सारी जो है वो आईएमडीबी रेटिंग क्या है और इस मूवी को गूगल के यूज़र्स की जानिब से कितने परसेंट तक लाइक किया गया। तो यहाँ पर इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग जो है वो काफ़ी अच्छी रखी गई है एंड आप लोगों के सामने इस मूवी को काफ़ी अच्छे से प्रेजेंट भी किया गया है। अगर हम लोग बात करें आईएमडीबी रेटिंग की कि इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग क्या है, तो 8.2 आउट ऑफ 10 इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग है, जो कि काफ़ी अच्छी खासी आईएमडीबी रेटिंग है। एंड इसी आईएमडीबी रेटिंग के चलते मुझे ऐसा लगता है कि हाँ, आप लोगों को डेफिनेटली इस मूवी को एक मरतबा एक चांस भी देना चाहिए। आप लोगों को यहाँ पर इस मूवी को डेफिनेटली एक मरतबा चांस देना चाहिए, क्योंकि काफ़ी अच्छे से ये मूवी प्रेजेंट की गई है। 8.2 आउट ऑफ 10 एंड गूगल के यूजर्स की जानिब से 94% तक लाइक किया गया, जो कि काफ़ी अच्छी खासी परसेंटेज भी है। उसी के साथ आगे बढ़ते हैं एंड बात करते हैं यहाँ पर इस मूवी के जेनर पर कि इस मूवी का जेनर क्या है, हमें इस मूवी में यहाँ पर क्या कुछ देखने को एंड क्या कुछ एक्सपीरियंस करने को मिलने वाला है। तो यहाँ पर इस मूवी के अंदर हमें काफ़ी अच्छे से देखने को एंड एक्सपीरियंस करने को मिल जाता है। यहाँ पर हमें थ्रिल देखने को मिलता है, उसी के साथ साथ हमें एक्शन देखने को मिल जाता है, क्राइम देखने को मिलता है, ड्रामा देखने को मिलता है और भी बहुत कुछ हमें इस मूवी के अंदर देखने को एंड एक्सपीरियंस करने को मिल जाएगा, जो कि हाँ आप लोगों को डेफिनेटली एक मर्तबा एक चांस देना चाहिए इसे। आप लोगों का चांस ये मूवी ज़ाया नहीं जाने देगी। बहुत ही बखूबी ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट भी की गई है। बाकी उसी के साथ आगे बढ़ें एंड बात करें यहाँ पर कि इस मूवी की आप लोगों को कौन सी लैंग्वेज देखने को मिलती है एंड अभी कहाँ पर अवेलेबल है। तो ये मूवी वैसे तो कन्नड़ा ज़ुबान की है, बट पैन इंडिया लेवल पर इस मूवी को रिलीज़ किया गया था और आप लोग इस मूवी को हिंदी डब्ड वर्जन में अमेजॉन प्राइम वीडियो पर अभी देख सकते हैं। वेल तो जी, अगर आप लोग कन्नड़ा इंडस्ट्रीज़ की मूवीज़ वगैरह देखते हैं, आप लोगों को उनकी मूवीज़ देखना पसंद है, तो आप लोग बिल्कुल सही वीडियो पर हैं। यहाँ पर आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग उन्हीं की एक ऐसी मूवी के बारे में डिस्कशन करने वाले हैं जो कि आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा पसंद भी आ सकती है। अगर आप लोग उनकी मूवीज़ देखने के शौकीन हैं तो हाँ, आप लोगों को डेफिनेटली इनकी मूवीज़ को एक एक चांस देना ही चाहिए।
यहाँ पर हम लोग बात करने वाले हैं कन्नड़ा इंडस्ट्रीज़ की मोस्ट मोस्ट पॉपुलर मूवी के बारे में, जिसका नेम है जी KGF। जी हाँ, उसके सेकंड पार्ट के बारे में हमारी आज की इस वीडियो में डिस्कशन होने वाली है। Kgf Chapter 2 के बारे में हम लोग यहाँ पर डिस्कशन करने वाले हैं कि ये मूवी बेसिकली किस तरह की बनाई गई, कहाँ पर रिलीज़ की गई, किस लैंग्वेज में रिलीज़ की गई एंड अभी फाइनली ये कहाँ पर एंड किस लैंग्वेज में अवेलेबल है, स्पेशली ये यूट्यूब पर अवेलेबल है या नहीं। तो इन तमाम चीज़ों के बारे में यहाँ पर हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं। इन तमाम सवालात के जवाबात आप लोगों को आज की इस वीडियो में मिलने वाले हैं। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। आप लोगों से गुजारिश है कि इस वीडियो को लास्ट तक लाजमी से देखिएगा और हमारी इस वीडियो को एक लाइक करके अपने दोस्तों के साथ लाजमी से शेयर भी कर दीजिएगा, ताकि वो भी ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो से आगाह रहें, उनको भी ये सारी की सारी इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। उसी के साथ हमारे चैनल को लाजमी से सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा ताकि हर एक न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों तक बाआसानी पहुंच सके। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। आप लोगों से गुजारिश है कि इस वीडियो को लास्ट तक लाजमी से देखिएगा। तो चलिए जी स्टार्ट करते हैं आज की इस वीडियो को एंड बात कर लेते हैं यहाँ पर kgf Chapter 2 के बारे में। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे इस मूवी की डायरेक्शन पर कि इस मूवी की डायरेक्शन को किसने संभाला है, क्योंकि डायरेक्शन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है हर एक मूवी के लिए, हर एक सीरीज़ के लिए। डायरेक्शन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, काफ़ी ज़्यादा इम्पैक्ट भी क्रिएट कर रही होती है। तो इस मूवी की डायरेक्शन पर ही हम सबसे पहले बात कर लेते हैं कि इस मूवी की डायरेक्शन में हमें कौन-कौन से एक्टर्स देखने को मिलने वाले हैं, क्योंकि कास्टिंग काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है हर एक मूवी के लिए, हर एक सीरीज़ के लिए। डायरेक्शन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रही होती है। तो इस मूवी की डायरेक्शन को जो है वो काफ़ी अच्छे से हैंडल किया है प्रशांत नील ने, जिन्होंने काफ़ी अच्छे से इस मूवी की सारी की सारी डायरेक्शन को हैंडल करके ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट भी की है, जो कि काफ़ी अच्छी मूवी है एंड आप लोगों को डेफिनेटली इस मूवी को एक मर्तबा एक चांस देना भी चाहिए। आप लोग एक चांस देंगे तो आप लोगों का चांस ज़ाया नहीं जाएगा। बहुत ही बखूबी ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट की गई है। बाकी उसी के साथ आगे बढ़े एंड बात करें कि प्रशांत नील ने पास्ट में कौन कौन सी मूवीज़ दी हैं, तो इन्होंने पास्ट में सालार, एन टी आर 31 जो कि अपकमिंग में है, उग्रम, kgf Chapter 1, kgf Chapter 2, इस तरह की मूवीज़ आप लोगों के सामने प्रेजेंट की हैं, जो कि अच्छी मूवीज़ हैं। आप लोगों को डेफिनेटली इन मूवीज़ को एक एक चांस भी देना चाहिए। आप लोग एक एक चांस देंगे तो आप लोगों का चांस ज़ाया नहीं जाएगा। बहुत ही बखूबी ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट की गई है। आप लोग इस मूवी को डेफिनेटली एक मर्तबा एक चांस दे सकते हैं। बाकी उसी के साथ आगे बढ़ें एंड बात करें यहाँ पर कि इस मूवी की सारी की सारी लैंग्वेज कौन सी है, हमें इस मूवी में क्या देखने को मिलेगा और इस मूवी की कास्टिंग में हमें कौन-कौन से एक्टर्स देखने को मिलने वाले हैं।
तो इस मूवी की कास्टिंग में हमें देखने को मिल जाएंगे, यहाँ पर हमें यश देखने को मिलेंगे, उसी के साथ साथ संजय दत्त, रवीना टंडन, श्रीनिधि शेट्टी, प्रकाश राज, अर्चना जॉयस, अच्युत कुमार, वशिष्ठा एन सिम्हा, राव रमेश, टी एस नागाभरना और भी काफ़ी सारे अच्छे अच्छे एक्टर्स इस मूवी की कास्टिंग में आप लोगों को देखने को मिल जाएंगे, जिन्होंने अपना किरदार बहुत बखूबी निभाया है एंड आप लोगों के सामने ये मूवी काफ़ी अच्छे से प्रेजेंट भी की है, जो कि बहुत ही अच्छी मूवी बनाई गई है एंड आप लोगों को डेफिनेटली इस मूवी को एक मरतबा एक चांस देना भी चाहिए। आप लोग एक चांस देंगे तो आप लोगों का चांस ज़ाया नहीं जाएगा। बहुत ही बखूबी ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट की गई है। आप लोग इस मूवी को डेफिनेटली एक मरतबा एक चांस दे सकते हैं। बहुत ही अच्छे से ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट की गई है। उसी के साथ आगे बढ़ते हैं एंड बात कर लेते हैं यहाँ पर कि इस मूवी की सारी की सारी जो है वो आईएमडीबी रेटिंग क्या है और इस मूवी को गूगल के यूज़र्स की जानिब से कितने परसेंट तक लाइक किया गया। तो यहाँ पर इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग जो है वो काफ़ी अच्छी रखी गई है एंड आप लोगों के सामने इस मूवी को काफ़ी अच्छे से प्रेजेंट भी किया गया है। अगर हम लोग बात करें आईएमडीबी रेटिंग की कि इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग क्या है, तो 8.2 आउट ऑफ 10 इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग है, जो कि काफ़ी अच्छी खासी आईएमडीबी रेटिंग है। एंड इसी आईएमडीबी रेटिंग के चलते मुझे ऐसा लगता है कि हाँ, आप लोगों को डेफिनेटली इस मूवी को एक मरतबा एक चांस भी देना चाहिए। आप लोगों को यहाँ पर इस मूवी को डेफिनेटली एक मरतबा चांस देना चाहिए, क्योंकि काफ़ी अच्छे से ये मूवी प्रेजेंट की गई है। 8.2 आउट ऑफ 10 एंड गूगल के यूजर्स की जानिब से 94% तक लाइक किया गया, जो कि काफ़ी अच्छी खासी परसेंटेज भी है। उसी के साथ आगे बढ़ते हैं एंड बात करते हैं यहाँ पर इस मूवी के जेनर पर कि इस मूवी का जेनर क्या है, हमें इस मूवी में यहाँ पर क्या कुछ देखने को एंड क्या कुछ एक्सपीरियंस करने को मिलने वाला है। तो यहाँ पर इस मूवी के अंदर हमें काफ़ी अच्छे से देखने को एंड एक्सपीरियंस करने को मिल जाता है। यहाँ पर हमें थ्रिल देखने को मिलता है, उसी के साथ साथ हमें एक्शन देखने को मिल जाता है, क्राइम देखने को मिलता है, ड्रामा देखने को मिलता है और भी बहुत कुछ हमें इस मूवी के अंदर देखने को एंड एक्सपीरियंस करने को मिल जाएगा, जो कि हाँ आप लोगों को डेफिनेटली एक मर्तबा एक चांस देना चाहिए इसे। आप लोगों का चांस ये मूवी ज़ाया नहीं जाने देगी। बहुत ही बखूबी ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट भी की गई है। बाकी उसी के साथ आगे बढ़ें एंड बात करें यहाँ पर कि इस मूवी की आप लोगों को कौन सी लैंग्वेज देखने को मिलती है एंड अभी कहाँ पर अवेलेबल है। तो ये मूवी वैसे तो कन्नड़ा ज़ुबान की है, बट पैन इंडिया लेवल पर इस मूवी को रिलीज़ किया गया था और आप लोग इस मूवी को हिंदी डब्ड वर्जन में अमेजॉन प्राइम वीडियो पर अभी देख सकते हैं। वेल तो जी, अगर आप लोग कन्नड़ा इंडस्ट्रीज़ की मूवीज़ वगैरह देखते हैं, आप लोगों को उनकी मूवीज़ देखना पसंद है, तो आप लोग बिल्कुल सही वीडियो पर हैं। यहाँ पर आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग उन्हीं की एक ऐसी मूवी के बारे में डिस्कशन करने वाले हैं जो कि आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा पसंद भी आ सकती है। अगर आप लोग उनकी मूवीज़ देखने के शौकीन हैं तो हाँ, आप लोगों को डेफिनेटली इनकी मूवीज़ को एक एक चांस देना ही चाहिए।
यहाँ पर हम लोग बात करने वाले हैं कन्नड़ा इंडस्ट्रीज़ की मोस्ट मोस्ट पॉपुलर मूवी के बारे में, जिसका नेम है जी KGF। जी हाँ, उसके सेकंड पार्ट के बारे में हमारी आज की इस वीडियो में डिस्कशन होने वाली है। Kgf Chapter 2 के बारे में हम लोग यहाँ पर डिस्कशन करने वाले हैं कि ये मूवी बेसिकली किस तरह की बनाई गई, कहाँ पर रिलीज़ की गई, किस लैंग्वेज में रिलीज़ की गई एंड अभी फाइनली ये कहाँ पर एंड किस लैंग्वेज में अवेलेबल है, स्पेशली ये यूट्यूब पर अवेलेबल है या नहीं। तो इन तमाम चीज़ों के बारे में यहाँ पर हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं। इन तमाम सवालात के जवाबात आप लोगों को आज की इस वीडियो में मिलने वाले हैं। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। आप लोगों से गुजारिश है कि इस वीडियो को लास्ट तक लाजमी से देखिएगा और हमारी इस वीडियो को एक लाइक करके अपने दोस्तों के साथ लाजमी से शेयर भी कर दीजिएगा, ताकि वो भी ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो से आगाह रहें, उनको भी ये सारी की सारी इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। उसी के साथ हमारे चैनल को लाजमी से सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा ताकि हर एक न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों तक बाआसानी पहुंच सके। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। आप लोगों से गुजारिश है कि इस वीडियो को लास्ट तक लाजमी से देखिएगा। तो चलिए जी स्टार्ट करते हैं आज की इस वीडियो को एंड बात कर लेते हैं यहाँ पर kgf Chapter 2 के बारे में। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे इस मूवी की डायरेक्शन पर कि इस मूवी की डायरेक्शन को किसने संभाला है, क्योंकि डायरेक्शन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है हर एक मूवी के लिए, हर एक सीरीज़ के लिए। डायरेक्शन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, काफ़ी ज़्यादा इम्पैक्ट भी क्रिएट कर रही होती है। तो इस मूवी की डायरेक्शन पर ही हम सबसे पहले बात कर लेते हैं कि इस मूवी की डायरेक्शन में हमें कौन कौन से एक्टर्स देखने को मिलने वाले हैं, क्योंकि कास्टिंग काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है हर एक मूवी के लिए, हर एक सीरीज़ के लिए। डायरेक्शन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रही होती है। तो इस मूवी की डायरेक्शन को जो है वो काफ़ी अच्छे से हैंडल किया है प्रशांत नील ने, जिन्होंने काफ़ी अच्छे से इस मूवी की सारी की सारी डायरेक्शन को हैंडल करके ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट भी की है, जो कि काफ़ी अच्छी मूवी है एंड आप लोगों को डेफिनेटली इस मूवी को एक मरतबा एक चांस देना भी चाहिए। आप लोग एक चांस देंगे तो आप लोगों का चांस ज़ाया नहीं जाएगा। बहुत ही बखूबी ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट की गई है। बाकी उसी के साथ आगे बढ़े एंड बात करें कि प्रशांत नील ने पास्ट में कौन कौन सी मूवीज़ दी हैं, तो इन्होंने पास्ट में सालार, एन टी आर 31 जो कि अपकमिंग में है, Ugramm, kgf Chapter 1, kgf Chapter 2, इस तरह की मूवीज़ आप लोगों के सामने प्रेजेंट की हैं, जो कि अच्छी मूवीज़ हैं। आप लोगों को डेफिनेटली इन मूवीज़ को एक एक चांस भी देना चाहिए। आप लोग एक एक चांस देंगे तो आप लोगों का चांस ज़ाया नहीं जाएगा। बहुत ही बखूबी ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट की गई है। आप लोग इस मूवी को डेफिनेटली एक मरतबा एक चांस दे सकते हैं। बाकी उसी के साथ आगे बढ़ें एंड बात करें यहाँ पर कि इस मूवी की सारी की सारी लैंग्वेज कौन सी है, हमें इस मूवी में क्या देखने को मिलेगा और इस मूवी की कास्टिंग में हमें कौन कौन से एक्टर्स देखने को मिलने वाले हैं।
तो इस मूवी की कास्टिंग में हमें देखने को मिल जाएंगे, यहाँ पर हमें यश देखने को मिलेंगे, उसी के साथ साथ संजय दत्त, रवीना टंडन, श्रीनिधि शेट्टी, प्रकाश राज, अर्चना जॉयस, अच्युत कुमार, वशिष्ठा एन सिम्हा, राव रमेश, टी एस नागाभरना और भी काफ़ी सारे अच्छे अच्छे एक्टर्स इस मूवी की कास्टिंग में आप लोगों को देखने को मिल जाएंगे, जिन्होंने अपना किरदार बहुत बखूबी निभाया है एंड आप लोगों के सामने ये मूवी काफ़ी अच्छे से प्रेजेंट भी की है, जो कि बहुत ही अच्छी मूवी बनाई गई है एंड आप लोगों को डेफिनेटली इस मूवी को एक मरतबा एक चांस देना भी चाहिए। आप लोग एक चांस देंगे तो आप लोगों का चांस ज़ाया नहीं जाएगा। बहुत ही बखूबी ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट की गई है। आप लोग इस मूवी को डेफिनेटली एक मरतबा एक चांस दे सकते हैं। बहुत ही अच्छे से ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट की गई है। उसी के साथ आगे बढ़ते हैं एंड बात कर लेते हैं यहाँ पर कि इस मूवी की सारी की सारी जो है वो आईएमडीबी रेटिंग क्या है और इस मूवी को गूगल के यूज़र्स की जानिब से कितने परसेंट तक लाइक किया गया। तो यहाँ पर इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग जो है वो काफ़ी अच्छी रखी गई है एंड आप लोगों के सामने इस मूवी को काफ़ी अच्छे से प्रेजेंट भी किया गया है। अगर हम लोग बात करें आईएमडीबी रेटिंग की कि इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग क्या है, तो 8.2 आउट ऑफ 10 इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग है, जो कि काफ़ी अच्छी खासी आईएमडीबी रेटिंग है। एंड इसी आईएमडीबी रेटिंग के चलते मुझे ऐसा लगता है कि हाँ, आप लोगों को डेफिनेटली इस मूवी को एक मरतबा एक चांस भी देना चाहिए। आप लोगों को यहाँ पर इस मूवी को डेफिनेटली एक मरतबा चांस देना चाहिए, क्योंकि काफ़ी अच्छे से ये मूवी प्रेजेंट की गई है। 8.2 आउट ऑफ 10 एंड गूगल के यूजर्स की जानिब से 94% तक लाइक किया गया, जो कि काफ़ी अच्छी खासी परसेंटेज भी है। उसी के साथ आगे बढ़ते हैं एंड बात करते हैं यहाँ पर इस मूवी के जेनर पर कि इस मूवी का जेनर क्या है, हमें इस मूवी में यहाँ पर क्या कुछ देखने को एंड क्या कुछ एक्सपीरियंस करने को मिलने वाला है। तो यहाँ पर इस मूवी के अंदर हमें काफ़ी अच्छे से देखने को एंड एक्सपीरियंस करने को मिल जाता है। यहाँ पर हमें थ्रिल देखने को मिलता है, उसी के साथ साथ हमें एक्शन देखने को मिल जाता है, क्राइम देखने को मिलता है, ड्रामा देखने को मिलता है और भी बहुत कुछ हमें इस मूवी के अंदर देखने को एंड एक्सपीरियंस करने को मिल जाएगा, जो कि हाँ आप लोगों को डेफिनेटली एक मर्तबा एक चांस देना चाहिए इसे। आप लोगों का चांस ये मूवी ज़ाया नहीं जाने देगी। बहुत ही बखूबी ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट भी की गई है। बाकी उसी के साथ आगे बढ़ें एंड बात करें यहाँ पर कि इस मूवी की आप लोगों को कौन सी लैंग्वेज देखने को मिलती है एंड अभी कहाँ पर अवेलेबल है। तो ये मूवी वैसे तो कन्नड़ा ज़ुबान की है, बट पैन इंडिया लेवल पर इस मूवी को रिलीज़ किया गया था और आप लोग इस मूवी को हिंदी डब्ड वर्जन में अमेजॉन प्राइम वीडियो पर अभी देख सकते हैं। वेल तो जी अगर आप लोग कन्नड़ा इंडस्ट्रीज़ की मूवीज़ वगैरह देखते हैं, आप लोगों को उनकी मूवीज़ देखना पसंद है, तो आप लोग बिल्कुल सही वीडियो पर हैं। यहाँ पर आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग उन्हीं की एक ऐसी मूवी के बारे में डिस्कशन करने वाले हैं जो कि आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा पसंद भी आ सकती है। अगर आप लोग उनकी मूवीज़ देखने के शौकीन हैं तो हाँ, आप लोगों को डेफिनेटली इनकी मूवीज़ को एक एक चांस देना ही चाहिए। यहाँ पर हम लोग बात करने वाले हैं कन्नड़ा इंडस्ट्रीज़ की मोस्ट मोस्ट पॉपुलर मूवी के बारे में, जिसका नेम है जी KGF। जी हाँ, उसके सेकंड पार्ट के बारे में हमारी आज की इस वीडियो में डिस्कशन होने वाली है। kgf chapter 2 के बारे में हम लोग यहाँ पर डिस्कशन करने वाले हैं कि ये मूवी बेसिकली किस तरह की बनाई गई, कहाँ पर रिलीज़ की गई, किस लैंग्वेज में रिलीज़ की गई एंड अभी फाइनली ये कहाँ पर एंड किस लैंग्वेज में अवेलेबल है। स्पेशली ये यूट्यूब पर अवेलेबल है या नहीं, तो इन तमाम चीज़ों के बारे में यहाँ पर हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं। इन तमाम सवालात के जवाबात आप लोगों को आज की इस वीडियो में मिलने वाले हैं। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। आप लोगों से गुजारिश है कि इस वीडियो को लास्ट तक लाजमी से देखिएगा और हमारी इस वीडियो को एक लाइक करके अपने दोस्तों के साथ लाजमी से शेयर भी कर दीजिएगा, ताकि वो भी ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो से आगाह रहें, उनको भी ये सारी की सारी इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। उसी के साथ हमारे चैनल को लाजमी से सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा ताकि हर एक न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों तक बआसानी पहुंच सके। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। आप लोगों से गुजारिश है कि इस वीडियो को लास्ट तक लाजमी से देखिएगा। तो चलिए जी स्टार्ट करते हैं आज की इस वीडियो को एंड बात कर लेते हैं यहाँ पर kgf chapter 2 के बारे में। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे इस मूवी की डायरेक्शन पर कि इस मूवी की डायरेक्शन को किसने संभाला है, क्योंकि डायरेक्शन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है हर एक मूवी के लिए, हर एक सीरीज़ के लिए। डायरेक्शन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, काफ़ी ज़्यादा इम्पैक्ट भी क्रिएट कर रही होती है। तो इस मूवी की डायरेक्शन पर ही हम सबसे पहले बात कर लेते हैं कि इस मूवी की डायरेक्शन में हमें कौन कौन से एक्टर्स देखने को मिलने वाले हैं, क्योंकि कास्टिंग काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है हर एक मूवी के लिए, हर एक सीरीज़ के लिए। डायरेक्शन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रही होती है। तो इस मूवी की डायरेक्शन को जो है वो काफ़ी अच्छे से हैंडल किया है प्रशांत नील ने, जिन्होंने काफ़ी अच्छे से इस मूवी की सारी की सारी डायरेक्शन को हैंडल करके ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट भी की है, जो कि काफ़ी अच्छी मूवी है एंड आप लोगों को डेफिनेटली इस मूवी को एक मरतबा एक चांस देना भी चाहिए। आप लोग एक चांस देंगे तो आप लोगों का चांस ज़ाया नहीं जाएगा। बहुत ही बखूबी ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट की गई है। बाकी उसी के साथ आगे बढ़े एंड बात करें कि प्रशांत नील ने पास्ट में कौन कौन सी मूवीज़ दी हैं, तो इन्होंने पास्ट में सालार, एन टी आर 31 जो कि अपकमिंग में है, उग्रम, kgf chapter 1, kgf chapter 2, इस तरह की मूवीज़ आप लोगों के सामने प्रेजेंट की हैं, जो कि अच्छी मूवीज़ हैं। आप लोगों को डेफिनेटली इन मूवीज़ को एक एक चांस भी देना चाहिए। आप लोग एक एक चांस देंगे तो आप लोगों का चांस ज़ाया नहीं जाएगा। बहुत ही बखूबी ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट की गई है। आप लोग इस मूवी को डेफिनेटली एक मरतबा एक चांस दे सकते हैं। बाकी उसी के साथ आगे बढ़ें एंड बात करें यहाँ पर कि इस मूवी की सारी की सारी लैंग्वेज कौन सी है, हमें इस मूवी में क्या देखने को मिलेगा और इस मूवी की कास्टिंग में हमें कौन कौन से एक्टर्स देखने को मिलने वाले हैं।
तो इस मूवी की कास्टिंग में हमें देखने को मिल जाएंगे, यहाँ पर हमें यश देखने को मिलेंगे, उसी के साथ साथ संजय दत्त, रवीना टंडन, श्रीनिधि शेट्टी, प्रकाश राज, अर्चना जॉयस, अच्युत कुमार, वशिष्ठा एन सिम्हा, राव रमेश, टी एस नागाभरना और भी काफ़ी सारे अच्छे अच्छे एक्टर्स इस मूवी की कास्टिंग में आप लोगों को देखने को मिल जाएंगे, जिन्होंने अपना किरदार बहुत बखूबी निभाया है एंड आप लोगों के सामने ये मूवी काफ़ी अच्छे से प्रेजेंट भी की है, जो कि बहुत ही अच्छी मूवी बनाई गई है एंड आप लोगों को डेफिनेटली इस मूवी को एक मरतबा एक चांस देना भी चाहिए। आप लोग एक चांस देंगे तो आप लोगों का चांस ज़ाया नहीं जाएगा। बहुत ही बखूबी ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट की गई है। आप लोग इस मूवी को डेफिनेटली एक मरतबा एक चांस दे सकते हैं। बहुत ही अच्छे से ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट की गई है। उसी के साथ आगे बढ़ते हैं एंड बात कर लेते हैं यहाँ पर कि इस मूवी की सारी की सारी जो है वो आईएमडीबी रेटिंग क्या है और इस मूवी को गूगल के यूज़र्स की जानिब से कितने परसेंट तक लाइक किया गया। तो यहाँ पर इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग जो है वो काफ़ी अच्छी रखी गई है एंड आप लोगों के सामने इस मूवी को काफ़ी अच्छे से प्रेजेंट भी किया गया है। अगर हम लोग बात करें आईएमडीबी रेटिंग की कि इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग क्या है, तो 8.2 आउट ऑफ 10 इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग है, जो कि काफ़ी अच्छी खासी आईएमडीबी रेटिंग है। एंड इसी आईएमडीबी रेटिंग के चलते मुझे ऐसा लगता है कि हाँ, आप लोगों को डेफिनेटली इस मूवी को एक मरतबा एक चांस भी देना चाहिए। आप लोगों को यहाँ पर इस मूवी को डेफिनेटली एक मरतबा चांस देना चाहिए, क्योंकि काफ़ी अच्छे से ये मूवी प्रेजेंट की गई है। 8.2 आउट ऑफ 10 एंड गूगल के यूजर्स की जानिब से 94% तक लाइक किया गया, जो कि काफ़ी अच्छी खासी परसेंटेज भी है। उसी के साथ आगे बढ़ते हैं एंड बात करते हैं यहाँ पर इस मूवी के जेनर पर कि इस मूवी का जेनर क्या है, हमें इस मूवी में यहाँ पर क्या कुछ देखने को एंड क्या कुछ एक्सपीरियंस करने को मिलने वाला है। तो यहाँ पर इस मूवी के अंदर हमें काफ़ी अच्छे से देखने को एंड एक्सपीरियंस करने को मिल जाता है। यहाँ पर हमें थ्रिल देखने को मिलता है, उसी के साथ साथ हमें एक्शन देखने को मिल जाता है, क्राइम देखने को मिलता है, ड्रामा देखने को मिलता है और भी बहुत कुछ हमें इस मूवी के अंदर देखने को एंड एक्सपीरियंस करने को मिल जाएगा, जो कि हाँ आप लोगों को डेफिनेटली एक मर्तबा एक चांस देना चाहिए इसे। आप लोगों का चांस ये मूवी ज़ाया नहीं जाने देगी। बहुत ही बखूबी ये मूवी आप लोगों के सामने प्रेजेंट भी की गई है। बाकी उसी के साथ आगे बढ़ें एंड बात करें यहाँ पर कि इस मूवी की आप लोगों को कौन सी लैंग्वेज देखने को मिलती है एंड अभी कहाँ पर अवेलेबल है। तो ये मूवी वैसे तो कन्नड़ा ज़ुबान की है, बट पैन इंडिया लेवल पर इस मूवी को रिलीज़ किया गया था और आप लोग इस मूवी को हिंदी डब्ड वर्जन में अमेजॉन प्राइम वीडियो पर अभी देख सकते हैं।